सुरेंद्र मोहन पाठक। विमल उनतीस। हजार हाथ। विमल उनतीस। फर्स्ट पब्लिश्ड उन्नीस सौ अट्ठानवे। पार्ट एक। डॉट डिस्क्लेमर, यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन, सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियो बुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल योर बुक रीडर को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को लाइक सब्सक्राइब करें। अगर कहीं हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे जुड़ रहे। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको हमारे वीडियोस में कुछ सिंबल साइंस की साउंड सुनाई देते होंगे जैसे कि प्लस, हश। इनको इग्नोर करें, ये हमारे बुकमार्क्स है, रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं। वीडियो लंबी होने के कारण कुछ रह जाते हैं जिन पर काम किया जा रहा है। जहां आपको एस्टरिस्क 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 साउंड आएगा, इसका मतलब वहां सीन चेंज हुआ है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। सामान्य ज्ञान, जब ये उपन्यास लिखी गई थी तब का एक लाख रुपए आज के बीस लाख रुपए होते हैं। रिकमेंडेशन, अगर आप इंदौर वासी हैं या इंदौर आए हैं तो देसी रसोई से अपना खाना ऑनलाइन ऑर्डर जरूर करें। तो आइए सुनते हैं। सुरेंद्र मोहन पाठक हजार हाथ, विमल उनतीस। पार्ट एक। अबाउट द बुक. विमल को लगा था कि जैसे हजारों तूफानों के बाद उसके गृहस्थ जीवन में ठहराव आ गया था, लेकिन फिर जैसे एक आत्ताई ने अतीत की कब्र से उठकर उसके सुखी गृहस्थ जीवन में आग लगा दी। पर वो आत्ताई नहीं जानता था कि विमल के दो नहीं हजार हाथ थे जिनके जलाल से बचना मुश्किल ही नहीं असंभव था। चैप्टर एक। मॉडल टाउन के इलाके में एक सफेद मारुति वैन सड़क से हटकर एक पेड़ के नीचे खड़ी थी। वैन के शीशे काले थे और उस घड़ी चारों बंद थे। उसकी ड्राइविंग सीट पर एक कोई तीस साल का मामूली शक्ल सूरत वाला दुबला पतला लेकिन मजबूत काठी वाला नौजवान मौजूद था जो कि आंखों पर एक धूप का ऐसा चश्मा लगाए था जो कि चांदनी चौक में पटड़ी पर पचास रुपए में मिलता था।
उसके बाल अभिनेताओं जैसे झब्बेदार थे जो कि उसने बड़े करीने से संवारे हुए थे और उसकी कलमें इतनी लंबी थी कि कान की लौ से भी नीचे पहुँची हुई थी। पोशाक के तौर पर वो एक घिसी हुई काली जीन, गोल गले वाली काली स्कीवी और चमड़े की काली जैकेट पहने था। उसने गर्दन घुमाकर वैन में पीछे बैठे व्यक्ति की ओर देखा। पीछे पैसेंजर सीट पर पसरा पड़ा व्यक्ति वैन का पैसेंजर नहीं बल्कि नौजवान का जोड़ीदार था। वो व्यक्ति उम्र अभी कुल सैतालीस साल का था, लेकिन देखने में पचपन से ऊपर का लगता था। उसके चेहरे पर घनी दाढ़ी मूछ थी जिनको संवार कर रखने में खुद उसने या उसके हज्जाम ने काफी मेहनत की मालूम होती थी। उसके बालों की काली रंगत तफ्तीश का मुद्दा था कि वो असली थी या किसी उम्दा डाई का कमाल था। उसके नयन नक्श अच्छे थे, रंग पहाड़ के लोगों जैसा गोरा था लेकिन चेहरे पर रौनक नहीं थी। सूरत से वो बहुत टूटा और उजड़ा हुआ लगता था, लेकिन उसकी आँखों में सदा मौजूद रहने वाला धूर्तता का भाव साफ जाहिर करता था कि अभी उसने जिंदगी से हार नहीं मानी थी। वो एक सजायाफ्ता मुजरिम था जो कि पाँच बार जेल की सजा काट चुका था। जेल की उन सजाओं ने और उसके दो साल पहले के आखिरी विफल अभियान ने उसके कास बल काफी हद तक ढीले कर दिए थे, लेकिन वो पैदाइशी चोर था जो चोरी से जा सकता था, हेराफेरी से नहीं जा सकता था। मौजूदा हेराफेरी का माहौल उसके पिछले अभियान के दो साल बाद बना था और उसकी निगाह में सेफ गेम था क्योंकि हालात पूरी तरह से उसके काबू में थे और काबू में रहने वाले थे। वो एक गर्म पतलून, चारखाने की गर्म कमीज और वीड का कोट था और गले में मफलर लपेटे था। उसके सामने एक दूसरे पर चढ़ी दो बैसाखियाँ पड़ी थी जिनका कि वो मोहताज था। दो साल पहले उसकी कई हड्डियाँ यूँ तोड़ी गई थी कि यही गनीमत थी कि वो बैसाखियों के सहारे तो चल सकता था। वैसे तो अब वो बैसाखियों के बिना भी अपने पैरों पर खड़ा हो सकता था और थोड़ा चल फिर सकता था, लेकिन उसे डॉक्टर की हिदायत थी कि वो ऐसा करने से गुरेज ही रखे। कंपाउंड फ्रैक्चर से उभरी उसकी टांगें अभी भी कमजोर थी और कोई भी उल्टा सीधा झटका लग जाने से फ्रैक्चर फिर हो सकता था। बैसाखियों का मोहताज होने की वजह से ही वो आगे पैसेंजर सीट पर अपने जोड़ीदार के पहलू में मौजूद होने की जगह वैन की पिछली सीट पर पसरा पड़ा था। सड़क के पार एक एकमंजिला कोठी थी जिसका नंबर।
डी नौ था और उस घड़ी वो ही उनकी निगाहों का मरकज थी, उनकी मंजिल थी। अपाहिज ने कोठी की ओर का वैन का शीशा आधा नीचे सरकाया, सामने उस इमारत की तरफ देखा जिसमें उस घड़ी निस्तब्धता व्याप्त थी। कोठी की पोर्टिको में डीआईए सात हजार सात सौ निन्यानवे नंबर की एक काली एम्बेसडर खड़ी थी और बाहर कोठी की दीवार के साथ लगकर एक छियासी मॉडल की डीआई दो हजार चार सौ अड़तालीस नंबर की नीली फिएट खड़ी थी। वे दोनों कारें और कोठी कभी शिव नारायण पिपलोनिया नाम के एक रिटायर्ड तन्हा प्रोफेसर की होती थी, लेकिन अब वो उस शख्स के प्रियजनों के हवाले थी जिसे कि वो किन्हीं मवालियों के हाथों अपनी मौत से पहले अपना वारिस बना कर गया था। यही है? नौजवान ने निरर्थक सा प्रश्न किया। हाँ, अपाहिज बोला। अब मैं जाके आता हूँ। अकेले जाओगे उस्ताद जी? और क्या फौज लेकर जाऊंगा? भीतर है कौन? एक औरत जो कभी मेरे हाथों की कठपुतली थी और उसका दो महीने का दुधमुहा बच्चा। अब मैं इतना भी मोहताज नहीं कि अपनी ही फाख्ता को फिर अपने हाथों चुग्गा न चुगा सकूं। यानी कि मेरे फिक्र करने की कोई बात नहीं। कोई बात नहीं। फिर भी बरखुरदारी दिखाना चाहता है तो एक काम करना। क्या? मुझे भीतर बड़ी हद पंद्रह मिनट लगेंगे। उसके बाद भले ही मेरी खैर खबर लेने तुम भी भीतर पहुंच जाना, ठीक है। अपाहिज ने शीशा वापस चढ़ाया और दरवाजा खोलकर वैन से बाहर कदम रखा। उसने अपनी दोनों बैसाखियों संभाली और उन्हें ठकठकाता कोठी की ओर बढ़ा। पीछे नौजवान ने हाथ बढ़ाकर वैन का पिछला दरवाजा बंद किया और फिर स्टीयरिंग थपथपाता प्रतीक्षा करने लगा। अपाहिज ने दोपहर बाद की उस घड़ी सुनसान पड़ी सड़क पार की, कोठी का आयरन गेट ठेल कर भीतर कदम रखा और बरामदे में जाकर कालबेल बजाई। एकाएक बजी कालबेल की प्रतिक्रिया स्वरूप पालने में सोया पड़ा नन्हा सूरज एक बार कुनमुनाया और फिर शांत हो गया। मेरा बेटा, वो अनुरागपूर्ण भाव से पालने में झांकती मन ही मन बोली, मेरा सूरज, सूरज सिंह सोहल, सन ऑफ सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल। उसने वाल क्लॉक पर निगाह डाली। डेढ़ बजा था।
सुमन के आने का अभी वक्त नहीं हुआ था, लेकिन अक्सर वो वक्त से पहले ड्यूटी खत्म करके भी लौट आती थी। गोल मार्केट में अपनी मां स्वर्णलता वर्मा और छोटी बहन राधा के साथ हुई घातक ट्रेजेडी के बाद से तन्हा हो गई सुमन मॉडल टाउन की उस कोठी में अब नीलम के साथ ही रहती थी। वो महानगर टेलीफोन निगम में ट्रंक ऑपरेटर थी, इसलिए उसकी ड्यूटी की शिफ्ट बदलती रहती थी। कालबेल फिर बजी। उसने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। उसकी आंगतुक पर निगाह पड़ी तो एकाएक जैसे उसकी धमनियों में खून जम गया। वो मुंह बाए हक्की की आगंतुक की सूरत देखने लगी। नमस्ते। आगंतुक जबरन मुस्कराता, जबरन अपने स्वर में मिश्री घोलता बोला। तुम? बड़ी कठिनाई से नीलम के मुंह से एक शब्द फूटा। शुक्र है, शुक्र है, पहचाना तो सही बीबी नीलम ने अपने बिछुड़े बलम को। आंखों में काइयां भाव लिए और होठों पर जबरदस्ती की मुस्कराहट चिपकाए, बैसाखियों के सहारे झूलता सा खड़ा वो सृष्टि का आखिरी शख्स था जिसकी की वो उस घड़ी अपने सामने मौजूदगी की कल्पना कर सकती थी। उसे लग रहा था कि कोई मुर्दा कब्र से उठकर खड़ा हो गया था। कोई प्रेत था जो एकाएक वहां प्रकट हुआ था। खड़ी खड़ी मर गई क्या? एकाएक अपाहिज अपने स्वभाव सुलभ कर्कश स्वर में बोला, अब रास्ता तो छोड़। मुकम्मल तौर पर दहशत के हवाले नीलम की मजाल न की। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। कोठी के सामने ऑटो को रुकवाया, उसके मीटर पर निगाह डाली और फिर भीतर बैठे बैठे ही ऑटो ड्राइवर की तरफ एक पचास का नोट बढ़ाया। ड्राइवर ने भी उचक कर पीछे मीटर को देखा और फिर वापस लौटाने के लिए रकम गिनने लगा। सुमन की उचट्टी सी निगाह सड़क से पार पेड़ के नीचे खड़ी सफेद मारुति वैन पर पड़ी, काले शीशों की वजह से जिसके भीतर बैठा कोई शख्स उसे दिखाई नहीं दे रहा था। ड्राइवर ने उसे बाकी पैसे लौटाए। कंधे पर लटकने वाला अपना बस कंडक्टरों जैसा बैग संभाले वो ऑटो से नीचे उतरी। मशीनी अंदाज से उसने ऑटो वाले को थैंक यू बोला और कोठी के आयरन गेट की ओर बढ़ी। क्षण कोठी का प्रवेश द्वार खुला और भीतर से बैसाखियों के सहारे चलते एक व्यक्ति ने बाहर कदम रखा। फिर चेहरे पर परम संतुष्टि के भाव लिए वो आगे बढ़ा। उसके पीछे उसे चौखट थामे खड़ी बदहवास नीलम दिखाई दी। सुमन ने गेट खोलकर भीतर कदम रखा।
तब तक करीब पहुंच चुके अपाहिज ने यूं कृतज्ञ भाव से उसकी तरफ देखा जैसे सुमन ने खास उसके लिए गेट खोला हो। सुमन अपलक उसे देखती रही। बैसाखियां ठकठकाते उस शख्स ने सड़क पार की। वो वैन के करीब पहुंचा तो भीतर से किसी ने वैन का पिछला दरवाजा खोल दिया। तब सुमन को भीतर ड्राइविंग सीट पर बैठे लंबी कलमों वाले शख्स की भी एक झलक मिली। अपाहिज बड़े यत्न से वैन में सवार हुआ। उसने वैन का दरवाजा बंद किया और फिर वैन वहां से रवाना हो गई। और कुछ क्षण बाद वो आगे मोड़ काटकर सुमन की दृष्टि से ओझल हो गई। गेट के करीब ठिठकी खड़ी सुमन की तंद्रा टूटी। वो लंबे डग भरती कोठी के खुले प्रवेशद्वार की तरफ बढ़ी जहां की चौखट थामे नीलम खड़ी थी। वो करीब पहुंची तो नीलम जबरन बोली, आज जल्दी आ गई। हाँ। सुमन बोली, दाव लग गया। कौन था ये आदमी? कौन आदमी? अरे वो लंगड़ा जो अभी अभी यहां से गया। वो वो कोई नहीं था। कोई नहीं था। मेरा मतलब है यूं ही यूं ही कौल साहब का कोई वाकिफकार था जो मिलने आ गया था। पहले तो कभी नहीं आया था। इत्तफाक की बात है। बड़ी अजीब शक्ल का आदमी था। देख के दहशत होती थी। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मुझे तो लगता है कि आप भी उसकी दहशत खाए बैठी हैं। अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। तो फिर आपके हवास क्यों उड़े हुए हैं? आपकी सूरत से ऐसा क्यों लग रहा है जैसे आपने भूत देख लिया हो? पागल हुई है। ऐसा कहीं होता है? लेकिन वो एक मामूली आदमी था। बाज लोगों की शक्ल होती ही डरावनी है। ऊपर से अपाहिज, टांगों से लाचार, बैसाखियों का मोहताज। ऐसे लोगों की जाति दुश्वारियों का अक्स हमेशा के लिए उनकी सूरतों पर चिपक के रह जाता है। लेकिन अब छोड़ वो किस्सा, भीतर आ। अनमने भाव से सुमन ने भीतर कदम रखा। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। अगले रोज सफेद मारुति वैन पिछले रोज के वक्त से दो घंटे पहले मॉडल टाउन में अपने पिछले रोज वाले स्थान पर मौजूद थी। बैसाखियां संभाले अपाहिज वैन से बाहर निकला। उस्ताद जी, संभल के। एकाएक उसका जोड़ीदार चेतावनी भरे स्वर में बोला, धोखा हो सकता है।
कैसा धोखा? अपाहिज की भवें उठीं। समझो। आखिर उस्ताद हो। कैसा धोखा? भीतर बीबी के साथ तुम्हारे स्वागत के लिए कोई मौजूद हो सकता है। जितने कड़क मवाली की बीवी तुम उसे बताते हो, उस लिहाज से। शुक्रिया। शुक्रिया कि तूने मुझे कड़क मवाली कहा। मैं आपकी बात नहीं कर रहा था। नहीं कर रहा था तो अब कर ले, उस्ताद जी, बात का मतलब समझो। समझ लिया। तू भी समझ के रख कि तेरे लिए कल वाली हिदायत आज भी लागू है। अगर मैं पंद्रह मिनट में वापस न लौटूं तो जो जी में आए करना। पंद्रह मिनट में? अपाहिज कुछ क्षण सोचता रहा और फिर बोला, पांच मिनट में। ठीक है। लेकिन अपाहिज चार मिनट में वापस लौटा। यूं लौटा जैसे कोठी को भीतर से छूने ही गया हो। वापसी में उसकी बाछें खिली हुई थी। उसकी सूरत पर एकाएक जैसे हजार वाट का बल्ब जल उठा था। नौजवान देखते ही समझ गया कि लंगड़ा उस्ताद किला फतह कर आया था। दो लाख रुपया। कितना होता था उसका एक चौथाई हिस्सा। उस्ताद की तरह ही खुशी से दमकता नौजवान अपने जेहन पर दो लाख के एक बटा चार के बराबर नोटों का अक्स उतारने लगा। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। एक हफ्ते बाद फिर वैसा ही फेरा। लेकिन उस बार रकम तीन लाख, जो कि कामयाबी से वसूल पाई गई। अब अगले हफ्ते चार लाख अपाहिज उस्ताद ने बड़े संतुष्टिपूर्ण भाव से मन ही मन सोचा, इसे कहते हैं उंगली पकड़कर पहुंचा पकड़ना, या मादरी जुबान में दित्ती धेली ते मल्ली हवेली। बढ़िया बढ़िया। और एक हफ्ते बाद नीलम उदास थी, हलकान थी, परेशान थी। रकम की मांग फटे जूते की तरह बढ़ती जा सकती थी, ऐसा उसे अंदेशा था, लेकिन वो हफ्तावारी पेश होने लगेगी, ये उसने नहीं सोचा था। अगले रोज अपनी बैसाखियां ठकठकाता, अपने लाचार लंगड़ा होने की दुहाई देता, पुराने ताल्लुकात का सदका देता, प्रत्यक्षतः माली इमदाद की फरियाद करता, लेकिन असल में रकम की वसूली के लिए धमकाता वो फिर आने वाला था। लेकिन चार लाख रुपए तो उसके पास नहीं थे।
उसके सहज भाव से उस बाबत सुमन से सवाल किया था तो पता चला था कि उसके पास तो बैंक अकाउंट में मुश्किल से तीस हजार रुपए थे जो कि वो तुरंत उसकी नजर करने की तैयार थी। लेकिन तीस हजार से क्या बनता था? तो फिर कहाँ से हासिल करे उस रकम को वो? विमल से? तौबा। हालिया वाकयात की विमल को तो वो भनक भी नहीं लगने दे सकती थी, खुद वो ही भला क्यों कर उसे सब कुछ कह सुनाती। और सब कुछ सुने बिना वो बात की अहमियत को समझता तो कैसे समझाता? नहीं नहीं, विमल नहीं, विमल हरगिज नहीं। उसे योगेश पांडेय का ख्याल आया। योगेश पांडे सीबीआई के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड नामक विभाग में उच्चाधिकारी था और वो शख्स था विमल की गैरहाजिरी में जिसकी उन्हें सरपरस्ती हासिल थी। लेकिन वो शख्स पुलिसिया था। वो असलियत को भांप सकता था और फिर उसकी सलामती की खातिर अपनी विमल से दोस्ती की खातिर कोई ऐसा कदम उठा सकता था जो कि नीलम को माफिक नहीं आने वाला था। भौंकते कुत्ते का भौंकना जब तक रोका जा सकता था तब तक वो उसे रोके रहना चाहती थी। तो फिर कौन? उसे मुबारक अली का ख्याल आया। वो घनी दाढ़ी वाला, सिर से गंजा, फरिश्ताजात मुसलमान जिसने मुंबई से गजरे के चुंगल से विमल को निकलवाने में उसकी मदद की थी और जो उसके साथ ही वहां से दिल्ली लौटा था। क्या उसकी उसे चार लाख रुपए देने की औकात हो सकती थी? हो तो सकती थी। आखिर वो विमल का मुंबई का जोड़ीदार था। मुंबई की पुलिस को उसकी तलाश थी, इसलिए दिल्ली में तो वो महज अपनी असलियत छुपाने के लिए बसा हुआ था। टैक्सी ड्राइवर भी वो इसी वजह से था और इसी वजह से उसने अपनी दाढ़ी बढ़ा ली थी और सिर घुटवा लिया था। विमल से वो कितना मुतासिर था, इसका यही बहुत बड़ा सबूत था कि अपनी गिरफ्तारी की, अपनी जान की परवाह किए बिना अली वली नाम के अपने दो भांजों के साथ और धोबियों की पलटन के साथ विमल की मदद के लिए उसके बिना बुलावे मुंबई पहुंच गया था, जहां कि वो गिरफ्तार हो जाता हो शर्तिया उम्रकैद की सजा पाता। आखिर वो मुंबई के पुलिस कमिश्नर की ऐन नाक के नीचे से उसके सामने पुलिस हेडक्वार्टर से फरार हुआ डकैती का अपराधी था। उसके हाथ खून से रंगे थे। कोई खून भी उसके खिलाफ साबित हो जाता तो जरूर फांसी पर चढ़ता। एकाएक फोन की घंटी बजी। उसने आगे बढ़कर फोन उठाया। हल्लो, वो माउथपीस में बोली। मैं बोल रहा हूँ। आवाज आई। मैं कौन?
बीबी, एक ही शख्स तो है दिल्ली शहर में जो आजकल तेरी जिंदगी में कोई अहमियत रखता है। क्या चाहते हो? तुझे मालूम है। फोन क्यों किया? तुझे याद दिलाने के लिए मैं कल आ रहा हूँ। खबरदार, कल न आना। क्यों भला? अभी मेरे पास रकम का कोई इंतजाम नहीं। क्या बकती है? मेरे पास अभी। ये कोई मानने की बात है। महान सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल की रखैल और उसे पैसे का तोड़ा। खबरदार। क्या खबरदार? जो मुझे मुझे रखैल कहा। और क्या है तू? एक खसम के होते दूसरा करेगी तो असल में तो उसकी रखैल ही कहलाएगी। उसकी रखैल और उसके हरामी बच्चे की माँ। कमीने, लगाम दे अपनी गंदी जुबान को। सच कड़वा लगता है ना? बकवास बंद कर। चल ऐसे ही सही। तू भी क्या याद करेगी? अब बोल क्या कहती है? मुझे रकम के इंतजाम के लिए वक्त चाहिए। कैसे करेगी इंतजाम? इससे तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। सोहल को चिट्ठी लिखेगी, फोन करेगी या खुद मुंबई पहुंच जाएगी? बोला न, इससे तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। चल ऐसे ही सही, लेकिन एक बात का ख्याल रखना। किस बात का? गायब हो जाने की कोशिश न करना। मेरा तेरे पर कोई पहरा नहीं है, इसलिए तू चाहे तो गायब हो सकती है, लेकिन मैं तुझे फिर ढूंढ लूंगा। जैसे पहले ढूंढा वैसे फिर ढूंढ लूंगा। पहली बार बहुत टाइम लगा, लेकिन इस बार मैं ये काम जल्दी कर दिखाऊंगा, तेरी उम्मीद से कहीं जल्दी कर दिखाऊंगा। मैं तुझे पाताल में से भी खोज निकालूंगा। समझ गई? धमकी दे रहा है। और क्या लोरी सुना रहा हूँ? सामने तो गिड़गिड़ाता है, लंगड़ा अपाहिज होने की दुहाई देता है, आंखें नम करके पुराने ताल्लुकात की याद दिलाता है। मेरी जान उसका लहजा बदला, मैं भी क्या करूं? तेरे सामने पड़ता हूं तो जज्बाती हो जाता हूं। उन रातों को याद करने लगता हूं जो हमने सैकड़ों मर्तबा एक दूसरे के पहलू में गुजारी। ऐसी आखिरी रात को भले ही तूने मुझे धोखा दिया, लेकिन फिर भी आज भी तुझे सामने पाके मैं अपनी सुध बुध भूल जाता हूँ। भूल जाता हूँ कि मेरी सारी हालिया दुश्वारियों की वजह तू है, और सिर्फ तू है। तू कमीना है, नाशुक्रा है।
अच्छा। नहीं जानता कि आज तू जिंदा है तो मेरी वजह से। विमल तुझे जान से मार डालना चाहता था। उसने तेरी जान बख्शी की तो मेरी वजह से तेरा सयापा करने की जगह उसने तेरी हड्डियां तोड़कर ही सब्र कर लिया तो मेरी वजह से। मुझे नहीं मालूम था। अगर ऐसा है तो मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। आया बड़ा शुक्रगुजार कर बच्चा। लेकिन मेरी जान, ये तेरा मेरे पर एहसान क्यों कर हुआ? क्या मतलब? हर हिंदुस्तानी औरत का फर्ज होता है अपने सुहाग की रक्षा करना और और बकवास बंद कर रुरजान्या। हला हला। तो बात ये हो रही थी कि गायब हो जाने की कोशिश न करना। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। वदिया। अब बोल, रकम का क्या कहती है? इंतजाम में वक्त लगेगा। कितना? ज्यादा नहीं। कितना? एक हफ्ता। पागल हुई है। उल्लू बनाती है। जो करना है दो तीन दिन में कर ले वरना। ठीक है। ठीक है। मैं फिर फोन करूंगा। मैं खबर कर दूंगी। अपना नंबर बोलो। मेरे पास फोन नहीं है, इसलिए मैं ही फोन करूंगा। ठीक है, करना। तब तक के लिए नमस्ते। लाइन कट गई। नीलम ने भी धीरे से रिसीवर वापस क्रेडल पर रखा और हाथों में माथा थामे फोन के करीब बैठी रही। हे माता भगवती भवानी, फिर वो कातर भाव से होठों में बुदबदाई, ये कैसा इम्तिहान है मेरा। हे भवानी वाली माता, हे महिषासुरमर्दिनी, मुझे भी ऐसी शक्ति दे कि मैं इस महिषासुर की गर्दन काट सकूं। तब उसे उस रिवाल्वर की याद आई जो तुकाराम की चिट्ठी के जवाब में मुंबई रवाना होने से पहले विमल उसके पास छोड़ गया था। वो एक अड़तीस कैलिबर की रिवाल्वर की जो पूरी भरी हुई थी और जिसकी अतिरिक्त गोलियां भी घर में मौजूद थी। जान से मार डालूंगी। पूरी की पूरी रिवाल्वर कमीने के पाक जिस्म में खाली कर दूंगी। लेकिन अभी नहीं। अभी कुत्ता फासले से भौंक रहा था, अदब से भौंक रहा था। हड्डी फेंकने पर चुप हो जाता था। ऐन सर पर सवार होकर भौंकने की धमकी देगा तो सही कदम उठाऊंगी, लेकिन अभी नहीं, अभी नहीं। उसे फिर मुबारक अली का ख्याल आया।
दिल्ली में उसका घर कहाँ था, ये उसे नहीं मालूम था। किसी ने विमल ने या खुद मुबारक अली ने उसे बताया था तो वो भूल गई थी, लेकिन इतना उसे याद था कि वो अभी भी दिल्ली में टैक्सी चलाता था और सुजान सिंह पार्क में स्थित फाइव स्टार होटल एम्बेसडर का टैक्सी स्टैंड उसका पक्का ठिया था। उसने मुबारकबाद अली को तलाश करने का फैसला किया। Asterisk asterisk asterisk. Sahara airlines की मॉर्निंग फ्लाइट से मुबारक अली मुंबई में शहर एयरपोर्ट पर उतरा। उस घड़ी वो अपनी पसंदीदा पोशाक कत्थई रंग की शेरवानी, काले फुंदने वाली लाल तुर्की टोपी और पेशावरी चप्पल पहने था और बड़ा इज्जतदार और संभ्रांत व्यक्ति लग रहा था। दिल्ली से प्लेन में सवार होने से पहले अपनी दाढ़ी उसने बहुत सलीके से तरशवा ली थी और उसका गंजा सिर तुर्की टोपी के नीचे छुपा हुआ था। प्लेन से उतरे उस मुसाफिर को देखकर कोई नहीं कह सकता था कि वो एक अनपढ़ मवाली था, खूंखार दादा था, ऐलानिया फरार मुजरिम था। एयरपोर्ट की मार्की में पहुंचकर वो एक पब्लिक टेलीफोन में घुस गया जहां से कि उसने विमल का मोबाइल नंबर डायल किया जो उसकी पिछली बार की मुंबई से रवानगी के वक्त विमल ने उसे दिया था। जैसा कि अपेक्षित था, तत्काल उत्तर मिला। सलाम अलैकुम बाप। वो धीरे से बोला, मैं मुबारक अली इधर मुंबई में अभी पहुंचा, एयरपोर्ट से बोलता है। अरे, विमल का हैरानी भरा स्वर उसके कान में पड़ा, क्या हो गया? खैरियत तो है? है भी नहीं भी है। क्या मतलब? रूबरू होगा तो बताएगा। इसी खातिर खड़े पैर मुंबई पहुंचा। किधर है? होटल में। मेरे को फौरन तेरे पास पहुंचना मांगता है। क्या वांदा है? होटल पहुंच। कोई रोकेगा तो नहीं? टोकेगा तो नहीं? पूछेगा तो नहीं कि बड़े साहब से क्यों मिलाना मांगता है? मुबारक अली, मैं तेरे लिए साहब, और वो भी बड़ा, कब से हो गया? तो मैं पहुंचू उधर? हाँ। डोंगरे तेरे को लॉबी में मिलेगा। वो तुझे सीधा मेरे पास ले आएगा। वो मुझे पहचान लेगा। हाँ। मैं पहुंचता है बाप। लेकिन माजरा क्या है? आके बताता है। बताने ही आया। तभी तो वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में आनन फानन इधर पहुंचा। प्लेन में सवार होकर। तू मुझे सस्पेंस में डाल रहा है। दस मिनट की बात है। मैं पहुंचा कि पहुंचा। ठीक है।
मुबारक अली ने फोन को हुक पर टांगा और जाकर एक टैक्सी में सवार हो गया। होटल सीव्यू चल, वो बोला। वो तो आजकल बंद है, टैक्सी ड्राइवर बोला। पन तेरा मुंह खुला है। क्या? बंद कर ले, मक्खी घुस जाएगी। टैक्सी ड्राइवर हकबकाया, फिर उसका मुंह यूं बंद हुआ जैसे संदूक का ढक्कन बंद हुआ हो। बढ़िया। क्या बोलते हैं इसे अंग्रेजी में? अक्लमंद को इशारा। अब जब तक होटल न आ जाए ऐसी थोबड़ा बंद रहे। टैक्सी ड्राइवर ने सहमति में सिर हिलाया। उसने तत्काल टैक्सी को आगे बढ़ाया। संजीदा सूरत मुबारक अली पिछली सीट पर पसर कर बैठ गया। टैक्सी होटल सीव्यू पहुंची। कभी वो होटल अंडरवर्ल्ड डॉन महान राजबहादुर बखिया उर्फ काला पहाड़ की कंपनी के नाम से जानी जाने वाली ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर होता था। सोहल के हाथों बखिया के मारे जाने के बाद कंपनी का निज़ाम बखिया के एक खास ओहदेदार इकबाल सिंह के हाथों में पहुंचा था। इकबाल सिंह भी सोहल और कंपनी में छिड़ी जंग से मचे भारी खून खराबे के बाद मुल्क से फरार हो गया था और बाद में परदेस में कंपनी के ही प्यादों द्वारा मार गिराया गया था तो कंपनी की गद्दी पर व्यास शंकर गजरे काबिज हो गया था। उसके निज़ाम में कंपनी और सोहल में जो आखिरी जंग छिड़ी थी, उसके दौरान उसने होटल को नोवेशन के बहाने बंद करा दिया था। बाद में गजरे समेत कंपनी के तमाम ओहदेदार मारे गए थे। कंपनी का नामोनिशान मिट गया था तो होटल तब भी बंद था। अब फर्क ये था कि उसकी सच में रेनोवेशन हो रही थी और अब वो जब भी दोबारा चालू होता सिर्फ होटल ही होता, न कि किन्हीं टॉप के मवालियों की जमात का होटल की ओट में चलता ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का अड्डा। डोंगरे उसे लॉबी में उसी का इंतजार करता मिला। इकबाल सिंह और गजरे के निज़ाम में श्याम डोंगरे कंपनी का सिपहसालार था और दुर्दांत हत्यारा था, लेकिन अब वो होटल का सिक्योरिटी चीफ था और अब याद भी नहीं करना चाहता था कि कंपनी के बड़े महंतों के लिए मारकाट मचाना कभी उसका पेशा हुआ करता था। मुबारक अली ने उसे तत्काल पहचाना। उसका हाथ सलाम की सूरत में उठा तो डोंगरे उससे बगलगीर होकर मिला। फिर वो उसे बगल की लिफ्टों की ओर चला। चौथी मंजिल पर विमल उस सुइट में मौजूद था जो कभी बखिया का, इकबाल सिंह का और फिर आखिर में गजरे का ऑफिस हुआ करता था। विमल ने उठकर मुबारक अली का इस्तकबाल किया, गर्मजोशी से उससे हाथ मिलाया और कुर्सी पेश की। कुछ खाओगे? विमल ने पूछा।
नहीं। तत्काल मुबारक अली बोला, प्लेन में वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, ब्रेक ब्रेक। नाश्ता किया? ब्रेकफास्ट। विमल विनोदपूर्ण स्वर में बोला। वही। कोई चाय कॉफी? ठंडा? नहीं मांगता बाप, अभी नहीं मांगता, बाद में बोलेगा। मर्जी तुम्हारी। अब बोलो क्या माजरा है? मुबारक अली ने एक सरसरी निगाह डोंगरे पर डाली ने और होंठ भींच लिए। विमल को उसे वहां से रुखसत होने को न कहना पड़ा। डोंगरे खुद ही पहले ही तत्काल उसकी निगाह का मकसद समझ गया था। अपने पीछे ऑफिस का दरवाजा बंद करता वो तत्काल वहां से रुखसत हो गया। घरेलू मामला है बाप, मुबारक अली दबे स्वर में बोला, इसलिए तेरे ही कानों के लिए है। तभी रुक्का लिखने की कोशिश न की, दिल्ली से फोन लगाने की कोशिश न की, अपना कोई जात भाई तेरे पास भेजने की कोशिश न की, खुद ही इधर आया। गोली का माफिक। किसका घरेलू मामला है? ये भी कोई पूछने की बात है? यानी कि मेरा? हाँ। क्या किस्सा है? बोलता है। अन पहले कुछ और बोलना माता है क्या? बाप, तेरे मेरे पर बहुत एहसान है। मेरी आज की जो, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में औकात है, वो सिर्फ तेरी वजह से है। तेरे कहने पर तुकाराम और वागले ने ऐन मुंबई में पुलिस कमिश्नर की नाक के नीचे से फरार हो जाने में मेरी मदद न की होती तो मैं आज भी जेल में एड़िया रगड़ रहा होता। इधर मुंबई में और उधर दिल्ली में रुपए पैसे के मामले में मेरी कोई औकात बनी तो सिर्फ तेरी वजह से बनी। आज भी तू इस अदना मवाली को बराबरी का दर्जा देता है, तो ये वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में तेरा बड़पन है। तू जज्बाती हो रहा है। ऐसा? हाँ। हकीकत ये है कि मेरा तेरे ऊपर कोई एहसान नहीं है तो तेरे ऊपर क्या कम एहसान है? क्या भूल गया कि स्वैन नेक पॉइंट से रात के अंधेरे में भागे बादशाह अब्दुल मजीद दलवई को मैं कभी न पकड़ पाता अगर तू तब तेरा मददगार न होता। मैं दलवई को सीबीआई के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड के डिप्टी डायरेक्टर योगेश पांडे के हवाले करने कामयाब न हुआ होता तो दलवई की जगह में जेल में होता और कब का फांसी चढ़ चुका होता। तेरे उस एक कारनामे की वजह से न सिर्फ मेरी जान बची, मुझे पांडे जैसा यार मिला और चोर सिपाही की यारी की मिसाल बनी।
तू न होता तो क्या मैं दिल्ली में गुरबख्श लाल का मुकाबला कर में सका होता? नीलम का परेस में मददगार बन के गजरे के हाथों निश्चित मौत से मुझे किसने बचाया? तूने, मुबारक अली, तूने। दिल्ली में नीलम को कंपनी के प्यादों के हाथ पड़ने से किसने बचाया? तूने। मेरा तेरे पर कोई एहसान नहीं मुबारक अली। है भी तो इस बात को यूं समझ कि एक हाथ ही दूसरे को धोता है। मैंने तेरे लिए कुछ किया है तो तूने मेरे लिए उससे कहीं ज्यादा किया है। बाप, मैं तेरी प्रजा है, तू राजा है, मेरा तो काम ही खिदमत करना है। मैं किधर का राजा हूँ? मैं एक मामूली इंसान हूँ। तू उन हजारों लाखों लोगों के दिल का राजा है जिन्होंने कंपनी का निज़ाम खत्म होने के बाद जिंदगी में पहली बार चैन का सांस लिया है। तू तो ये लिफाफेबाजी छोड़ मियाँ। यकीनन तू दिल्ली से महज मेरा गुणगान करने के लिए नहीं आया है। ऐसा तो नहीं है। तो फिर मतलब की बात बोल। दिल्ली में सब ठीक ठाक है ना? नीलम तो खैरियत से है ना? अभी है। अभी है। यानी कि आगे का कोई अंदेशा है? ऐसीच मालूम होता है। मुबारक अली, तू तो मुझे डरा रहा है। खुदा के वास्ते बात का खुलासा करके बोल और जल्दी बोल। बोलता है, पर एक बात फिर भी पहले बोलना मांगता है, समझा के बोलना मांगता है। क्या? बाप, तू मेरे लिए खुदा का दर्जा रखता है, वही दर्जा मेरी निगाहों में तेरी बीवी और तेरे नन्हे साहबजादे का भी है। रुपए पैसे की तो बात ही क्या है, तेरी बेगम अगर मुबारक की खाल की जूती पहनने की भी फरमाइश करे तो ऐसी होगा। यानी कि कोई रुपए पैसे की बात है? हाँ। नीलम ने मांगी? हाँ। खुदा का वास्ता देकर वादा लेकर मांगे कि तेरे को भनक भी नहीं लगेगी। मैंने वादा खिलाफी की, लेकिन जो थोड़ी बहुत अक्ल अल्लाह ताला ने मुझे बख्शी है, उसने यही गवाही दी कि वादा खिलाफी जरूरी थी। मेरा खुदा मेरी खता माफ करे, हालात का तेरी वाकफियत में आना जरूरी था। हूँ। कितने मांगे? पहले चार लाख, अब पांच लाख और बड़ी रकमों की मांग के साथ ये सिलसिला आगे भी बढ़ सकता है। हूँ।
बढ़े तो मुझे कोई ऐतराज नहीं। जब तक रोकड़ा मेरे पास है, तब तक तो कोई वांदा ही नहीं है। उसके बाद भी मैं साला जिसके पास भी रोकड़ा देखेगा, उसका गला काट के तेरी बेगम के लिए वसूल कर लेगा। पन जो हो रहा है वो खराब। क्या हो रहा है? सोच। कोई नीलम से रुपया ऐंठ रहा है? ऐसीच मालूम होता है। कोई उसे, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, बिलेक बिलेक ब्लैकमेल कर रहा है। बरोबर बोला बाप। अगर ऐसा है तो ये सिलसिला यकीनन तेरे से रकम मांगने से पहले से चल रहा होगा। कैसे बोला बाप? नीलम के अपने पल्ले भी तो चार पैसे थे। उनके चुप जाने से पहले तो वो ऐसी किसी माली इमदाद के लिए तुम्हारे पास नहीं पहुंचने वाली थी। एकदम बरोबर बोला बाप। चार लाख कब दिए? एक हफ्ता पहले, पिछले जुम्मे को। और पांच लाख अभी देने हैं। आज फिर जुम्मा है। मैं परसों के लिए बोला। इसलिए नहीं कि मेरे पास रोकड़ा नहीं था, बल्कि इसलिए कि मैं तेरे को हालात की खबर करना मांगता था। पांच लाख कब मांगे? कल रात को। आज सुबह ही मैं इधर पहुंच गया। नीलम ने रकम की जरूरत की कोई वजह नहीं बताई। नहीं बताई, बल्कि रकम का जिक्र ही तब किया जबकि मेरे से वादा ले लिया कि मैं उसकी जरूरत की बाबत उससे कोई सवाल नहीं करूंगा। है? कोई हिंट तक न दिया? क्या बोला बाप? जरूरत की बाबत कोई इशारा तक नहीं किया? नक्को। लेकिन तेरा ख्याल ये है कि कोई उसे ब्लैकमेल कर रहा। बरोबर। कुछ पता लगाया होता। बाप, तेरी बेगम के खफा हो जाने का अंदेशा न होता तो बहुत कुछ करता। ओ, पन कुछ तो मैं फिर भी किया। अच्छा, क्या किया? मैं अली वली को मॉडल टाउन में निगरानी पर लगाया। बढ़िया, पर कोई खास नतीजा हाथ न लगा। अच्छा, उधर तो कोई फटका तक नहीं था, सिवाय एक लंगड़े अपाहिज आदमी के जो कि पिछले शनिवार को दोपहर के करीब अपनी बैसाखियां टेकता वहां आया था। कोई किसी आश्रम वाश्रम के लिए चंदा मांगने के लिए आया होगा। वैन में सवार होकर, जिसे कि एक नौजवान ड्राइवर चला रहा था।
कोई बड़ी बात नहीं। आजकल चंदों के दम पर भी कई यतीमखाने बहुत समर्थ हो गए हैं। बाप, चंदा उगाहने वालों को घर में कौन घुसाता है? ओ ओ। और फिर ऐसा कब होता है कि कोई सारे इलाके के किसी एक ही घर से चंदा उगाहने आए? आजू बाजू झांक कर भी न देखे? यानी कि उस लंगड़े अपाहिज में कोई भेद है। हो सकता है। मालूम करना था? कैसे करता, बाप? मालूम तो कुछ या तेरी बेगम से हो सकता था या उस लंगड़े से जाकर तेरी बेगम से ऐसा सवाल करने का मैं ख्याल भी नहीं कर सकता था। लंगड़े से सवाल करता, वो जाके तेरी बेगम को खबर कर देता तो तो तू समझ ही सकता है कि क्या होता। हूँ। पर उस लंगड़े में कोई पेच है जरूर। शनिवार के बाद से वो फिर नीलम के पास नहीं फटका। नहीं, लेकिन फटकेगा तो सही। कब? आइंदा दो दिनों में या उसके बाद कभी, जबकि कड़ा तेरी बेगम के पास मौजूद होगा। वसूली के लिए फटकेगा, ऐसीच मालूम पड़ता है। यानी कि वो लंगड़ा ही ब्लैकमेलर है या ब्लैकमेलर का कोई कारिंदा है। लंगड़ा, अपाहिज, बैसाखियों के सहारे चलने वाला। क्या पता ब्लैकमेलर उससे भी गया बीता हो, चारपाई के हवाले हो। मुश्किल है। फिर तो वो ही अल्लाह मारा तेरी बेगम के पीछे पड़ा है। लेकिन वो है कौन? तू सोच। मुझे तो कोई लंगड़ा याद नहीं आ रहा। लंगड़ा वो हाल में हुआ होगा, पहले नहीं होगा लंगड़ा। ये पते ही बात कही तूने। तूने उसकी सूरत देखी? हाँ, देखी एक बार। अली वली ने उसकी बाबत खबर की तो मैं चुपचाप कश्मीरी गेट के इलाके में उस चालनुमा इमारत में पहुंचा जिसके एक, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, पोर पोर हिस्से में वो रहता था। पोर्शन में? हाँ, वही पोर पोर्शन में। तब देखी मैंने उसकी शक्ल सूरत चुपचाप। उसका हुलिया बयान कर सकते हो? मुबारक अली ने किया और फिर गौर से विमल की सूरत देखी। लगता है वो बोला, कोई घंटी नहीं बजाई तेरे जेहन में उस हुलिये ने। विमल ने इनकार में सिर हिलाया। वो कुछ क्षण सोचता रहा और फिर बोला, उसकी दाढ़ी मूछ वजह हो सकती है। लोग बाग हुलिया छुपाने के लिए दाढ़ी मूछ की ओट का सहारा लेते हैं।
जैसे मैंने लिया है। मुबारक अली बोला। जैसे खुद मैंने कई बार लिया है। रूबरू देखे तो शायद पहचान ले। हो सकता है। लेकिन मुझे अपनी गुज़श्ता गुनाह भरी ज़िंदगी में पैबस्त कोई ऐसा शख्स याद तो नहीं आ रहा जो कि ऐसी हरकत कर सकता हो, जो मेरे पीछे पड़ने की जगह मेरी बीवी के पीछे पड़ा हो। कोई मुर्दा कब्र से उठ के के खड़ा हो गया होगा। ऐसा ही कुछ हुआ लगता है। पन बाप, तेरी बेगम की ज़िंदगी में ऐसा क्या राज हो सकता है? ऐसी क्या वो क्या कहते हैं? अंग्रेज़ी में पोल हो सकती है, जिसका असर तेरे पर न हो। मियाँ बीवी में तो सब साझा होता है। वो मेरे पास आने से डरता होगा। औरत जात पर ही ज़ोर चलता होगा उसका। मैं चुटकियों में उसका ज़ोर निकाल सकता है। क्या करेगा? मसल देगा साले को खटमल का माफिक। और फिर पता लगेगा कि वो महज फ्रंट था। क्या था? ओट था। पर्दा था। असल आदमी कोई और ही था। ओ। पहले ये मालूम होना चाहिए कि कोई नीलम को किस बिना पर ब्लैकमेल कर रहा है। वो बात मालूम होनी चाहिए जिसके उजागर हो जाने के अंदेशे से नीलम खौफजदा है। कैसे मालूम होगी? मालूम किए से ही मालूम होगी। इधर बैठे बैठे ही पागल हुआ है। दिल्ली जाना होगा। खामोशी से दिल्ली पहुँचना होगा। ऐसे कि नीलम को खबर न लगे। बढ़िया। तो मेरे साथ ही चल रहा है? नहीं। मुझे इधर कुछ ऐसे काम है जिन्हें बीच में छोड़कर मैं खड़े पैर दिल्ली नहीं जा सकता। तो मैं कल शाम को या परसों सुबह पहुंचूँगा। मेरे दिल्ली पहुँचने से पहले नीलम को रकम न देना। ठीक। मेरे को किधर मिलेगा? तेरे टैक्सी स्टैंड पर। कल शाम और परसों सुबह उधर ही रहना। वहाँ न मिला तो मैं तेरे घर पहुँच जाऊँगा। घर का पता याद है? हाँ। तिराहा बैरम खान का वो हवेलीनुमा मकान ढूँढने मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। बढ़िया। मेरे लिए क्या हुक्म है? तू उल्टे पाव वापस दिल्ली पहुँच और खामोशी से, एहतियात से उस लंगड़े के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करने की कोशिश कर। मसलन वो कौन है, कहाँ से आया है, कब से दिल्ली में है, कब से दिल्ली वाले अपने उस ठिये पर है, किन लोगों के साथ उठता बैठता है। जो रकमें नीलम से झटक चुका है, उनका क्या करता है?
वो कैसे मालूम होगा? होगा। फोकट में हाथ आए माल को, हराम की कमाई को चमकाए बिना कोई नहीं मानता। मैं समझ गया। गोया उसकी अय्याशी पर निगाह रखनी है। बिल्कुल। और रोकड़ा इधर से लेके जा। रोकड़ा? जो नीलम को दिया और अभी आगे देगा। आप क्यों दाढ़ी पेशाब से धोएला है? तेरे मेरे रोकड़े में कोई फर्क है? नहीं है। इसीलिए बोला इधर से लेके जा। लेकिन सुना नहीं। ऐसी सही बाप। खफा क्यों होता है? तू बोलता है। तू तो मैं रोकड़ा इधर से लेके जाएगा। इधर से लेके जाने की भी जरूरत नहीं। डोंगरे ऐसा इंतजाम कर देगा कि रोकड़ा तुझे दिल्ली में घर बैठे हासिल हो जाएगा। बाप, मेरे को जानकर खुशी हुआ कि तू इधर कंपनी ताकत बना रहा है। तू बखिया और गजरे जैसा कड़क। बिल्कुल गलत। रावण मारकर खुद रावण बन बैठने का मेरा इरादा न कभी था, न है और न कभी होगा। कंपनी खत्म हो चुकी है। मैं नहीं चाहता कि मुझे गुंडे बदमाशों की, डकैतों मवालियों की, स्मगलरों बुर्दाफरोशों की कंपनी के नाम से जानी जाने वाली नामुराद ऑर्गेनाइजेशन का कोई नाम भी याद दिलाए। मैं, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में सॉरी बोलता है बाप। मुझे तेरा सॉरी बोलना कबूल है। फिर तो थैंक यू बोलता है। विमल की हंसी छूट गई। एन अंग्रेज का माफिक, वो बोला। हाँ। मुबारक अली बड़ी शान से बोला, एन अंग्रेज का माफिक। गुड। तो मैं चलूं? अभी नहीं। मुबारक अली की भवें उठीं। तुम मेरे साथ लंच करके जाओगे। क्या करके जाऊंगा बाप? लंच। आज तेरा मेरा दिन का खाना एक दस्तरख्वान पर होगा। उसके बाद जाना। वाह वाह, इससे ज्यादा मेरी इज्जत अफजाई और क्या हो सकती है कि मैं, यानी कि मैं तेरे साथ, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, लंच लंच करेगा। और वो भी बखिया के हेड के क्वार्टर में। विमल मुस्कराया। पण बाप, अब क्या है?
वो लंगड़ा, जो फिलहाल सारे फसाद की जड़ मालूम होता है, अगर मैं उसको थामूं और जबरन उससे कुबुलवाऊं कि उसकी पीठ पीछे कौन है, कोई है भी या नहीं तो। मुबारक अली खामोश हो गया। उसने देखा विमल पहले ही इनकार में सिर हिलाने लगा था। नहीं, मुबारक अली बोला। नहीं। हर ब्लैकमेलर को ये अंदेशा बराबर होता है कि उस पर उलट के वार हो सकता है। इसलिए हर ब्लैकमेलर अपनी हिफाजत का पुख्ता इंतजाम करके रखता है। हालात को समझे बिना उस लंगड़े पर हाथ डालना नीलम के लिए दुश्वारी का बायस बन सकता है। नीलम का अगर कोई राज है जिसे वो हर हालत में राज रखना चाहती है, तो वो ऐसी किसी गैरजिम्मेदाराना हरकत से फाश हो सकता है। ओ, और फिर नीलम को भी कम न समझ मियाँ, वो इतनी सीधी नहीं जितनी सूरत से दिखाई देती है। मुझे कई बार उसके कड़क मिजाज का तजुर्बा हो चुका है। क्या भूल गया कि अभी हाल ही में कैसे उसने महालक्ष्मी के यतीम खाने में गजरे को ललकारा था। याद है बाप? वो भोली भाली सी दिखने वाली लड़की बवाक्त जरूरत चुटकियों में चंडी का रूप धारण कर सकती है। उस लंगड़े को अभी तक उसके कहर का मजा चखने को नहीं मिला तो इसमें कोई भेद है, कोई खास भेद है जो पहले हमें मालूम होना चाहिए। मैं समझ गया बाप, ऐसी होगा। तो फिर अब ये किस्सा खत्म कर। बरोबर बाप। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। टेलीफोन की घंटी बजी। ड्राइंग रूम में बैठी सुमन ने टीवी पर से निगाह हटाकर सोफे के करीब पड़े फोन की तरफ देखा। उस फोन के पैरेलल लाइन नीलम के बेडरूम में भी थी, इसलिए वो वहां से फोन उठाया जाने की प्रतीक्षा करने लगी। वो रविवार का दिन था और उस रोज उसकी अपनी ट्रंक ऑपरेटर की ड्यूटी से मुकम्मल छुट्टी थी। उस घड़ी वो सजी धजी घर से रवानगी के लिए तैयार ड्राइंग रूम में बैठी थी क्योंकि उसका ब्याय फ्रेंड प्रदीप उसे लेने वहां आने वाला था जिसके साथ की अल्पना पर मैटिनी शो देखने जाने वाली थी। घंटी निरंतर बजती रही। शायद नीलम टॉयलेट में थी, उसने सोचा। शायद टेलीफोन उसके लिए था, शायद प्रदीप लेट हो गया था और अब फोन पर उसे कहना चाहता था कि वो खुद ही अपना पहुंच जाए। उसने रिसीवर उठाकर कान से लगाया। हल्लो, वो माउथपीस में बोली। नीलम। दूसरी ओर से कोई बोला। मैं सुमन बोल रही हूँ। आप कौन?
मैंने नीलम से बात करनी है। आप कौन? मैं वो शख्स हूँ जिसने नीलम से बात करनी है। आपका नाम? नीलम को मालूम है। लेकिन आप अब खुद ही चबर चबर करती रहेगी या नीलम के लिए फोन का पीछा छोड़ेगी। सुमन ने हड़बड़ा कर रिसीवर को कान से परे किया। ऐसी कर्कश फटकार की अपेक्षा उसे नहीं थी। होल्ड कीजिए, वो दबे स्वर में बोली। फिर वो उठकर नीलम के बेडरूम में गई। नीलम उसे टॉयलेट से निकलती मिली। आपका फोन है, दीदी, सुमन बोली। किसका है? नीलम की भवें उठीं। पता नहीं, कोई बहुत ही बद रूखा शख्स है। नाम नहीं बताता, पूछने पर नाराज होता है, कड़क कर पड़ता है। मैं देखती हूँ। नीलम पलंग के पहलू में पड़े फोन की तरफ बढ़ी। सहमति में सिर हिलाती हुई सुमन वापस ड्राईरूम में लौट आई जहां कि वो वहां के फोन का रिसीवर उसके पहलू में रख आई थी। रिसीवर को वापस क्रेडल पर रखने के लिए उसने उसे उठाया और फिर वापस क्रेडल पर रखने की अपने कान से लगा लिया। हल्लो, उसे नीलम की आवाज सुनाई दी। मैं बोल रहा हूँ। लाइन पर मौजूद शख्स अपेक्षाकृत सभ्य स्वर में बोला। क्यों बोल रहे हो? नीलम झुंझलाई, क्यों खामखा फोन करते हो? मैंने जब पहले ही बोल दिया है कि रकम के इंतजाम में टाइम लगेगा तो क्यों फोन करते हो? जब तक का टाइम दिया है तब तक तो टिक के बैठो। टाइम की मियाद कल शाम को खत्म हो जाएगी, तो कल शाम तक तो पीछा छोड़ो। तू तो खफा हो रही है। कहाँ? मैं तो तुम्हारा फोन सुनकर निहाल हो गई हूँ, उठ के डांस करने लगी हूँ और झूम झूम के गाने लगी हूँ। तू मजाक कर रही है। मैं एकदम संजीदा हूँ। तू मेरी खुश्की उड़ा रही है। मेरी ऐसी मजाल कहाँ। नहीं हो तो खैरियत है। वो एक क्षण ठिठका और फिर उसने जोड़ा, तेरी। नीलम चुप रही। बहरहाल मैंने फोन किसी और वजह से किया था। और किस वजह से किया था? वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन तू कुछ कहने तो दे। तूने तो मुंह खोलते ही मुंह पकड़ लिया मेरा। मैं सुन रही हूँ।
जो कि तेरा मेरे पर एहसान है। अब कह भी चुको। नीलम, मुझे लग रहा है कि कोई तेरी, तेरे घर की निगरानी कर रहा है। क्या? कोई तेरे पर निगाह रखे है? कौन? ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे यकीन है कि ऐसा है और ज़रूर है। तुम्हें वहम हुआ है। भगवान करे ये वहम ही हो, लेकिन जब तक वहम साबित नहीं हो जाता, मैं इसे नजरअंदाज नहीं कर सकता। मैं क्या बोलूं? कौन मेरी निगरानी करेगा? मैं क्या बोलूं? और क्यों करेगा ऐसा? मैं खुद हैरान हूँ। तूने किसी के सामने मुँह तो नहीं फाड़ा? पागल हुए हो। तो फिर? तो फिर कुछ नहीं, सिवाय इसके कि तुम्हारे पाप कांप रहे हैं। बकवास मत कर और मेरी बात सुन। तुम्हारी ही सुन रही हूँ। नीलम, मैं आइंदा तेरे पास तो फटकने का ही नहीं हूँ, फोन भी नहीं करने का हूँ। फोन भी नहीं? हाँ, फोन भी नहीं। सुना है बड़े शहरों में लाइन टेप करके बीच में बात सुनने का भी इंतजाम होता है। तुम पागल हो जो। सुना है तेरे साथ जो लड़की है वो नौकरी ही टेलीफोन एक्सचेंज में करती है। वो मामूली ऑपरेटर है और वो भी ट्रंक एक्सचेंज में। वो किसी आम एक्सचेंज की कोई लोकल कॉल हो सकता है सुन सकती हो। हो सकता है कोई जरिया हो जिसकी तुझे खबर नहीं, मुझे खबर नहीं। वो इस वक्त कहीं किसी एक्सचेंज में नहीं, घर पर है। इस वक्त घर पर है। हमेशा तो नहीं होती। जब एक्सचेंज की नौकरी बजा रही होती है तब तो घर पर नहीं होती। तब तो तुम्हारा सिर फिर गया है। हो सकता है, लेकिन मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता, इसलिए रूबरू मुलाकात बंद, फोन कॉल बंद। तो फिर कैसे बीतेगी? मैं चिट्ठी भेजूंगा। कल शाम से पहले तुझे एक चिट्ठी मिलेगी जिसमें लिखा होगा कि रकम तूने कहाँ पहुंचानी है, कैसे पहुंचानी है, किसके जरिए पहुंचानी है। किसी के जरिए पहुंचानी है?
हाँ। जैसे फिलहाल मैं तेरे पास नहीं फटकना चाहता, वैसे ही मैं नहीं चाहता कि तू भी मेरे पास फटके। क्यों? ताकि अगर वाकई कोई तेरी निगरानी कर रहा हो तो वो तेरे पीछे लगा मेरे तक न पहुंच जाए। तू घर बैठी होगी तो वो भी उधर मॉडल टाउन में ही टिका होगा। उसे उस शख्स के पीछे लगना नहीं सूझेगा जिसे तू अपनी जगह रकम के साथ मेरे पास भेजेगी। हूँ। अब तूने ये जानने की कोशिश करनी है कि कौन तेरे पर निगाह रखे है। कोई होगा तो जानूंगी ना। वो जो कोई भी होगा तेरा भला चाहने वाला ही होगा, यानी कि तेरा वाकिफ होगा। लिहाजा तूने जिद करनी है कि वो अपनी उस हरकत से बाज आए। अव्वल तो ऐसा कोई है नहीं, है भी तो। नीलम, नीलम, जैसे मैं कहता हूँ वैसे कर, इसी में तेरी भलाई है। मेरी क्या भलाई है? हो सकता है कि अब ये किस्सा ही खत्म हो जाए। किस्सा ही खत्म हो जाए। कैसे? हो सकता है ये मेरी आखिरी मांग हो। पिछली बार भी तुमने यही कहा था। तू पीछे की छोड़, आगे की सोच। नीलम खामोश रही। अब बोल, रकम किसके जरिए पहुंचाएगी? मैं सोचूंगी इस बाबत। उस लड़की के बारे में क्या ख्याल है जिसका मैंने अभी जिक्र किया था और जिसका नाम शायद सुमन है? बोला न, मैं सोचूंगी इस बाबत। लेकिन बके जाओ। ठीक है, ठीक है। अब मेरी चिट्ठी का इंतजार करना और जो हिदायत उसमें लिखी हो उन पर अमल करना। अच्छा। संबंध विच्छेद हो गया। सुमन ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया और टेलीफोन से परे हट गई। कुछ क्षण बाद नीलम ने ड्राइंग रूम में कदम रखा। किसका फोन था? सुमन सहज भाव से बोली। किसी का नहीं, नीलम ने अनबने स्वर में उत्तर दिया। किसी का नहीं? मेरा मतलब है कोई खास फोन नहीं था, यूं ही कोई वाकिफकार था। भाई साहब का? क्या कोई कौल साहब का वाकिफकार था? हाँ।
वही शख्स जो कुछ दिन पहले यहाँ खुद भी आया था। वो अपाहिज जो बैसाखियों के सहारे चलता था, जिसकी शक्ल विकराल थी और आंखों में कायामपन था। अरे नहीं, वो नहीं। तो फिर कौन? तू क्यों इतने सवाल पूछ रही है? नीलम झुंझलाकर बोली। कोई खास वजह नहीं। तो फिर खत्म कर ये किस्सा। ठीक है। सुमन खामोश हो गई। वो रकम की बाबत सवाल करना चाहती थी लेकिन कर नहीं सकती थी, क्योंकि तब ये बात उजागर हो जाती कि उसने उस टेलीफोन कॉल को पैरेलल लाइन पर बीच में सुनने की गुस्ताखी की थी। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। शाम पाँच बजे विमल दिल्ली पहुंचा। दिल्ली के लिए सुबह की फ्लाइट वो नहीं पकड़ सका था और वो फ्लाइट भी वो काफी दौड़-धूप के बाद ही पकड़ पाया था। एयरपोर्ट से एक टैक्सी पर सवार होकर वो एम्बेसडर होटल पहुंचा। उसने होटल में कदम रखा, कुछ देर लॉबी में बैठा और फिर बाहर निकल गया। वो करीबी टैक्सी स्टैंड पर पहुंचा। गनीमत थी कि मुबारक अली वहां मौजूद था। दोनों की निगाहें मिली तो विमल वहां से रुख बदलकर बाहर सड़क पर आ गया और लापरवाही से एक ओर चलने लगा। कुछ क्षण बाद मुबारक अली की टैक्सी उसके करीब पहुंची। मुबारक अली ने हौले से हार्न बजाया और टैक्सी रोकी। विमल तत्काल टैक्सी की पिछली सीट पर सवार हो गया। टैक्सी आगे बढ़ चली। कहीं रोक। विमल बोला, ऐसे बातचीत नहीं हो पाएगी। मुबारक अली ने सहमति में सिर हिलाया। सुबह नहीं पहुंचा बाप, फिर वो बोला। बस नहीं ही पहुंच पाया। विमल बोला, कोशिश तो बहुत की थी लेकिन। उसने असहाय भाव से कंधे उचकाए। कुछ ज्यादा ही, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, मसरूफ हो गया है उधर। ऐसा ही है। मुबारक अली ने टैक्सी को लोधी गार्डन के करीब रोका। विमल पीछे से बाहर निकला और आगे उसके पहलू में जा बैठा। उसने खामोशी से अपना पाइप निकालकर सुलगाया और फिर बोला, क्या खबर है? चोखी खबर तो कोई नहीं बाप। मुबारक अली बोला, वैसी है सब जैसा मैं मुंबई जाने से पहले इधर छोड़ के गया था। अलबत्ता तेरे हुक्म के मुताबिक उस लंगड़े की और पड़ताल की है मैंने।
बढ़िया। क्या जाना? वो अपना नाम काशीनाथ बताता है। कश्मीरी गेट वाली चाल में वो इसी नाम से जाना जाता है। वहां उसका जो वो जो तू पोर पोर करके बोला। पोर्शन। वही। वो दो कमरे का पोर्शन है जो उसने माहाना किराए पर हासिल किया है। वो पोर्शन चाल के, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, ग्राउंड के फ्लोर वाले माले पर है। वैसे चाल तीन मालों की है लेकिन वो लंगड़ा है न, इस वास्ते उसको ग्राउंड के फ्लोर वाला पोर्शन ही मांगता होगा। ठीक। ग्राउंड के फ्लोर का बैसीच एक पोर्शन हरिदत्त पंत नाम के एक भीड़ू के कब्जे में है जो कि उसका जोड़ीदार है। जोड़ीदार है? हाँ। उसी ने लंगड़े को वो पोर्शन दिलवाया था और वो ही लंगड़े को एक सफेद रंग की मारुति वैन पर जगह जगह के जाता है। मैं मालूम किया है कि ये पंत करके भीड़ उधर पुराना रहता है, पर लंगड़ा उधर दो महीने से ही है। कहाँ से आया उधर? मुंबई से। मुंबई से? ऐसीच बोलता है। असल में किधर से भी आया हो सकता है। लंगड़ा कैसे हो गया? मालूम नहीं। क्या बैसाखियों का पूरी तरह से मोहताज है? घर से बाहर तो पूरी तरह से मोहताज है, अलबत्ता चाल में कभी एक बैसाखी के सहारे तो कभी बिना बैसाखियों के चलता फिरता देखा गया है। उठता बैठता किन लोगों के साथ है? किसी के साथ नहीं, सिवाय अपने उस जोड़ीदार पंत के। वो क्या बला है? क्या बोला बाप? मेरा मतलब है ये पंत क्या चीज है? क्या करता है? क्या जरिया है उसका रोजी रोटी का? कोई, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, स्ट्रेट जरिया तो नहीं है। कोई पक्का काम धंधा तो वो यकीनन नहीं करता। मेरे को तो वो कोई चोर उचक्का ही मालूम पड़ता है। ऐसा? हाँ। दरअसल वो चाल है ही जराइम पेशा लोगों का अड्डा। मेरे को तो वहां रहते तमाम के तमाम लोग अकेले रहने वाले भी और, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, कुनबे के साथ रहने वाले भी सब चोर मौसेरे भाई ही लगे। हूँ। कुछ क्षण खामोशी रही। विमल बड़ी संजीदगी से पाइप के कश लगाता रहा। और क्या करता है लंगड़ा? फिर वो बोला। क्या बोला बाप? मैंने मुंबई में कहा था कि फोकट में हाथ आए माल को, हराम की कमाई को चमकाए बिना कोई नहीं मानता। मेरा सवाल ये है कि लंगड़ा मानता है या नहीं?
नहीं। मुबारक अली ने खीसे निपोरी वो भी नहीं मानता। क्या करना है? अय्याशी। अय्याशी करता है। किस किस्म की? रंडीबाजी। रंडीबाजी की किस्म की। अच्छा। हाँ। अल्लामारा झोलझाल, खस्ताहाल, काबिल सूरत भीड़ है, लेकिन टॉप की बाई की सोबत करता है। चंद घंटों के बीस हजार तक लेने वाली, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, बुलाने से आने वाली छोकरी के साथ सोता है, कालगर्ल। वही। काल वाली गर्ल। दिल्ली की ऐसी हाई क्लास कालगर्ल से वो वाकिफ है। बाप, रोकड़ा अंटी में हो तो ऐसी वाकफियत बनाने में क्या वांदा है। ये भी ठीक है। ये रोज का चक्कर है उसका? तकरीबन रोज का। वो ही मसरूफ हो या मूड में न हो तो बात दूसरी है, वरना रोकड़े की वजह से कोई परेशानी नहीं। कैसे होगी? क्या पता कितना माल झटक चुका है वो नीलम से। बरोबर बोला, बाप। जाता एक ही कालगर्ल के पास है या नित नई सहेली ढूंढता है। ये तो मालूम नहीं है। मालूम करना सूझा भी नहीं। अब मालूम करना। बरोबर। करेगा। और? फिलहाल तो और कुछ नहीं। डोंगरे की भेजी रकम मिल गई? चौकस मिल गई। नीलम ने रकम के लिए रिमाइंड नहीं कराया? क्या नहीं कराया? याद नहीं दिलाया? अच्छा, वो नहीं, नहीं दिलाया, बाप। मैं आज शाम तक का बोल के रखा। तेरी बेगम इस बाबत कुछ बोलेगी तो कल सुबह बोलेगी। अब मैं आ गया हूँ। तुम रकम आज ही उसे पहुंचा देना। ठीक और हुक्म, बाप? मैं उस लंगड़े की सूरत देखना चाहता हूँ। क्या वांदा है? कश्मीरी गेट चलते हैं। वो निकल नहीं गया होगा अपनी पसंदीदा तफरीह पर। अभी नहीं। वो कालगर्ल को अपने पास बुलाता है या खुद उसके पास जाता है। पाप, उस सड़ेली चाल में कोई, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, फैंसी बाई करम डालेगी? वो भी चंद घंटों का बीस हजार रुपया वसूल करने वाली। यानी कि वो ही जाता है? हाँ। कहा।
कभी किसी बड़े होटल में, कभी किसी, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, प्राइवेट ठिए पर, जैसे कोई कोठी, कोई फ्लैट वगैरह। फिर तो वो हर बार किसी नई लड़की के साथ ही तफरीह करता होगा। वो किसी एक ही कॉलगर्ल का स्टेडी क्लाइंट होता तो ठिया भी एक ही होता। मैं मालूम करेगा, बाप। ठीक है। अब चल। बाप, तू पीछू बैठ। ऐसे ही ठीक है। नहीं, ऐसे ही ठीक। पैसेंजर को टैक्सी में पीछू ही होना मांगता है। अरे, मैं पैसेंजर नहीं हूँ। पब्लिक के लिए पैसेंजर है। उधर कश्मीरी गेट पहुंचेगा तो कोई, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, नोट करेगा। ओ। विमल टैक्सी से निकला और जाकर पिछली सीट पर बैठ गया। तत्काल मुबारक अली ने टैक्सी आगे बढ़ाई। चाल एक बहुत बड़ी तीन मंजिली इमारत निकली। उसके बीच में एक बहुत बड़ा मेहराबदार फाटक था जिसकी सूरत बताती थी कि वो हमेशा खुला रहता था। फाटक से आगे एक हॉल कमरा था जिसमें बैठने के लिए एक बेंच और कुछ कुर्सियां पड़ी थी। हॉल में दाईं ओर एक लंबा काउंटर था जिस पर मैनेजर लिखी एक तख्ती टंगी हुई थी। काउंटर के पीछे कुर्सी पर एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति बैठा कोई फिल्मी पत्रिका पढ़ रहा था। उसके पीछे एक बोर्ड लगा हुआ था जिस पर लिखा था, यहाँ रोजाना हफ्तावारी और माहाना किराए पर कमरे मिलते हैं। फाटक से बाहर सड़क से पार मुबारक अली की टैक्सी मौजूद थी। इधर वो एक ही टेलीफोन है, मुबारक अली धीरे से बोला, जो कि उस रिसाला पढ़ते भीड़ के सामने, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, फट्टे पर पड़ा है। किसी का फोन आए तो उसे इधर ही आकर सुनना पड़ता है। बुलाने कौन जाता है जो काउंटर के पीछे बैठा है? विमल बोला, यही आदमी। नक्को। वो फाटक के पहलू में चाय की दुकान है ना? है। वो उधर से छोकरे को बुलाता है। जिसका फोन आया हो उसको बुलाने जाने का काम चाय वाले का छोकरा करता है। उसे इस काम का एक रुपया मिलता है। छोकरा न हो तो तो वो फोन पर नक्की बोल देता है या संदेशा छोड़ने बोल देता है या बाद में फोन करने को बोलता है।
फोन का जिक्र क्यों? बाजू में एक पब्लिक के लिए टेलीफोन है। मैं उधर से सिक्का डालकर चाल का फोन लगाता है और काशीनाथ मांगता है। काशीनाथ फोन सुनने को आएगा तो तू उसका थोबड़ा देखना। टैक्सी में से ही? नहीं, भीतर जाके बैठ। उधर जाके बैठने पर कोई पाबंदी नहीं है। ओ। विमल टैक्सी से निकला। उसने पाइप बुझाकर जेब में रख लिया और लापरवाही से टहलता हुआ फाटक की ओर बढ़ा। उसने हॉल कमरे में कदम रखा तो मैगजीन पढ़ते व्यक्ति ने उसकी तरफ आंख तक न उठाई। वो एक कुर्सी पर जा बैठा। उसने करीब एक टेबल पर पड़ा अखबार उठाया और उसे अपने सामने तान लिया। वो प्रतीक्षा करने लगा। दो मिनट बाद फोन की घंटी बजी। मैगजीन पढ़ते व्यक्ति ने बिना मैगजीन पर से निगाह हटाए फोन उठाकर कान से लगाया। उसने एक क्षण फोन सुना और फिर रिसीवर को फोन के पहलू में काउंटर पर रख दिया। कालू, वो गला फाड़ कर चिल्लाया। चाय की दुकान में से एक बारह तेरह साल का मैला कुचैला छोकरा निकला और लपक कर हॉल में काउंटर पर पहुंचा। सात नंबर से काशीनाथ को बुला कर ला। छोकरा सहमति में सिर हिलाता दाएं विंग के लंबे गलियारे में दौड़ चला। दो मिनट बाद एक बैसाखी के सहारे चलता कथित काशीनाथ वहां पहुंचा। विमल ने अखबार की ओट से गौर से उसकी सूरत देखी, लेकिन वो ज्यादा देर उसकी सूरत देखता न रह पाया। टेलीफोन की तरफ बढ़ते वक्त लंगड़े की उसकी तरफ पीठ हो गई। विमल बड़े धीरज से प्रतीक्षा करने लगा। आखिर अभी उसने लौट के भी तो जाना था। लंगड़े ने रिसीवर उठाकर कान से लगाया, फिर उसके चेहरे पर वितृष्णा के भाव आए और उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर पटक दिया। क्या हुआ? मैगजीन पढ़ता व्यक्ति सकपकाया सा बोला। लाइन कटी पड़ी है, माईवी। लंगड़ा बोला, डायल टोन आ रही है। विमल के कान खड़े हो गए, वो तन कर बैठ गया। सूरत से पहले उसने उस शख्स को आवाज से पहचाना। लाइन को लंबा होल्ड किया जाए तो अक्सर हो जाता है ऐसा। मैगजीन पढ़ता व्यक्ति बोला, अभी यहीं रुके रहो, काल फिर आएगी।
लंगड़े का सिर सहमति में हिला। वो भुनभुनाता सा काउंटर का सहारा लिए वहां खड़ा रहा। काल फिर न आई। झुंझलाया सा वो वापस लौट पड़ा। तब विमल ने उसकी सूरत भी पहचानी। घनी दाढ़ी मूंछ और कितनी ही और तब्दीलियों के बावजूद पहचानी। दो साल से ऊपर का वक्फा गुजर चुका होने के बावजूद पहचानी। दाता। वो मन ही मन बोला, तेरे रंग न्यारे। लंगड़ा बैसाखी ठकठकाता उसके करीब से गुजर गया। उसने विमल की तरफ आंख तक न उठाई। तभी बाहर हौले से टैक्सी का हार्न बजा। विमल ने सिर उठाकर बाहर झांका तो पाया कि मुबारक अली अपनी टैक्सी की ड्राइविंग सीट पर पहुंच चुका था। विमल अपने स्थान से उठा और लापरवाही से चलता हुआ बाहर की तरफ बढ़ा। वो पूर्ववत टैक्सी में जा सवार हुआ। देखा? मुबारक अली उत्सुक भाव से बोला। हाँ। विमल संजीदगी से बोला, देखा, पहचाना? हाँ। कौन था? मुंबई में तूने ठीक कहा था, मुबारक अली। मुर्दा ही कब्र से उठकर खड़ा हो गया है। ऐसा? हाँ। पन था कौन? यहां से चल। बताता हूं। तत्काल मुबारक अली ने टैक्सी आगे बढ़ाई। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। अपनी टैक्सी पर मुबारक अली मॉडल टाउन पहुंचा। तब तक सूरज कब का डूब चुका था और रात का अंधेरा पूरी तरह से गहरा चुका था। वो अकेला वहां पहुंचा था। टैक्सी से निकलकर उसने कोठी नंबर डी नौ की कालबेल बजाई। जवाब में दरवाजा नीलम ने खोला। आदाब। मुबारक अली अदब से बोला, रकम लाया है। नीलम ने नमस्ते से आदाब का जवाब दिया और संजीदगी से बोली, शुक्रिया। डिक्की में है, लेके आता है। नीलम ने सहमति में सिर हिलाया। मुबारक अली टैक्सी में से साधारण ब्रीफकेस से आकार जरा बड़ा एक ट्रंक निकाल लाया। नीलम उसको रास्ता देने के लिए चौखट से परे हट गई तो मुबारक अली ने भीतर कदम रखा, लेकिन उसने चौखट से आगे बढ़ने का उपक्रम न किया। उसने ट्रंक को फर्श पर रख दिया और लापरवाही से बोला, सुमन बीबी नहीं दिखाई दे रही, सिनेमा देखने गई है। नीलम बोली, और नन्हे मियाँ?
बेडरूम में। पालने में सो रहे हैं। ओ। वह एक क्षण ठिठका और फिर बोला, मैं चलता है। रकम चौकस कर लेना। मैं नीलम व्यग्र भाव से बोली, किस मुँह से तुम्हारा शुक्रिया अदा करूँ? शुक्रिया अदा करने वाली तो कोई बात ही नहीं हुई है, भाभी साहिबा। आपने खादिम को खिदमत का मौका दिया, इसके लिए तो मेरे को आपका शुक्रगुजार होना चाहिए। ये तुम्हारा बड़पन है जो। पर आप मेरे को तमाम सिलसिले की कोई वजह बताती तो मुझे खुशी होती। मैं माफ़ी चाहती हूँ लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। नहीं हो सकता तो नहीं हो सकता। क्या वांदा है, नीलम खामोश रही। ठीक है फिर। खुदा हाफिज। और मुबारक अली जाने के लिए मुड़ा। जरा सुनो। मुबारक अली ठिठका, वापस घूमा, उसने प्रश्नसूचक निगाहों से नीलम की ओर देखा। तुम्हें नीलम बोली, मेरा सलामती की फ़िक्र है। बहुत। मुबारक अली मुस्कराया, क्या नहीं होनी चाहिए? इसीलिए पिछली बार की तरह इस बार भी तुमने यहाँ की निगरानी के लिए अपने आदमी लगाए हुए हैं। तौबा। कैसी बातें कर दी हैं आप? यानी कि ऐसा नहीं है। हरगिज भी नहीं है। तुमने अपना कोई आदमी यहाँ इस कोठी की निगरानी के लिए तैनात नहीं किया हुआ। बिल्कुल नहीं, पर आप ज़रूरत समझती हैं, ऐसी निगरानी की तो मैं कर देता है तैनात। नहीं नहीं, वो बात नहीं। मैं कतई कोई ऐसी ज़रूरत नहीं समझती। कोई वजह ही नहीं है ऐसा कुछ समझने की। तो मुझे मुझे लगता है कि कोई यहाँ की निगरानी कर रहा है। कैसे लगता है? बस लगता है। आपको लगता है या कोई दूसरा ऐसा बोला? दूसरा कौन? कोई भी। मसलन सुमन बीबी। नहीं नहीं, कोई नहीं बोला। तो फिर कैसे लगता है? आपने कुछ देखा? देखा तो नहीं। तो फिर? नीलम खामोश रही। उसने बेचैनी से पहलू बदला और फिर बोली, मैं बात को और तरीके से कहती हूँ। जरूर।
फर्ज करो यहाँ की निगरानी हो रही है। समझ लो कि मुझे सपना आया है या इल्हाम हुआ है कि यहाँ की निगरानी हो रही है। मुझे कोई ऐसा शख्स दिखाई नहीं देता, लेकिन कोई हो सकता है जो कि इन मामलों में बहुत होशियार हो, तजुर्बेकार हो और इसलिए वो खुद को किन्हीं शक की निगाहों से बचा कर रखना जानता हो। मेरा सवाल ये है कि अगर ऐसा कोई शख्स है तो क्या तुम उसकी पड़ताल करवा सकते हो? क्यों नहीं? क्या वांदा है? नीलम के चेहरे पर संतोष के भाव आए। पर ऐसा कोई शख्स हुआ तो क्या करने का है? कुछ नहीं। मैं सिर्फ इस बात की तस्दीक चाहती हूँ। कोई यहाँ की निगरानी कर रहा है तो भी मैं तस्दीक चाहती हूँ, नहीं कर रहा तो भी मैं तस्दीक चाहती हूँ। मैं करके देगा तस्दीक। लेकिन निगरानी करने वाले को इस बात की भनक नहीं लगनी चाहिए। ऐसी होगा। शुक्रिया। खुदा हाफिज। मुबारक अली अपनी टैक्सी पर जा सवार हुआ। टैक्सी वहां से रवाना हो गई। पीछे कोठी का प्रवेशद्वार बंद हो गया। मुबारक अली ने मोड़ के करीब पहुंचकर टैक्सी को एक पेड़ों के झुरमुट के नीचे रोका। उसने एक सिगरेट सुलगा लिया और खामोशी से उसके कश लगाता प्रतीक्षा करने लगा। प्रेत की तरह अली मोहम्मद टैक्सी के करीब पहुंचा और दरवाजा खोलकर उसके पहलू में आ बैठा। वो कोई तेईस चौबीस साल का दुबला पतला नौजवान था। वो और उसका जुड़वा वली मोहम्मद मुबारक अली के सगे भांजे थे। वली कहाँ है? मुबारक अली ने दबे स्वर में पूछा। इधर ही है, अली बोला। कोई काम ठीक से नहीं कर सकता, कोई काम चौकस नहीं कर सकता, न तू न तेरा बिरादर। क्या हुआ मामू? अली बौखला कर बोला। बाई को तुम दोनों की खबर। ये नहीं हो सकता। वो ऐसीच बोली। बरोबर ऐसीच बोली। क्या बोली? बोली उसे लगता था कि कोई उसकी निगरानी पर मामू नहीं हो सकता। नहीं हो सकता तो वो क्यों ऐसा बोली? जरूर कोई ही की होगी। हरगिज भी नहीं मामू, वैसे चाहे सौ जूते मार लो, लेकिन हमें नालायक करार न दो। हमारे पर कोताही का इल्जाम न लगाओ। ये हरगिज हरगिज नहीं हो सकता कि नीलम बीबी को या उस दूसरी मोहतरमा को हमारी खबर लगी हो। तो समझ लो कि किसी और को तुम्हारी खबर लगी और किसे?
और उसे जिसकी वजह से मैंने तुम्हें यहाँ तैनात किया। उस लंगड़े को? अली अविश्वासपूर्ण स्वर में बोला। या उसके जोड़ीदार को? या उन दोनों के हिमायती किसी और शख्स को? बाई को खुद तुम्हारी खबर नहीं लगी तो जरूर कोई और इस बाबत उसे कुछ बोला। ओ, खबरदार हो जाओ, कमबख्त मारो, वरना खाल खिंचवा के भूस भरवा दूंगा। अपनी बहन का भी ख्याल नहीं करूंगा। कोताही तो कसम उठवा लो, कोई नहीं हुई, मामूगली दबे स्वर में बोला, लेकिन अब हम और और ज्यादा, हद से ज्यादा एहतियात बरतेंगे। अल्लाह मारो, मुझे सोहल की निगाहों में रुसवा कराओगे। ऐसा नहीं होगा मामू, ऐसा हुआ तो हम दोनों भाई ताजिंदगी तुम्हें कभी मुंह नहीं दिखाएंगे। मुबारक अली के चेहरे पर संतोष के भाव आए, फिर वो आतन भड़का, अब क्या पीठ ठोक के शाबाशी मिलने के इंतजार में है जो अभी यहीं पसरा बैठा है। अरे दफा हो यहाँ से। बौखलाया सा अली टैक्सी से बाहर निकला। तत्काल मुबारक अली ने टैक्सी आगे बढ़ा दी। Asterisk asterisk asterisk. Vimal Kashmiri gate पहुंचा। उस घड़ी वो एक साधारण सूट पहने था और आंखों पर धूप का चश्मा लगाए था। उसके हाथ में एक उस प्रकार का बैग था जैसा कि दिल्ली शहर में छोटी मोटी सरकारी या गैर सरकारी नौकरियां करने वाले सुबह सवेरे दफ्तर जाते बाबुओं के हाथों में आम देखा जाता था। उस घड़ी वो अरविंद कौल नाम का टिपिकल वाइट कॉलर एम्प्लाई था जिसे देखकर कौन कह सकता था कि वो मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल उर्फ विमल कुमार खन्ना उर्फ गिरीश माथुर उर्फ बनवारी लाल तांगेवाला उर्फ कैलाश मल्होत्रा उर्फ बसंत कुमार मोटर मैकेनिक उर्फ नितिन मेहता उर्फ कालीचरण उर्फ आत्माराम पेस्टनजी नौशरवानजी घड़ीवाला उर्फ राजा गजेंद्र सिंह था। पिछली रात उसने मौर्य शेरटन में गुजारी थी और सारी रात वो लंगड़े की बाबत ही सोचता रहा था। उस लंबी सोच विचार के बाद वो इसी नतीजे पर पहुंचा था कि उसे उस शख्स से कम से कम एक बार रूबरू बात करनी चाहिए थी, कम से कम एक बार उसे ऐसी कोशिश जरूर करनी चाहिए थी कि घी निकालने के लिए उसे उंगलियां टेढ़ी न करनी पड़ती। नतीजतन उस रोज सुबह आठ बजे ही वो कश्मीरी गेट की उस चाल के सामने पहुंचा हुआ था जिसके सात नंबर पोर्शन में लंगड़े की मौजूदा रिहायश थी।
वो निर्विघ्न सात नंबर के सामने पहुँच गया। दरवाजा बंद था। वाहेगुरु सच्चे पातशाह। वो होठों में बुदबुदाया, तू मेरा राखा सबनी थाही। उसने हौले से दरवाजे पर दस्तक दी। खुला है। भीतर से आवाज आई। उसने दरवाजे को धक्का देकर खोला और भीतर कदम रखा। वो एक कुर्सी पर पसरा पड़ा उस रोज का अखबार पढ़ रहा था। उसने अखबार पर से सिर उठाकर विमल की तरफ देखा। नमस्ते उस्ताद जी, विमल मधुर स्वर में बोला। वो सकपकाया। उसने संदिग्ध भाव से विमल की तरफ देखा। दाढ़ी मूछ रख ली, लंगड़ी चाल पकड़ ली। दो साल बाद कब्र में से मुर्दे की तरह उठ के खड़े हो गए। कौन हो तुम? वो डपट कर बोला। शक्ल क्या बदली, अक्ल भी बदल गई। अपना अम्बरसर का खास जोड़ीदार याद न रहा। उसके नेत्र सिकुड़े। मेरी निगाह में थोड़ा नुक्स है। फिर वो बोला, जरा करीब आओ। मुस्कराता हुआ विमल उसके करीब पहुंचा। चश्मा उतारो। विमल ने चश्मा उतार कर कोट की जेब में रख लिया। तत्काल उसके चेहरे के भाव बदले। तुम यानी कि पहचान ही लिया आखिरकार अम्बरसर के सेठ हवेली राम के ड्राइवर रमेश कुमार शर्मा को। वैसे पाप तो विमल को याद करके भी कांपते होंगे। उसके हाथ से अखबार छूटकर नीचे जा गिरा। वो कुछ क्षण बड़े विचलित भाव से विमल को देखता रहा, फिर आखिरकार संभला। मेरा नाम काशीनाथ है। वो अपने स्वर को भरसक संतुलित करता हुआ बोला, तुमने मेरे से मिलना है? नहीं, विमल बोला। तो मैंने मायाराम बाबा नाम के उस दगाबाज यार से मिलाना है जो अमृतसर के भारत बैंक की डकैती में मेरा जोड़ीदार था, जिसने डकैती के बाद डकैती का पैंसठ लाख रुपया सारे खुद हड़प जाने की खातिर कर्मचंद और लाभ सिंह मटर पनीर जैसे अपने वफादार दोस्तों को वैन के चे कुचल कर मार डाला था, जो मुझे भी मार डालना चाहता था, लेकिन मेरी तकदीर अच्छी थी कि कामयाब नहीं हो सका था, जो आखिरी बार मुझे चंडीगढ़ में नीलम के फ्लैट पर उसके पलंग पर सोया पड़ा मिला था।
और जिसकी हड्डियां तोड़कर तूने शहर से बाहर एक खाली मैदान में डाल दिया था, ये लेबल लगाकर कि मैं मायाराम बावा अमृतसर की बैंक डकैती का इश्तिहार मुजरिम था। मैंने खासा के पास लाभ सिंह और करमचंद की वैन के पहियों के नीचे कुचलकर हत्या की थी और जिसको भी मैं पड़ा मिलूं, वो मुझे पुलिस स्टेशन पहुंचा दे। मुझे तुम्हारे पुलिस स्टेशन पहुंचाए जाने की गारंटी थी। कैसे बच गए? तू यहाँ कैसे पहुंच गया? जादू के जोर से तो नहीं पहुंचा। कैसे पहुंचा? नीलम ने तो नहीं बताया हो सकता। एक तो उसे खबर ही नहीं मेरे ठिए ठिकाने की, दूसरे मौजूदा हालात में मजाल नहीं हो सकती उसकी मेरी बाबत तेरे से कोई बात करने की। नहीं हुई उसकी मजाल। उसे तो खबर भी नहीं कि मैं दिल्ली में हूँ। क्यों है दिल्ली में? कैसे पहुंच गया? मेरी मौजूदा सूरत वो तो नहीं जो तुमने अमृतसर में देखी थी। तुमने मुझे कैसे पहचाना? उसके चेहरे पर एक कुटिल मुस्कुराहट आई। तेरा इशारा, वो बोला, अपनी प्लास्टिक सर्जरी की तरफ है? अपने नए चेहरे की तरफ है? ये भी जानते हो? वो अपने स्थान से उठा और बिना बैसाखियों के लेकिन लंगड़ा कर चलता हुआ पिछले कमरे में पहुंचा। जब लौटा तो उसके हाथ में दो तीन इश्तिहार थे। ये, ये तेरे वो इश्तिहार है, वो बोला, जो मुंबई में कंपनी के ऊंचे ओहदेदारों ने वक्त वक्त पर मुंबई के तमाम अंडरवर्ल्ड में बंटवाए थे। ये तेरी सरदार वाली असली सूरत है जो तू इलाहाबाद में जेल से फरार हुआ था तो अखबारों में छपी थी। ये तेरी तब की सूरत है जबकि मुझे अमृतसर में मिला था और जबकि तू इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल के नाम से मशहूर भी हो चुका था। ये तेरी फ्रेंच कट दाढ़ी मूछ वाली सूरत है जबकि तू अपने आप को बड़ौदा का पीएन घड़ीवाला बताता था। और ये तेरे नए चेहरे की कंपनी के आखिरी बिग व्यास शंकर गजरे की जारी की तस्वीर है। हूँ। बहुत तरक्की की सरदार तूने। कहाँ से कहाँ पहुंच गया। खूबियां तो बहुत थी तेरे में, जो कि अफसोस है कि सब की सब मुझे वक्त रहते दिखाई न दी, वरना मैं लाभ सिंह और करमचंद से पहले तुझे मारता, क्या मुश्किल काम था। वैन बगल में तो बैठा हुआ तू ऊपर से तब तक मेरे इरादों से वाकिफ भी नहीं था या तुझे अपना दुश्मन बनाने था।
दुश्मन की जगह दोस्त बना के रखता। फिर माल में हिस्सा बांटना पड़ जाता। पड़ ही जाता तो अच्छा होता। फिर कम से कम तू मेरे हाथ पाव तो न तोड़ता। फिर कम से कम आधा हिस्सा तो पल्ले पड़ता। कहाँ गया सारा माल? वो तो तुम्हारे कब्जे में था। पता नहीं कहाँ गया। वो एक लंबी कहानी है। बहरहाल मेरे हाथ न लगा। मेरे पीछे कब से पड़े हो? जब से बैसाखियों के सहारे चलने फिरने के काबिल हुआ हूँ। समझ ले कि कोई दस महीनों से। पिछले दस महीनों में अपनी इन्हीं कमजोर, लाचार टांगों के सहारे भटक कर बड़ी मेहनत से, बड़ी लगन से मैंने अमृतसर वाली वारदात से लेकर आज तक की तेरी केस हिस्ट्री ट्रेस की है। बड़े सब्र से तिनका तिनका जोड़कर मैंने जाना कि कैसे एक मामूली फरार अपराधी इतनी बड़ी ताकत बन गया कि अंडरवर्ल्ड में उसके नाम का डंका बजने लगा। सोहल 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 होने लगा। नीलम तक कैसे पहुंच गए? वैसे ही जैसे डोर को थामे थामे पतंग तक पहुंच जाता है। कैसे पहुंच गए? तू कैसे पहुंच गया था? कभी तू भी तो मेरी टो में लगा नीलम तक पहुंचा था। जबकि तू उसे जानता तक नहीं था, उसके वजूद से भी वाकिफ नहीं था। जो काम तू कर सकता था वो क्या कोई दूसरा नहीं कर सकता था? एक तू ही सूरमा नहीं है इस दुनिया में। मेरे पीछे पड़ने की वजह? सरदार, ऐसा भोला बन के न दिखा। तुझे सब मालूम है। न मालूम होता तो तू दिल्ली में न होता। तू मेरे सामने मौजूद न होता। हूँ। मेरी औरत छीन के ले गया। मेरे को उम्र भर के लिए अपाहिज बना गया और पूछता है कि मैं क्यों पीछे पड़ा हूँ। बदला लेना चाहते हो? वो खामोश रहा। उस्ताद जी, तुम्हारे साथ जो बीती वो खुद तुम्हारी करतूतों की वजह से बीती। तुम्हारे लालच ने तुम्हें दगाबाज न बना दिया होता तो तुम्हारी बुरी गत न बनी होती। मैंने बुरा किया, गलत किया, उसकी सजा भी तो पाई। कम पाई। चंडीगढ़ में नीलम ने मेरे हाथ न बांध दिए होते तो आज तुम्हें जहन्नुम रसीद हुए दो साल हो चुके होते। वो बीती बातें हैं जो वक्त के साथ गई। क्यों वक्त के साथ गई? मैं अपना अधूरा काम आज पूरा कर सकता हूँ। अब नहीं कर सकता। किस गलतफहमी से मुब्तला हो उस्ताद जी? मैं तुम्हें मच्छर की तरह मसल सकता हूँ।
कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन तू ऐसा करेगा नहीं। करेगा तो पछताएगा। हाँ। ऐसा क्या हो जाएगा? हो जाएगा कुछ। क्या? ताजिंदगी नीलम की सूरत नहीं देख पाएगा। क्या? ताजिंदगी उसके करीब नहीं फटक पाएगा। क्या बकते हो? एक विधवा औरत के पीछे पड़ेगा तो इतने जूते खाएगा कि यूँ ही तेरे प्राण निकल जाएँगे। विधवा औरत? कौन विधवा औरत? नीलम, जो कि मेरी ब्याहता बीवी है। तेरी, विमल भौचक्का सा बोला, तेरी ब्याहता बीवी है? हाँ। कमीने, विमल ने उसे गिरहबान से पकड़कर ज़ोर से झिंझोड़ा, वो मेरी बीवी है। माता भगवती के दरबार में मैंने विधिवत उससे शादी की है। वो मेरे बच्चे की माँ है। तेरा बेटा हरामी है, नाजायज औलाद है। तेरी शादी गैरकानूनी है। नीलम को तेरे से शादी करके का कोई अख्तियार नहीं था। एक पति के होते कोई हिंदुस्तानी और दूसरा पति नहीं कर सकती। जुबान खींच लूँगा, कमीने। जुबान क्या, प्राण भी खींच सकता है। तूने मुझे मारा तो भी नीलम तेरी बीवी नहीं, मेरी विधवा कहलाएगी। मेरी मौत भी इस हकीकत को नहीं झुठला सकेगी कि मैं नीलम का पति हूँ। तू बकता है। गिरहबान छोड़। तू झूठ बोलता है। ठीक है, मैं बकता हूँ, झूठ बोलता हूँ, लेकिन नीलम तो तेरे से झूठ नहीं बोलेगी। तू यहाँ से जा और जाके नीलम से सवाल कर। अगर वो इस बात से मुकर जाए कि वो मायाराम की ब्याहता बीवी है, तो आके मेरे मुँह पर थूक देना। विमल के मुँह से बोल न फूटा। यूँ जबानी जमा खर्च से कुछ नहीं होता। फिर वो बोला, जुबानी जमा खर्च किस लिए? मेरे पास सबूत है। सबूत है? किस बात का सबूत है? अपनी और नीलम की शादी का सबूत है, और किस बात का सबूत है? दिखा सकता है? हाँ। अभी? हाँ। दिखा। कैसे दिखाऊं? तू गिरहबान छोड़ तब ना।
विमल ने अपने हाथ वापस खींच लिए। अपनी कमजोर टांगों पर फुदकता सा मायाराम पिछले कमरे में गया और उल्टे पांव वापस लौटा। ये तस्वीर देख। उसने पाँच गुणा सात इंच की एक रंगीन तस्वीर जबरन विमल को थमाई और अपना कलेजा खा। बड़े आंदोलित भाव से विमल ने तस्वीर पर निगाह डाली। तस्वीर इतनी पुरानी थी कि नीलम उसमें साफ साफ एक नाबालिग बच्ची लग रही थी, जबकि मायाराम तब साफ चालीस के पेटे में मालूम हो रहा था। तस्वीर में दोनों एक दूसरे को वरमाला की तरह हार पहना रहे थे। तस्वीर की पृष्ठभूमि में कोई प्राचीन शिवालय दिखाई दे रहा था। विमल ने तस्वीर पर से सिर उठाया तो मायाराम ने उसी साइज की एक और तस्वीर उसकी तरफ बढ़ाई। अब इसे देख, वो क्रूर स्वर में बोला। विमल ने देखा उस तस्वीर में नीलम मायाराम के साथ अग्नि के गिर्द फेरे ले रही थी। उसका दिल जोर से लर्जा, उसका कलेजा मुंह को आने लगा। अभी ये भी देख। मायाराम ने जो तस्वीर तब उसकी तरफ बढ़ाई, उसमें हार पहने नीलम और मायाराम अगल बगल खड़े थे और कैमरे की तरफ देखकर मुस्करा रहे थे। आया मजा, मायाराम व्यंगपूर्ण स्वर में बोला। दाता, तेरी कुदरत तू है जान ही और न दूजा जाने। उसने कातर भाव से मायाराम की तरफ देखा और फिर तस्वीरें वापस उसकी तरफ बढ़ाई। साथ ले जा। मायाराम यूं बोला जैसे उसकी खिल्ली उड़ा रहा हो, तसल्ली से देखना, मेरे पास और है। यही, विमल बोला। हाँ, यही, लेकिन उसको कब्जाने का कोई फायदा नहीं होगा। नेगेटिव कहीं और है जहां कि तू सात जन्म नहीं पहुंच सकता। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। बना ले, कौन सा कामयाब हो जाएगा। ये शादी की तस्वीरें हैं। तुझे क्या दिखाई देता है? जरूर कोई धोखा है। क्या धोखा है? लड़की नीलम नहीं है या मैं मैं नहीं हूं। एक नाबालिग लड़की से शादी करना पहाड़ में कोई गुनाह नहीं। वहां शादियां ऐसे ही होती है और उन पर धर्म और समाज की पक्की मोहर होती है। शादी का कोई गवाह।
वो पंडित है न जिसने ये शादी कराई थी। ये मायाराम ने उसे एक कागज थमाया। उस पंडित के अपने हस्तलेख में जारी किए गए उस शादी के सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी है, जिस पर शादी की तारीख, लगन मुहूर्त वगैरह सब दर्ज है। इसे भी यादगार के तौर पर पास रख ले क्योंकि इसकी ओरिजिनल नेगेटिवों के साथ ही महफूज है। तो ये जोर है तेरा नीलम पर? जोरों पर जोर नहीं आजमाया जाता, कमलिया, हक जताया जाता है। अमृतसर में तेरी करतूत के बाद तेरी तलाश में मैं जालंधर गया था और लाभ सिंह की बीवी से मिला था। वो तुझे बाखूबी जानती थी। वो नीलम को भी जानती थी। क्या बड़ी बात है? आखिर लाभ सिंह मेरा जिगरी था। जिगरी था तो ऐसी बुरी मौत मारा। गैर होता तो पता नहीं क्या करता। मतलब की बात कर। लाभ सिंह की बीवी कहती थी कि तब से कोई तीन साल पहले तू नीलम को कहीं से भगा कर लाया था और उससे तेरा यही रिश्ता था। तू उसे ब्याह कर लाया होता तो लाभ सिंह की बीवी को इस बात की खबर होती। फिर वो ये हरगिज न कहती कि तू उसे भगा कर लाया था। क्या कहना चाहता है? यही कि ये शादी वाली बात तूने अब गढ़ ली है। यानी कि ये तस्वीरें फर्जी हैं? ये सर्टिफिकेट झूठा है। हाँ। तेरे कहने से क्या होता है? जब तक तस्दीक करने के लिए नीलम मौजूद है, तब तक तू हकीकत को नहीं झुठला सकता। तू क्या कोई भी हकीकत को नहीं झुठला सकता। तेरे जैसा फरेबी आदमी झूठ को सच और सफेद को स्याह करके दिखा सकता है। मायाराम उपेक्षापूर्ण भाव से हंसा। जालंधर से मैं सीधा चंडीगढ़ पहुंचा था जहां कि मैं पहली बार नीलम से मिला था। बकौल उसके, तब उसने महीनों से तेरी सूरत नहीं देखी थी। तो क्या हुआ? रिजक कमाने के लिए मर्द मानसियों से दूर हो ही जाते हैं। उसने अपनी जुबानी कबूल किया था कि तू उसे भगा कर लाया था। हीरोइन बनवा देने का झांसा देकर भगा कर लाया था। कहती थी कि तेरा उससे मन भर गया था इसलिए तूने उसे छोड़ दिया था। मैं तुझे उसके घर पर उसके बेडरूम में उसके पलंग पर सोया पड़ा मिला था। क्या भूल गया? अगर ये बात सही होती तो क्या वो मुझे अपने करीब भी फटकने देती?
तेरी दगाबाजी की वजह से उसे पेट भरने के लिए कालगर्ल का धंधा अख्तियार करना पड़ा था। वो तेरे से इस हद तक खफा थी कि कहती थी कि अगर तू लौट आता तो वो तेरी आंखें निकाल लेती। तो निकाली क्यों नहीं? आया तो था मैं लौट के। मेरी वजह से। मैंने उससे दरख्वास्त की थी कि अगर राम लौट आए तो वो चुपचाप मुझे खबर कर दे। मेरी वजह से उसने तुझे अपने घर में शरण दी थी, वरना वो तुझे अपने करीब भी न फटकने देती। कैसे न फटकने देती? दो हाथ जमाता, सीधा हो जाती। आखिर मैं उसका मर्द हूँ। था? उसने ऐसा कुछ नहीं कहा था। कभी कुछ नहीं कहा। कैसे कहती? वो कबूल करती कि वो पहले से शादीशुदा की थी तो क्या तू उसे अपनाता? हाँ, अपनाता। जब मुझे एक कालगर्ल को अपनाने से गुरेज नहीं था तो एक छोड़ी हुई औरत को अपनाने से गुरेज भला क्यों होता? मर्द के औरत से एक साल दूर रहने से औरत छोड़ी हुई नहीं हो जाती। लेकिन सुन मेरे वीर, सुन। अभी तूने कहा था कि चंडीगढ़ में नीलम ने तेरे हाथ न बांध दिए होते तो आज मुझे मर खप गए हुए दो साल हो चुके होते। क्यों उसने मेरी जानबख्शी कराई तेरे से? क्या मीठा था उसे मेरा? अगर मैं उसे भगा कर लाया था, मैंने उसे खराब किया था और फिर दुनिया भर के धक्के खाने के लिए मंझधार में छोड़ दिया था तो क्या फर्क पड़ता था उसे इस बात से कि तू मुझे जान से मारता था, जिंदा छोड़ता था? क्या फर्क पड़ता था? वही फर्क पड़ता था जिसे तू समझना नहीं चाहता। वो पहाड़ की अनपढ़ औरत है जिसकी निगाह में पति कैसा भी हो उसका दर्जा परमेश्वर का होता है। वो अपनी जानकारी में अपने पति परमेश्वर को मौत के मुंह में जाने देती तो वो ती थी कि वो घोर नरक की भागी बनती। इसीलिए उसने तेरे हाथ बांधे ताकि उसका पति परमेश्वर, यानी कि तू जिस हाल में भी रहता, सलामत रहा। बट ऑफ कोर्स, वो बड़ी शान से बोला, सिर्फ तेरे कह देने से वो तेरी बीवी हो जाएगी? सिर्फ मेरे कह देने से क्यों? वो भी तो बैठी है यही बात कहने वाली। वो मुकर के दिखाए न। बीवी को ब्लैकमेल करता है। ओहो, तू तो सब जाने समझे बैठा है, ब्लैकमेल करता है। कैसी ब्लैकमेल? जैसी तू कर रहा है। गुरमुखो, कोई औरत अपने मर्द की कोई माली इमदाद करे तो ये ब्लैकमेल क्यों कर हो गई? माली इमदाद? और क्या? तू तू चाहता क्या है?
तेरे से क्या चाहना है मैंने? मैं जो चाहता हूँ, अपनी बीवी से चाहता हूँ। अगर उसके पास चार पैसे हैं तो वो अपने खाविंद को देने में उसे भला क्या एतराज होगा? चार के चार दे देने में भी क्या एतराज होगा? तेरा मिशन तो फिर पैसा हथियाना ही हुआ ना? नहीं नहीं हुआ। तो मेरा मिशन बदला लेना भी है, किससे? ये भी कोई पूछने की बात है। किससे? नीलम से, जिसने मेरे साथ दगाबाजी की। तेरे से, जिसने मुझे उम्र भर के लिए अपाहिज बना दिया। क्या बदला लेगा? वही जो ले रहा हूँ और लेना रहूँगा। नीलम की जान सूली पर टंगी है न, तू भी तड़प रहा है न। समझ ले मेरे कलेजे को ठंडक पड़ रही है। ऐसा कोई तरीका नहीं जिसने तू नीलम का पीछा छोड़ तू सके, मेरा पीछा छोड़ सके। एक तरीका है। क्या? जैसे दो साल पहले चंडीगढ़ में तूने मेरी हड्डियां तोड़ी, वैसे मुझे भी अपनी हड्डियां तोड़ने का मौका दे। मुझे भी मौका दे कि मैं तेरी हड्डियां तोड़कर तेरे छिन्न भिन्न शरीर को किसी गटर में, किसी कूड़े के ढेर पर, किसी वीरान सुनसान जगह पर फेंक सकूं और उस पर ये तहरीर नत्थी कर सकूं कि लोगों, ये है सरदार सिंह सुरेंद्र सिंह सोहल जो कि इश्तिहारी मुजरिम है। ये है महाबली विमल जिसकी गिरफ्तारी पर तीन लाख रुपए का इनाम है। ये है कंपनी का सर्वनाश करने वाला सूरमा सात राज्यों की पुलिस को जिसकी तलाश है। ये है रंडी का यार। ठहर जा साले। दांत किटकिटाते हुए विमल ने उसकी गर्दन दबोच ली। मायाराम ने कोई विरोध न किया। उल्टे उसने अपने हाथ पांव ढीले छोड़ दिए। नतीजतन विमल की पकड़ अपने आप ही उसकी गर्दन से ढीली पड़ गई। तू तुझे नहीं मार सकता। मायाराम मुस्कराता हुआ बोला, कितना बड़ा गैंगस्टर बन गया है तू। सुना है तमाम अंडरवर्ल्ड तेरे नाम से थर-थर कांपता है। बड़े से बड़ा दादा तेरे ख्याल से पनाह मांगता फिरता है। लेकिन तू मुझे नहीं मार सकता। तू मुझे मारेगा तो नीलम हमेशा के लिए तेरे हाथ से निकल जाएगी। क्या? मैं मर गया तो मेरे गांव से पचास आदमी आएंगे, सौ आदमी आएंगे और मायाराम की विधवा को अपने साथ ले जाएंगे, क्योंकि ऐसा ही मेरे गांव का, मेरी बिरादरी का दस्तूर है। नतीजतन फिर तुझे नीलम की कभी सूरत भी देखना नसीब नहीं होगा। वो चली जाएगी?
घसीट के ले जाई जाएगी। कोई रोकने वाला नहीं होगा। गांव में सिर मूंद कर सफेद कफन पहना कर रखा जाएगा मायाराम की विधवा को। बच्चे का क्या होगा? विमल के मुंह से अपने आप ही निकल गया। जो होगा बुरा होगा। विमल खामोश रहा। मुंबई के अंडरवर्ल्ड में लोग तुझे पीर पैगंबरों जैसी सलाहियत वाला आदमी बताते थे, काल पर फतह पाया हुआ आदमी बताते थे, चलता फिरता प्रेत बताते थे, वन मैन आर्मी आर्मी बताते थे, क्योंकि तू खालसा है जो कि अकेला ही सवा लाख होता है। मेरी दिली ख्वाहिश है कि तुझे इतने ऊंचे आसन पर बैठा कर तेरी आरती उतारने वाले लोग तेरी इस वक्त की सूरत देखें, लेकिन अफसोस कि ऐसा हो नहीं सकता। मैं उतना बड़ा गैंगस्टर नहीं हूँ जितना बड़ा होने की किसी ने तुम्हारे सामने मेरी हवा बनाई है। होता तो मेरे सामने तुम थर थर कांप रहे होते। अब तो मुझे भी यही लगता है। कितना खौफ था मुझे तेरा कि अगर तुझे मेरे मौजूदा शगल की खबर लग गई तो तू मुझे कच्चा चबा जाएगा। अब कैसा भीगी बिल्ली बना मेरे सामने खड़ा है। मायाराम ने एक तिरस्कारपूर्ण निगाह उस पर डाली। कितना गुमान है तुझे अपने इन दो हाथों पर। कैसे गोली की तरह लपकते हैं दूसरे की गर्दन दबोचने के लिए। लेकिन तेरे ते दो हाथ, मेरे हजार हाथ हैं, मुझे तो नहीं दिखाई देते। ये तुम्हारी बदकिस्मती है। सब किताबी बातें हैं, ख्याली बातें हैं। तेरे दो हाथों की ताकत तो देख ली न मैंने, हजार की भी देख लूंगा। शायद न देख पाऊं, देख लूंगा। जिस प्रभु अपना कृपा करे सो सेवक कहू किसते डरे। लफ्फाजी छोड़ और मेरी बात सुन। क्या सुनूं? जैसे चुपचाप दिल्ली पहुंचा है वैसे ही वापस लौट जा, वरना तेरी दिल्ली में मौजूदगी का भी नीलम को सजा मिलेगी। ओह नो। अब और सुन, और भी बोलो। तेरी तरह मैं भी इश्तिहारी मुजरिम हूँ। तुझे कभी सजा नहीं हुई, लेकिन मैं पांच बार जेल की हवा खा चुका हूँ। मैं इस हकीकत से भी बेखबर नहीं कि पंजाब पुलिस को मालूम है कि भारत बैंक की डकैती का सरगना मैं था और लाभ सिंह और कर्मचंद का कत्ल मैंने किया था। डबल मर्डर और डकैती का अपराधी मैं अगर पकड़ा गया तो यकीनन फांसी के फंदे पर झूलूंगा।
दो साल से पुलिस को मेरी भनक नहीं लगी, अब जब मामला ठंडा पड़ चुका है तो भनक लगने की उम्मीद भी नहीं। लेकिन बकिस्मती से तू जान गया है कि ये लंगड़ा अपाहिज काशीनाथ असल में मायाराम बाबा है। क्या कहना चाहते हो? समझ। मेरी जान तेरे हाथों गई या कानून के हाथों गई, नीलम हर हाल में मेरी विधवा ही कहलाएगी। कहने का मतलब ये है कि मेरी गिरफ्तारी से तुझे कुछ हासिल नहीं होने वाला। उस्ताद जी, उस मामले में हम दोनों एक ही किश्ती के सवार हैं। अगर मैं तुम्हें गिरफ्तार करा सकता हूँ तो तुम भी तो मुझे गिरफ्तार करा सकते हो। तुझे गिरफ्तार कराने से मेरा कोई मतलब हल नहीं होने वाला। मेरी गिरफ्तारी पर तीन लाख रुपए का इनाम है। ऐसा कोई इनाम तुम्हारी गिरफ्तारी पर नहीं है। तुझे क्या पता नहीं है? होगा तो कोई छोटा मोटा इनाम ही होगा जो किस गिनती में होगा। बहुत ऊंचा उड़ रहा है। बाज ऊंचा ही उड़ता है। अब तुम कहो कि बाज और बटेर की एक ही औकात होती है, तो इसे मैं तुम्हारी कम अकली ही मानूंगा। बटेर कौन? अच्छा, ये मैं बताऊं? बात ये हो रही थी कि तुझे गिरफ्तार कराने से मेरा कोई मतलब हल नहीं होने वाला। जिसके जवाब में मैंने कहा था कि मेरी गिरफ्तारी पर तीन लाख। तीन लाख चिड़िया का चुग्गा है। मैं चिड़िया के चुग्गे का तलबगार नहीं। रुपए पैसे के मामले में मुझे दाएं बाएं हाथ पसारने की जरूरत नहीं, क्योंकि मेरी तो बीवी ही बहुत दौलतमंद है। उसने कुटिल भाव से विमल की तरफ देखा नहीं। विमल खून का घूंट पी के रह गया। अब कोई जवाब तो दे। पुलिस को तुम्हारी खबर करने का मेरा कोई इरादा नहीं। मैं नीलम को उसके भाग्य के हवाले छोड़कर वापस जा रहा हूँ। यानी कि पीठ दिखा रहा है। तुम्हारी सलाह पर अमल कर रहा हूँ। शाम तक मैं दिल्ली से चला जाऊंगा। कैसा गुरु का खालसा है तू, मायाराम तिरस्कारपूर्ण स्वर में बोला, जो मैदान छोड़ के भाग रहा है। कहाँ गई तेरे गुरुओं की सीख की भले ही पुर्जा पुर्जा कट मरे, भले ही सिर की खोपड़ी उतरे, भले ही जिस्म चरखी चढ़े या आरों से चिरे, कभी न छोड़े खेत सूरा सोही। मैं सूरा नहीं, विमल होठों में बुदबुदाया, मैं मामूली इंसान हूँ।
अभी तो हजार हाथ की धौंस दे रहा था। खुद को बाज और और मुझे बटेर बता रहा था। शाम तक मैं चला जाऊंगा। वधिया। Asterisk asterisk asterisk. Kashmiri gate से एक रिक्शा पर सवार होकर विमल तिराहा बैरम खान पहुंचा। थी कि मुबारक अली तब तक अभी घर था, टैक्सी लेकर निकल नहीं गया हुआ था। मुबारक अली उसे एक करीबी टी स्टॉल पर ले आया जो कि उस घड़ी खाली पड़ा था। कोई खास बात है, बाप? मुबारक अली उत्सुक भाव से बोला। खास ही बात है। विमल बड़ी संजीदगी से बोला, मियाँ, अपना कोई पढ़ा लिखा समझदार आदमी प्लेन से फौरन कुल्लू जाने के लिए तैयार कर। कुल्लू के करीब ही एक गांव है जिसके एक पुजारी को उसने वहां तलाश करना है। ये कागज पकड़ उसने पुजारी के सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी उसे थमाई। इस पर गांव का नाम और पुजारी का नाम पता दर्ज है। ये एक शादी का सर्टिफिकेट है। तेरे आदमी ने उस पुजारी को ढूंढकर उससे ये पूछना है कि क्या वाकई उससे ये सर्टिफिकेट जारी किया था। किया था तो क्यों किया था? क्यों किया था? मुबारक अली उलझनपूर्ण भाव में बोला। हाँ, गांवों में शादियां कराने वाले पुजारी मैंने तो कभी सुना नहीं कि ऐसे सर्टिफिकेट जारी करते हैं। करते हैं तो इस बात की तस्दीक करनी है कि ये सर्टिफिकेट जेन्युइन है। क्या है? असली है। ओ, असली है। यानी कि तुझे इसके नकली होने का अंदेशा है? हाँ। और और पुजारी से ये भी पूछना है कि क्या ऐसे सर्टिफिकेट शादी कराने के बाद वो आम जारी करता है करता है तो क्या उसकी कोई कॉपी रखता है या किसी रजिस्टर वगैरह में उसकी कोई एंट्री करके रखता है। ये शादी कोई पाँच या छह साल पहले हुई थी। ये भी पता करना है कि क्या पुजारी को उस शादी की याद है। याद है तो क्या वो शादी लड़की की रजामंदगी से हुई थी? कन्यादान किसने किया था? शादी का कोई और गवाह था या नहीं, वगैरह। समझ गया न सब कुछ? बरोबर समझ गया, बाप। अपना हाशमी सब फिट कर लेगा। हाशमी? वो लड़का जो पिपलोनिया की मौत से पहले उसकी निगरानी पर तैनात था। वो खूबसूरत, संजीदा सूरत, बहुत जहीन लगने वाला, चश्मे वाला नौजवान।
वही। मैं उसे अभी रवाना करता हूँ। लेकिन वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में माजरा क्या है, बाप? बताने का अभी वक्त नहीं। मैंने बहुत जगह जाना है, बहुत कुछ करना है। अकेले? फिलहाल हाँ। मैं बाद में तेरे से मिलूंगा। अभी जाने दे। मुबारक अली ने सहमति में सिर हिलाया। विमल जनपद पहुंचा। वहां किदवई भवन में एमटीएनएल का वो ट्रंक एक्सचेंज था जिसमें सुमन ऑपरेटर की ड्यूटी करती थी। सुमन वर्मा से मिलना है। रिसेप्शन पर पहुंचकर वो वहां ड्यूटी पर तैनात क्लर्क से बोला। कौन सुमन वर्मा? क्लर्क आतन रूखे स्वर में बोला। जो यहाँ ट्रक ऑपरेटर है। इस वक्त ड्यूटी पर होगी? मुझे नहीं मालूम। तो फिर क्यों यहाँ? विमल ने उसे घूर कर देखा। क्लर्क उससे निगाह मिलाने की तान ला सका। तत्काल वो एक रजिस्टर के पन्ने पलटने लगा। वो ड्यूटी पर है। फिर वो रजिस्टर बंद करता हुआ बोला, गुड, उधर बैठ जाइए। बुलाते हैं। बुलाते हैं। भीतर जाना मना है। वो ही इधर आकर आपसे मिलेगी। ओ। बैठने की जगह विमल परे जाकर खड़ा हो गया और प्रतीक्षा करने लगा। दाता जीव जन सभी शरण तुम्हारी, सरब चिंत तुध पासे। सुमन वहां पहुंची। उसने प्रश्नसूचक नेत्रों से रिसेप्शन क्लर्क की तरफ देखा तो क्लर्क ने विमल की तरफ संकेत कर दिया। सुमन ने संकेत का अनुसरण किया तो तत्काल उसके नेत्र फैले। वो लपक कर विमल के करीब पहुंची। भाई साहब, उसके मुंह से निकला आप। नमस्ते, विमल मुस्कराता हुआ बोला, कैसी है? ठीक। लेकिन आप यहां एकाएक? हाँ। घर होकर आए? नहीं। यानी कि अभी दीदी से नहीं मिले? नहीं। कमाल है। सुमन, इस वक्त मुझे तेरे से और सिर्फ तेरे से काम है। सुमन हकबकाई, उसके चेहरे पर असमंजस के भाव आए। क्या काम है? फिर वो सस्पेंस भरे स्वर में बोली। कुछ कहना है, कुछ सुनना है, कुछ बताना है, कुछ पूछना है। मसलन। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। पैदल चलता विमल कस्तूरबा गांधी मार्ग पहुंचा।
वहां की एक अट्ठारह मंजिली इमारत की पांचवी मंजिल पर गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन नामक एक्सपोर्ट हाउस का ऑफिस था। तुकाराम की चिट्ठी के जवाब में मुंबई रवाना होने तक जहां की वह अकाउंट्स ऑफिसर की नौकरी करता और जहां की वह अरविंद कौल नामक कश्मीरी विस्थापित के तौर पर जाना जाता था। उसने ऑफिस में कदम रखा तो रिसेप्शनिस्ट ने उसका अभिवादन किया। रिसेप्शन हॉल में ही गैलेक्सी का मैनेजर चांदवानी और चीफ डिजाइनर आपटे मौजूद थे जो कि हंस हंस कर एक दूसरे से बतिया रहे थे। Good morning mister Chandwani. Vimal उनके करीब पहुंचकर बोला, गुड मॉर्निंग मिस्टर आपटे। दोनों खामोश हुए, दोनों की निगाह विमल की ओर उठी। कौल। चांदवानी के मुंह से निकला, कहाँ थे भाई अब तक? आपटे बोला। दोनों ने बड़ी गर्मजोशी से विमल से हाथ मिलाया। कहाँ थे? आपटे ने फिर पूछा। घर गृहस्थी की जहमतों से जूझ रहा था आपटे साहब। विमल बोला। तुम्हारी बीवी बीमार थी ना? बच्चा होने वाला था उसको। वो तो हो भी चुका। चांदवानी बोला, बिग बॉस ने खुद बताया था। अब कैसे हैं जच्चा बच्चा? आपटे बोला। ठीक। विमल बोला। एकदम स्वस्थ। जी हाँ। पॉन्ट। तो रुतबा बुलंद हो गया तुम्हारा, बाप बन गए। जी हाँ, ऊपर वाले की दुआ से। अब फिर चुपचाप न खिसक जाना, कम से कम मुंह मीठा करा के जाना। कड़ुवा? चांदवानी बोला। जरूर, आज ही। विमल एक क्षण ठिठका और फिर बोला, बिग बॉस आ गए? हाँ। चांदवानी बोला, अपने ऑफिस में है, मैं जरा मिलके आता हूँ। दोनों ने सहमति से सिर हिलाया। विमल गैलेक्सी के मालिक शिव शंकर शुक्ला के ऑफिस की ओर बढ़ा। उसने हौले से बिग बॉस के ऑफिस का दरवाजा खोला और अदब से बोला, may I come in sir. Shukla ने सिर उठाया। विमल पर निगाह पड़ते ही उसके चेहरे पर हैरानी के भाव आए। कौन? उसके मुंह से निकला। Good morning sir. Good morning, आओ। विमल उसकी टेबल के करीब पहुंचा। बैठो। Thank you sir. Vimal उसके सामने एक कुर्सी पर बैठ गया। शुक्ला कुछ क्षण अपलक से देखता रहा और फिर बोला, उम्मीद नहीं थी कभी लौट कर आओगे। क्यों सर? विमल मुस्कराता हुआ बोला, मैं क्या अब गैलेक्सी का मुलाजिम नहीं रहा?
वो तो तुम हो लेकिन अब मैं क्या कहूँ? जो जी में आए कहिए, सर। तकल्लुफ कैसा? मुलाजा कैसा? कुछ दिन हुए शुक्ला धीमे स्वर में बोला, मेरे पास मुंबई से भौमिक नाम के किसी आदमी का फोन आया था जिसने पूछा था कि क्या मेरे पास अरविंद कौल नाम का कोई अकाउंटेंट मुलाजिम था। मैंने जवाब हाँ में दिया था। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आपके उस जवाब ने मेरी जान बचाई थी। कैसे? वह एक लंबी कहानी है। बहरहाल हकीकतन तो ऐसा नहीं था। अब कहाँ हो गैलेक्सी के मुलाजिम? तब भी कहाँ थे जब मैंने उस शख्स को हाँ में जवाब दिया था। सर, मैं उसी बाबत आपसे बात करने आया था। क्या बात? मैं चाहता हूँ कि आपके ज़ेरे साया मेरी मुलाजमत बरकरार रहे, चाहे ऑफिस में तुम्हारे कभी कदम न पड़े। जी हाँ। उस अप्रत्याशित जवाब पर शुक्ला सकपकाया और फिर बोला, ऐसा क्यों कर होगा? आप चाहेंगे तो होगा, नहीं चाहेंगे तो नहीं होगा। मैं क्यों चाहूंगा? विमल ने जवाब न दिया। कुछ क्षण खामोशी रही। ने बेचैनी से कई बार कुर्सी में पहलू बदला और शुक्ल फिर पहले से ज्यादा धीमे स्वर में बोला, शिवनारायण पिपलोनिया मेरा जिगरी दोस्त था। अपनी दर्दनाक मौत से पहले बाकायदा साइंड और विटनेस्ड वसीहत करके तुम्हें अपना वारिस करार दे कर गया था। तुम्हें, अरविंद कौल नाम के उस शख्स को, जिसे पिछले साल मेरी कोठी पर हुई क्रिसमस पार्टी से पहले वो जानता तक नहीं था। पिछले साल 28 दिसंबर को हुई उसकी मौत के अगले रोज के अखबारों में छपी खबर से ही मुझे और तमाम दुनिया को पता चला कि वो ही खबरदार शहरी के नाम से मशहूर वो शख्स था जिसने गुंडे, बदमाशों, मुजरिमों की हस्ती मिटाने के लिए जिहाद छेड़ा हुआ था, जो प्रेत की तरह रातों को शहर में विचरता था और सिंगल हैंडेड खतरनाक मवालियों, खूनियों और बलात्कारियों से टक्कर लेता था। आखिरकार मरा भी वो वंदना नाम की एक लड़की को पांच गुंडों से बचाने की कोशिश में था जो कि सरेरा उसको अगवा करके गए थे। उसने एक नौजवान लड़की की जान और शील की रक्षा अपनी जान देकर की थी। कौन सोच सकता था कि जुल्म और नाइंसाफी की टो में रात बरात अंधेरी।
तारीख सड़कों पर विचरने वाला शख्स मेरा जिगरी दोस्त retired college professor Shiv Narayan Piplonia हो सकता था। वो अकेला शख्स। जो शख्स इंसाफ के लिए लड़ता है, वो कभी अकेला नहीं होता। विमल धीरे से बोला, उसका ईश्वर उसके साथ होता है। उसकी वजह से जुल्म की शिकार होने से बाल बाल बचे सैकड़ों हजारों लोगों की दुआएं उसके साथ होती हैं। ऐसा इंसान खत्म भी हो जाता है तो उसके साथ उसकी परिकल्पना खत्म नहीं हो जाती। आदमी मर सकता है, ख्याल नहीं मर सकता, मिशन नहीं मर सकता। ऐसा ही कुछ उसकी मौत के अगले रोज अखबार में भी छपा था। मरने से पहले मेरा दोस्त मेरे सामने ये अभिलाषा जाहिर करके गया था कि उसका अंतिम संस्कार तुम्हारे हाथों हो, तुम उसे मुखाग्नि दो। तुमने उसकी ये अभिलाषा पूरी की थी और उसकी वसीयत के मुताबिक उसका वारिस बनना कबूल किया था। मैं नहीं जानता कि उसका तुम्हारी तरफ ऐसा खास झुकाव क्यों था, लेकिन वो दाना आदमी था, संजीदा आदमी था, कॉलेज प्रोफेसर था। उसने ऐसा कोई कदम उठाया था तो उसकी कोई माकूल वजह तो जरूर रही होगी। कोई तो खूबी उसने तुम्हारे में देखी ही होगी जो उसे किसी दूसरे शख्स में नहीं दिखाई देती थी। वो खूबी क्या है मैं नहीं जानता, जानना भी नहीं चाहता, लेकिन इतना मैं बिना किसी के जनवाए भी जानता हूँ कि तुम कोई मामूली आदमी नहीं हो। तुम्हारे में ऐसा कुछ है जो प्रत्यक्षता किसी को दिखाई नहीं देता। तुम मेरे पास अकाउंटेंट की मामूली नौकरी करते थे, लेकिन मेरा दिल गवाही देता है कि तुम्हारी हस्ती एक मामूली अकाउंटेंट से कहीं ऊंची है। तुम्हारी औकात किसी की भी औकात से कई बड़ी है। तुम कहते हो कि तुम अरविंद कौल नाम के एक कश्मीरी विस्थापित हो। अब मुझे इस बात पर यकीन नहीं, लेकिन असल में तुम क्या हो मैं नहीं जानना चाहता। पहले जानना चाहता था, अब नहीं जानना चाहता। पहले जानना चाहते थे? हाँ, इसीलिए तुम्हारी बाबत मैंने सीबीआई के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड में पुलिस की डिप्टी कमिश्नर के बराबर का दर्जा रखने वाले अपने दोस्त योगेश पांडे से भी बात की थी, जिसकी सिफारिश पर कि मैंने तुम्हें बिना तुम्हारे कोई क्रेडेंशियल्स देखे अपने यहाँ मुलाजिम रखा था। क्या जवाब मिला था? कोई जवाब नहीं मिला था, लेकिन फिर मिला भी था। क्या?
कि मैं तुम्हारी बाबत कोई सवाल न करूँ। मैं ये सोच खामोश रहूँ और तुम्हारे प्रति सहयोग की भावना बनाए रखूँ कि मैं जो कुछ कर रहा था, उसमें सर्वत्र का भला निहित था। That by extending my cooperation towards you, I was contributing to a noble cause. वो नोबल कॉज क्या है जिसमें मेरी कंट्रीब्यूशन का कोई रोल है, मैं नहीं जानता। लेकिन मुझे अपने दोस्त पांडे की बात पर यकीन है। मुझे अपने दोस्त पिपलोनिया की तुम्हारी बाबत अपनी अंतिम इच्छा पर एतबार है। मुझे मुकम्मल एतबार है कि वो काम अच्छा ही होगा जिसके होने में कि तुम निमित्त हो। इसीलिए मैं तुम्हारी असलियत भी नहीं जानना चाहता। शुक्ला साहब, जो आपको दिखाई दे रहा है, मेरी असलियत उससे जुदा नहीं है। है। बराबर है। तुम कोई आम आदमी नहीं हो। हो ही नहीं सकते हो। ये सृष्टि बनाने वाला प्राणी मात्र के लिए जब किसी सत्कार्य की जरूरत महसूस करता है तो जरूरी नहीं होता कि वो खुद ही अवतरित हो। वो किसी को अपना प्रतिनिधि बना सकता है, किसी को अपनी पावर्स डेलीगेट कर सकता है। ऐसे ऑनर के लिए हो सकता है इस बार तुम्हें चुना गया हो। मैं अकिंचन। ये भी माया है प्रभु की। देखा और फिर बोला, बहरहाल जो तुम चाहते हो वही होगा। तुम गैलेक्सी के मुलाजिम हो और रहोगे। इस बाबत जब भी, जहाँ से भी कोई सवाल होगा, यहाँ से वही जवाब मिलेगा जो तुम चाहते हो कि मिले। ऑफिस में मुतवातर गैरहाजिरी का क्या जवाब होगा? वो सब मैनिपुलेट हो जाएगा। मेरा सारे भारत में व्यापार है और सब बड़े शहरों में ब्रांचें हैं। मेरे अकाउंटेंट को दिल्ली से बाहर कहीं भी जाना पड़ सकता है, कितने भी लंबे अरसे के लिए जाना पड़ सकता है। Good sir, I am thankful to you that. No, none of that. No thanks. I have done my duty towards a cause about which you know nothing. But I know that you know. That's enough for me. मेहरबानी जनाब। मुझे खुशी है कि मेरी एक प्रॉब्लम इतनी आसानी से हल हो गई। या तुम्हारी, या उसकी शह पर तुम्हारी। जो तिसु भावे सोई करसी हुक्म न करना जाई। हूँ बटा।
शुक्ला ने एक क्षण उलझनपूर्ण भाव से विमल की तरफ वो खामोश रहा। अब मैं विमल उठता हुआ बोला, इजाजत चाहता। उसने सहमति से सर हिलाया। नमस्ते। विमल उठा और घूमकर दरवाजे की ओर बढ़ा। एंड कॉल। पीछे से शुक्ल व्यग्र भाव से बोला, Take very good care of yourself. अगर तुम्हारा भी अंजाम पिपलोनिया जैसा हुआ तो मुझे दिली अफसोस होगा। विमल ने सहमति से सर हिलाया और वह से रुखसत हो गया। कालबेल बजी। चैप्टर दो। साधारणतया नीलम दिन में दरवाजा खोलने से पहले सवाल नहीं करती थी, लेकिन तब बरबस उसके मुंह से निकला, कौन? कुरियर सर्विस, जवाब मिला। क्या है? नीलम कौल के नाम चिट्ठी है। नीलम ने दरवाजा खोला। हरकारे ने हस्ताक्षर की खाना पूरी मुकम्मल करके उसे एक बंद लिफाफा सौंप दिया और वह से विदा हो गया। नीलम ने दरवाजा बदस्तूर भीतर से बंद कर लिया और फिर बंद लिफाफे की ओर आकर्षित हुई। चिट्ठी भेजने वाले की बाबत उसे पूरा पूरा अंदाजा था, फिर भी बड़ी उत्कंठा से उसने लिफाफा खोला। उसका अंदाजा ठीक था। चिट्ठी उसी की थी। रकम की डिलीवरी की बाबत हिदायत से भरी चिट्ठी। उसने चिट्ठी को बड़े गौर से पढ़ा। करना है। फिर पढ़ा। तभी काल बैल फिर बजी। नीलम ने हड़बड़ा कर चिट्ठी को अपने ब्लाउज में खोस लिया और दरवाजा खोला। सुमन आई थी। क्या हुआ? नीलम हैरानी से बोली, उल्टे पाव लौट आई आज तो। कोई नेता मर गया। सुमन बोली, छुट्टी हो गई। अच्छा हुआ। सच पूछो तो मैं तुझे ही याद कर रही थी। अच्छा। हाँ। वजह? सुमन, तूने मेरा एक काम करना है। एक क्या, सौ काम बोलो दीदी। एक खास काम करना है। एक बहुत ही खास काम। क्या? बैठ, बताती हूँ। दोनों एक सोफे पर अगल बगल बैठ गई। फिर चिट्ठी में लिखे निर्देशों के मुताबिक नीलम उसे समझाने लगी कि उसने क्या खास काम करना था। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। पैदल चलते विमल कनाट प्लेस में स्थित क्लब में पहुंचा।
दिल्ली के भूतपूर्व अंडरवर्ल्ड डॉन गुरबख्शलाल की जिंदगी में लोटस क्लब उसका हेडक्वार्टर होता था। पिछले नए साल की रात को गुरबख्शलाल को उसके फरीदाबाद स्थित आवास पर जहन्नुम रसीद करने के बाद विमल उसके वफादार लेफ्टिनेंट कुशवाहा को उसकी जगह गद्दीनशीन करके गया था। तब तक अभी दोपहर भी नहीं हुई थी, इसीलिए क्लब में सन्नाटा था और इसीलिए विमल कदरन सहूलियत से कदरन कम जवाब तलबी के कुशवाहा तक पहुंच गया। कुशवाहा एक कोई पैंतालीस साल का, कठोर चेहरे वाला, गठीले जिस्म वाला, दरमियाने कद का, सर से अधगंजा आदमी था। विमल पर निगाह पड़ते ही कुशवाहा के नेत्र फैले, वो स्प्रिंग लगे खिलौने की तरह अपनी एग्जीक्यूटिव चेयर से उठा। नमस्ते, विमल मधुर स्वर में बोला। वेलकम, कुशवाहा बोला। वेलकम। विमल उसके सामने एक कुर्सी पर ढेर हो गया। इधर आके बैठिए, कुशवाहा व्यग्र भाव से अपनी कुर्सी की ओर इशारा करते हुए बोला। यही ठीक है भाई, वो कुर्सी तुम्हें ही मुबारक। लेकिन मेरे पास वक्त की कमी है। कुशवाहा तत्काल वापस अपनी कुर्सी पर ढेर हुआ। कैसे चल रहा है? विमल बोला। फिलहाल तो ठीक ही चल रहा है। लाल साहब की बिरादरी के खलीफाओं के तेवर कैसे हैं? फिलहाल तो काबू में है। आइंदा कोई अंदेशा है? है तो सही। वजह? वजह पेचीदा है, थोड़े में बताओ। वो क्या है कि मुंबई के अंडरवर्ल्ड की तमाम खबरें इधर भी पहुंचती हैं। वहां कंपनी और उसके बड़े आकाओं का क्या हश्र हुआ है और वो हश्र किसके किए हुआ है, उससे इधर भी कोई नावाकिफ नहीं। इधर सब लोग इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि कंपनी आपके या किसी और के जरे साया फिर से सिर उठती है या नहीं। कंपनी का दबदबा सारे हिंदुस्तान में है, इसलिए इधर दिल्ली में भी है। कंपनी फिर जलाल में आ गई तो इधर की अंडरवर्ल्ड बिरादरी काबू में रहेगी, वरना कोई न कोई जरूर उछाल मारेगा। गुरबख्शलाल की जिंदगी में तो कंपनी पूरे जलाल में थी। वो क्यों कंपनी का रौब नहीं मनाता था? लाल साहब भी कंपनी का बराबर रोब मानते थे, लेकिन नारकोटिक्स के धंधे के मामले में उनका कंपनी से एग्रीमेंट था कि वो एक खास फील्ड तक ही अपने धंधे की पहुंच रखेंगे और वो नारकोटिक्स ट्रेड से अपनी आमदनी का बीस फीसदी हिस्सा कंपनी की नज़र करते थे।
ओ, वैसे कौन है इधर उछाल मारने की तैयारी में? लेखूमल झामनानी, सलीम खान, पवित्र सिंह, भोगीलाल या माता प्रसाद ब्रजवासी? झामनानी। वो ही शुरू से ही लाल साहब का खामोश मुखालिफ था और वो ही लाल साहब की जिंदगी में भी नारकोटिक्स के धंधे पर काबिज होने की ताक में था। मैं सबको वार्निंग देके गया था कि कोई नारकोटिक्स के धंधे में हाथ डालने की कोशिश न करे। न्यू ईयर ईव पर मैंने उन पांचों दादाओं की जान बख्शी ही इस शर्त पर की थी कि कोई ड्रग डीलर बनने की कोशिश नहीं करेगा। वो वार्निंग उन लोगों में से भूला कोई नहीं होगा। लेकिन क्योंकि तब से अब तक आपके दिल्ली में पाँव नहीं पड़े, आप कभी उनमें से किसी के रूबरू नहीं हुए, आपने ये तक जानने की कोशिश नहीं की कि कौन क्या कर रहा था, इसीलिए वो धीरे धीरे निश्चिंत होते जा रहे हैं और दिन ब दिन दिलेरी पकड़ते जा रहे हैं। आई सी। आज की तारीख में अगर उन तक ये खबर पहुंचे कि गजरे की मौत के बाद कंपनी के निज़ाम पर आप काबिज हो गए हैं, तो आपके बिना कुछ किए भी खुद ब खुद झाग की तरह बैठ जाएंगे। That is out of question. मेरा कंपनी के निज़ाम पर काबिज होना और उसका पुराना कारोबार चलाए रखना न मुमकिन है और न आइंदा कभी मुमकिन होगा। कंपनी अब खत्म है, कंपनी अब किस्से कहानियों की बात है। फिर तो ये बात इधर पैबस्त होने ही आपकी वार्निंग को नजरअंदाज करके कोई न कोई जरूर सिर उठाएगा। क्यों? क्योंकि उनको ये गलत सिग्नल पहुंचेगा कि आप कंपनी की गद्दी पर काबिज नहीं हुए थे तो उसकी असल वजह ये थी कि काबिज हो ही नहीं सकते थे। वो समझेंगे कि उधर का कोई और ऐसा अंडरवर्ल्ड डॉन ये कदम उठाने वाला था जो कि आप पर भारी पड़ सकता था। ओ, और ऐसे किसी मौके की ताक में जो सबसे ज्यादा है वो झामनानी है। हाँ, वो कई बार मुझे खुफिया तौर पर ये इशारा दे चुका है कि मेरा सोहल के अंगूठे के नीचे रहना और परोक्ष में उसका चमचा, आई रिपीट, चमचा बना रहना मेरी बेवकूफ़ी है। जनाब, यहाँ के दादा लोग मुझे आपके और उनके बीच की कड़ी मानते हैं और ये कड़ी आइंदा दिनों में तोड़ी जा सकती है। यानी कि तुम्हें रास्ते से हटाया जा सकता है। हाँ, ये जानते हुए भी तुमने मुझे कभी हालात की खबर नहीं की? अभी हालत इतने बेकाबू नहीं। अब आप आ गए हैं तो जो थोड़ी बहुत जमीन खिसकी थी वो फिर ठिकाने पर आ जाएगी। कुशवाहा, मैं उन लोगों की वजह से दिल्ली नहीं आया। अच्छा।
मुझे कोई और ही वजह दिल्ली लाई है और वो वजह मेरी एक पर्सनल प्रॉब्लम है, मेरी जाती दुश्वारी है। मेरा तो उनसे किसी के मत्थे लगने का कोई इरादा नहीं। मैं तो तुमसे भी न मिलने आता अगर मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत न होती। मदद? मेरी? हाँ। हुक्म कीजिए। बंदा हाजिर है। तुम्हें उस सब इंस्पेक्टर अजीत लूथरा की याद है जिसने गुरबख्शलाल से मेरे सिर का सौदा किया था? छब्बीस लाख में। बीस लाख जमा छह लाख में। यानी कि याद है। हाँ। बखूबी। मेरे दिल्ली से रवाना होने के वक्त वो गिरफ्तार था। अब क्या पोजीशन है? पोजीशन खस्ता ही है। उस पर नारकोटिक स्मगलर लेखराज मूंदड़ा का सहयोगी होने का इल्जाम है। उसके घर पर हुई रेड में दो किलो चरस और पाँच लाख रुपए की रकम आपकी दिल्ली में मौजूदगी के दौरान ही बरामद हुई थी। उस पर गंभीर मुकदमा है जिसकी रू में पहले वो सस्पेंड हुआ था, लेकिन अब तो बाकायदा नौकरी से बर्खास्त किया जा चुका है। बड़ी मुश्किल से जमानत हुई थी उसकी, यानी कि आजकल आज़ाद है। आज़ाद तो है, लेकिन तभी तक जब तक कि मुकदमे का फैसला नहीं सुनाया जाता। उसके खिलाफ ओपन एंड शट केस है, सजा तो उसे होके रहेगी। राधा अभी भी वहीं ईस्ट पटेल नगर में ही है। हाँ। मैं उससे मिलना चाहता हूँ लेकिन उसके घर नहीं जाना चाहता। क्या जरूरत है जाने की? मैं उसे यहाँ बुला लूंगा। वो दौड़ा आएगा। गुड। मोनिका का क्या हाल है? अभी भी यहाँ बारमेड की नौकरी बजाती है? नहीं। नौकरी तो वो तभी छोड़ गई थी जब आपने उसे उसकी जिंदगी संवारने के लिए छह लाख रुपए दिए थे। अब तो मेरे ख्याल से वो दिल्ली में भी नहीं रहती। यानी कि सुधर गई? यही समझ लीजिए। और वो दूसरी लड़की सीमा जिसकी सुधरने की कोई मंशा ही नहीं थी, वो तो अभी अपनी पुरानी राह पर चल रही है। यानी कि अभी भी जिस्म को अपना हथियार और जिस्म फरोशी को अपनी ताकत मानती है। हाँ, दिल्ली की टॉप की कॉल गर्ल के तौर पर मशहूर है। अब तो वो एक रात के पच्चीस तीस हजार रुपए वसूलती है। पाई कहाँ जाती है? मालूम नहीं, लेकिन मालूम करना कोई मुश्किल काम नहीं। मालूम करो और उससे भी मेरी यही मुलाकात करवाओ। उसने आपसे मिलना कबूल न किया तो? वो ऐसा कर सकती है।
वो खुदगर्ज लड़की है। मतलब बिना कोई काम नहीं करती। क्या पता चलता है उसकी अक्ल का। ऐसी अक्ल तो ठिकाने लगाई जानी चाहिए, जी। कुशवाहा, मैंने उससे मिलना ही नहीं, उसे अपनी तरफ भी करना है। उसे अपना मददगार, अपना राजदा बनाना है। ऐसा? हाँ। फिर तो ऐसा ही होगा। दैट्स मोर लाइक इट. मुझे तो तुमसे नाउम्मीदी हो गई थी। इतने बड़े दादा का लेफ्टिनेंट और अपना कोई दबदबा ही नहीं रखता दिल्ली शहर में। एक मामूली कालगर्ल को उसकी जात औकात नहीं दिखा सकता। दिखा सकता हूँ। दिखाऊंगा। आप खातिर जमा रखिए, वो भीगी बिल्ली की तरह आपको यहाँ आपका इंतजार करती मिलेगी। वो आपका हर हुक्म अपने सिर माथे लेगी। गुड। गुस्ताखी की माफी के साथ पूछ रहा हूँ, आपको उसकी जरूरत क्यों है? बताया तो। क्योंकि मैंने उसे अपना मददगार बनाना है। उसे भी और लूथरा को भी। लेकिन क्यों? क्योंकि वाहेगुरु ने मुझे जो दो हाथ दिए हैं, वो मौजूदा हालात में नाकाफी है। मेरा हर मददगार मेरा एक अतिरिक्त हाथ है। लिहाजा मेरे सौ हाथ है, हजार हाथ है। ओ। मुंबई के अंडरवर्ल्ड में मुझे वन मैन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जाना जाता है। लेकिन कोई एक जना क्या कर सकता है? क्या अकेला चना भाड़ फोड़ सकता है? दिल्ली भी क्या मैं गुरबख्शलाल से अकेला मुकाबिल था? धोबियों की पलटन मेरी तरफदार न होती, झामनानी ने विभीषण का रोल अदा न किया होता तो क्या मैं गुरबख्शलाल नाम के रावण को मार पाया होता? मोनिका ने मुझे उसके फरीदाबाद वाले किले जैसे घर में घुसाने का सामान न किया होता तो क्या मैं गुरबख्शलाल के करीब भी फटक पाया होता? राजा रामचंद्र क्या अकेले लंका पर चढ़ दौड़े थे? उनके लिए उस गिलहरी की भी अहमियत थी जो समझती थी कि समुद्र में रेत के कुछ कण डालकर वो भी लंका तक पुल बनाने में मदद कर रही थी। कुशवाहा का सिर सहमति में हिला। इसलिए मैं कहता हूं कि मेरे हजार हाथ हैं। जब हजार हाथ दो हाथों से मुकाबिल हो तो सोचो जीत किसकी होगी। हजार हाथ वाले की। बाकी सब ऊपर वाले की मर्जी पर निर्भर है। परमात्मा हर जीव की लाज रखता है, मेरी भी रखेगा। हमेशा रखी है, इस बार भी रखेगा। जन की पैज रखी करता रे। सही फरमाया आपने। मिंटो रोड पर जो गुरबख्शलाल के दो फ्लैट थे, उनका क्या हाल है?
उनकी मौत के बाद वैसे के वैसे खाली पड़े हैं। मैं उनमें से एक में चंद दिन रहना चाहता हूँ। इंतजाम हो जाएगा। उसमें जो कभी गुरबख्शलाल की ऐशगाह था। ठीक है। फिर एकाएक विमल उठ खड़ा हुआ। मैं चलता हूँ। वो बोला, कोई ऐसा इंतजाम करके छोड़ना कि मेरी यहाँ आमद बेरोकटोक हो। खुशवाहा ने सहमति में सिर हिलाया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। एक ऑटो पर सवार होकर विमल तेलीवाड़े पहुंचा। वहां तनवीर अहमद नाम का वो शख्स रहता था जो कहने को वकील था लेकिन असल में गैरकानूनी फायरआर्म्स का धंधा करता था। ग्राहक बेहिचक पूरा पैसा भरने वाला हो और उसके पास माकूल हवाले से आया हो तो वो उसके लिए तोप तक मुहैया कर सकता था। पिछली बार विमल उस तक सदर वाले हुसैन साहब के हवाले से पहुंचा था। वही हवाला उसने उस बार भी इस्तेमाल किया था। वहां आने से पहले वो तनवीर अहमद को हुसैन साहब के हवाले से फोन करके और अपनी जरूरत बयान करके आया था। तनवीर अहमद पचास साल का, झोलझाल तंदुरुस्ती वाला, ढीला ढाला, दुबला पतला आदमी था। उसने विमल को उसी पहले वाले आफिसनुमा कमरे में रिसीव किया जो कि कानून के संदर्भ ग्रंथों से भरा पड़ा था। अभी जिंदा है जनाब, विमल विनोदपूर्ण स्वर में बोला। अल्लाह का फजल है, तनवीर अहमद बोला। यानी कि मेरा ये कयास गलत निकला कि अपनी तमाम होशियारियों और फंदेबाजियों के बावजूद एक दिन आप यहीं अपने तमाम उल्टे सीधे आड़े तिरछे चलने वाले हथियारों के बीच मरे पड़े पाए जाएंगे। मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। उसने एक क्षण घूर कर विमल की तरफ देखा और फिर बोला, तुमने भी तो खुदकुशी न की। कैसे मालूम है? भाई, मेरे सामने बैठे हो। ओ, ये बात तो मैं भूल गया था। वो क्या है कि चौवालीस कैलिबर की एफ चौदह मॉडल की जो जर्मन रिवाल्वर आपने मुझे पिछली बार बेची थी, उसकी खूबियों से मुकम्मल तौर पर आप भी नावाकिफ थे। उस रिवाल्वर में एक खूबी यह भी थी कि वो बहुत वफादार थी, अपने ही मालिक पर चलने से साफ इनकार कर देती थी। गोया अब तुम्हें ऐसी रिवाल्वर चाहिए जो इतनी वफादार न हो। जी हाँ। ताकि तुम फिर खुदकुशी की कोशिश न कर सको। जी हाँ। कोई खास रिवाल्वर निगाह में है या मैं ही दिखाऊं अपनी मर्जी से कुछ? खास रिवाल्वर निगाह में है। कौन सी?
स्मिथ एंड वेसन। अड़तीस कैलिबर। चार इंच की नाल। छह फायर करने वाली। उसने सहमति में सिर हिलाया। लेके आइए। लेकिन पिछली बार जैसी दुकानदारी न जाएगा। पहली ही बार में बेहतरीन आइटम निकालिए। ऐसा ही होगा। पिछली बार मैं तुम्हें ठीक से समझ नहीं पाया था। इस बार समझ लिया ठीक से? हाँ। गुड। मैं खुद खबरदार शहरी के कारनामों से बहुत मुतासिर था। वो बेचारा मर गया था तो पता चला था कि वो शिवनारायण पिपलोनिया नाम का एक रिटायर्ड कॉलेज प्रोफेसर था। मॉडल की मेरे पास दो रिवाल्वरें थी जो कि एक दूसरे की जुड़वा मालूम होती थी। उनमें से एक मैंने तुम्हें बेची थी और दूसरी पिपलोनिया को। वो दोनों रिवाल्वरें पिपलोनिया की लाश के करीब पड़ी पाई गई थी और दोनों से ही वैसी हालो पॉइंट बुलेट्स चलाई गई थी जिनके सौ राउंड मैंने तुम्हें बेचे थे। मैं वकील हूँ। दो में दो जोड़कर जवाब चार निकाल सकता हूँ। विमल चुप रहा। मुझे अफसोस है कि पिछली बार मैंने तुम्हें कम करके का। तुम्हें गली मोहल्ले के स्तर का दादा करार दिया, इसलिए झोलझाल माल भेजने की कोशिश की। इस बार ऐसा नहीं होगा। मैं तुम्हें टॉप की आइटम दिखाता हूँ। शुक्रिया। वो उठा और पिछवाड़े का एक बंद दरवाज़ा खोलकर उसके पीछे ओझल हो गया। वो लौटा तो ऐन वैसी रिवाल्वर लेकर लौटा जैसी की तलाश में विमल वहाँ पहुँचा था। कीमत, विमल बोला। चालीस। चालीस आपने पिछली बार लिए थे जबकि वो इससे कहीं फैसी रिवाल्वर थी। महँगाई बढ़ गई है। चंद महीनों में ही? हाँ। ठीक है। चालीस। गोलियाँ? उनके बिना रिवाल्वर किस काम की? पहले जैसी ही? हॉलो पॉइंट? नहीं। उतनी खास नहीं। लेकिन आम भी नहीं। तनवीर अहमद की भवें उठीं। कोई खूबी तो मैं इस बार भी चाहता हूँ गोलियों में। कैसी खूबी? विमल ने खूबी बयान की। Asterisk asterisk asterisk. Vimal model town पहुँचा।
करीबी मार्केट के पीसीओ से उसने अपनी कोठी पर फोन किया, लेकिन घंटी बजते ही लाइन काट दी। एक मिनट बाद उसने फिर फोन किया और फिर लाइन काट दी। तीसरी बार उसने घंटी बजती रहने दी। वह एक पूर्व निर्धारित संकेत था जिससे सुमन जान सकती थी कि फोन करने वाला विमल था। फोन सुमन ने उठाया। बात हो सकती है, वो बोला। नहीं। दबे स्वर में सुमन का जवाब मिला। मैं मार्केट में हूँ। रॉन्ग नंबर। संबंध विच्छेद हो गया। विमल पीसीओ के बूथ से बाहर निकल आया। उसने अपना पाइप सुलगा लिया और प्रतीक्षा करने लगा। कुछ क्षण बाद लपकती हुई सुमन वहां पहुंची। क्या खबर है? विमल बोला। करारी खबर है, सुमन बोली। क्या? सुमन ने बताया कि नीलम उससे क्या खास काम करवाना चाहती थी। विमल ने घड़ी देखी और बोला, अभी तो बहुत टाइम है। हाँ, सुमन बोली। उसने तुझे ट्रंक दिखाया? हाँ। ये बताया कि भीतर क्या था? दीदी ने नहीं बताया, लेकिन मैंने चोरी से खुद देखा। क्या देखा? ट्रंक नोटों से भरा पड़ा था। क्या समझा? कोई दीदी को ब्लैकमेल कर रहा है। कौन? जरूर वही लंगड़ा जिसे एक बार मैंने दीदी से मिलने के बाद कोठी से निकलते देखा था। हूँ। नीलम को वो निर्देश कैसे मिले जो उसने आगे तुझे ट्रांसफर किए? जरूर चिट्ठी आई होगी। कैसे जाना? मैंने कल दीदी की एक टेलीफोन कॉल बीच में सुनी थी। फोन करने वाले ने साफ कहा था कि अब वो न कोठी में कदम रखेगा, न फोन करेगा, क्योंकि उसे अंदेशा था कि कोठी की निगरानी हो रही थी। उसने चिट्ठी भेजने की बात कही थी तो वो सब तूने मुझे सुबह बताया था। तूने वो चिट्ठी देखी? नहीं। कहाँ होगी वो चिट्ठी? अगर दीदी ने फाड़ नहीं दी होगी तो। नहीं फाड़ दी होगी। जिस चिट्ठी में रकम पहुंचाने की इतनी अहम हिदायतें लिखी हैं, उसको तो नीलम ने कई बार पढ़ा होगा ताकि कोई गलती न हो जाए, कोई कोताही न हो जाए। वो चिट्ठी दीदी अपने पास नहीं रखे होगी तो वार्डरोब में कहीं होगी। वार्डरोब में? हाँ।
तलाश करनी होगी। वहां नहीं तो जहां भी होगी वहां से तलाश करनी होगी। अगर चिट्ठी दीदी के पास हुई? दुआ करो कि ऐसा न हो। मैं तलाशी लूं? नहीं, तलाशी मैं लूंगा, क्योंकि वहां कुछ और भी तलाश करना है, लेकिन तलाशी के लिए मुझे मौका चाहिए। मौका तो तैयार है। सुमन के मुंह से निकला। अच्छा। हाँ। सूरज को पोलियो ड्रॉप्स दिलवाने के लिए डॉक्टर मिसेस कुलकर्णी के पास ले जाना है, जो कि इस वक्त हनुमान रोड पर महाजन नर्सिंग होम में मिलेगी। गुड। यानी कि तकरीबन एक घंटा पीछे कोई नहीं होगा। हाँ, हम जाने की तैयारी कर ही रहे थे जबकि आपका फोन आया। फिर तू जा वापस। जाती हूँ। लेकिन। क्या लेकिन? चिट्ठी घर में न मिली तो? तो मुश्किल होगी। तो मुझे कुछ और सोचना होगा। आप घर क्यों नहीं चलते? दीदी से सीधे बात क्यों नहीं करते? है कोई वजह जो तू नहीं समझेगी? मैं समझूंगी नहीं या आप बताना नहीं चाहते? एक ही बात है। और नहीं तो सूरज की खातिर। उसका जिक्र न छेड़ और भाग जा यहाँ से, वरना मैं जज्बाती हो जाऊंगा और जो करना चाहता हूँ उसे करने की जगह कुछ और ही कर बैठूंगा। जा। वो चली गई। कुछ क्षण बाद पाइप के कश लगाता विमल आगे बढ़ा और ऐसे स्थान पर जा खड़ा हुआ जहां से वो कोठी के प्रवेशद्वार को देख सकता था, लेकिन उधर से उसे नहीं देखा जा सकता था। वो प्रतीक्षा करने लगा। थोड़ी देर बाद कोठी का दरवाजा खुला और नीलम और सुमन बाहर निकली। सूरज सुमन की गोद में था जो जाकर अम्बेसडर की पैसेंजर सीट बैठ गई। नीलम ने कोठी के मुख्यद्वार को ताला लगाया और वो भी कार में सवार हो गई। दाता। भाग्य की कैसी विडंबना थी कि अपनी औलाद के इतना करीब होते हुए भी उसका मुंह नहीं देख सकता था। और कुछ क्षण बाद कार सड़क पर दौड़ी चली जा रही थी। विमल ने उसको दृष्टि से ओझल हो जाने दिया और फिर सड़क पार करके कोठी पर पहुंचा। उसने पाइप को बुझाकर जेब में रख लिया और जेब से चाबियों का गुच्छा निकाला। कोठी की चाबियों का एक सेट उसके पास भी उपलब्ध था। आखिर वो उस घर का करता था और कल तक वहीं रहता था। चाबी लगाकर उसने कोठी का प्रवेशद्वार खोला और भीतर दाखिल हुआ। उसने अपने पीछे दरवाजा बंद किया और सीधा नीलम के बेडरूम में पहुंचा।
उसने वहाँ की वार्डरोब को ताला लगा पाया, लेकिन उसकी भी चाबी उसके गुच्छे में मौजूद थी। उसने वार्डरोब को खोला। भीतर एक बंद दराज था। उसने उसे अपनी तरफ खींचा तो उसे भी ताला लगा पाया। उस दराज की चाबी उसके पास नहीं थी, लेकिन ताला मामूली था जिसे उसने किचन से एक पतले फल का चाकू लाकर बड़ी सहूलियत से खोल लिया। उसने दराज के भीतर निगाह डाली तो सबसे पहले उसे 38 कैलिबर की एन वैसी स्मिथ एंड वेसन रिवाल्वर दिखाई दी जैसी कि वो तभी तनवीर अहमद से खरीदा कर लाया था। दोनों रिवाल्वरों में कोई फर्क था तो ये कि दराज वाली रिवाल्वर लाइसेंसशुदा थी। उस घर के स्वामी शिव नारायण पिपलोनिया की जिंदगी में उसकी मिल्कियत थी और अब वो मिल्कियत विमल के पास ट्रांसफर हो चुकी थी क्योंकि पिपलोनिया कानूनी तौर से उसे अपना वारिस करार देकर मरा था। करीब ही एक छोटा सा डिब्बा पड़ा था जिसमें विमल जानता था कि उस रिवाल्वर की 38 कैलिबर की गोलियां थी। लेकिन फिलहाल उसकी तवज्जो का मरकज वो रिवाल्वर नहीं थी, फिलहाल उसे चिट्ठी की तलाश थी। चिट्ठी मिली। शुक्र था कि उस दराज से ही मिली। उसने लिफाफे में से चिट्ठी निकालकर उसे खोला और गौर से मुआयना किया। चिट्ठी टाइपशुदा थी। वो एक फुलस्केप कागज पर डबल स्पेस देकर टाइप की गई थी। अक्षरों के उभार से लगता था कि वो किसी पुराने खड़खड़ घिसे हुए रिबन वाले टाइपराइटर पर टाइप की गई थी। उस पर न पाने वाले का नाम या उसके लिए कोई संबोधन था और न भेजने वाले का नाम या हस्ताक्षर थे। चिट्ठी में दो टूक अंदाज में लिखा था। उम्मीद है कि रकम को मेरे तक पहुंचाने के लिए कोई मुनासिब और भरोसे का शख्स तुमने अब तक छांट लिया होगा। वो जो कोई भी हो, उसके लिए हिदायत है कि वो पाँच लाख की रकम के साथ ठीक सात बजे मॉडल टाउन से एक टैक्सी पर सवार हो और गोल डाकखाने पहुंचे। वहां डाकखाने में प्रवेश द्वार के सामने तीन लोकल टेलीफोन बूथ हैं। वो उनमें से बीच के टेलीफोन बूथ पर पहुंचे जहां ठीक पौने आठ बजे उसके लिए टेलीफोन आएगा जिसके जरिए उसे बताया जाएगा कि रकम की डिलीवरी की बाबत उसने अगला कदम क्या उठाना था। हो सकता है जब तुम्हारा हरकारा वहां पहुंचे तो उसे वो टेलीफोन बूथ बिजी मिले। ऐसा होने पर उसने बूथ का टेलीफोन फ्री होने का इंतजार करना है और फिर फोन आने तक उसे खुद काबू में करके रखना है। उसे बूथ खाली मिले तो उसने फौरन उस पर कब्जा कर लेना है, भीतर मौजूद रहकर टेलीफोन करते होने का बहाना करना है, लेकिन असल में लाइन को फ्री रखना है ताकि निर्धारित वक्त पर उस लाइन पर इनकमिंग कॉल आ सके।
इस हिदायत पर पूरी ज़िम्मेदारी से अमल हो। हरगिज भी कोई कोताही न हो। कोठी में एक पोर्टेबल टाइपराइटर मौजूद था जो कि अपनी ज़िंदगी में पिपलोनिया इस्तेमाल किया करता था और जो उसके बेडरूम में उसकी स्टडी टेबल पर पड़ा रहता था। उसकी मौत के बाद जब विमल ने कोठी में रहना शुरू किया था तो उसने वो टेबल और टाइपराइटर स्टोर में रखवा दिए थे। वो स्टोर पहुँचा और वहाँ से टाइपराइटर निकाल लाया। उसने चिट्ठी को रोलर पर चढ़ाया और उसमें जहाँ पाँच लिखा था, वहाँ लकीर फेर उसकी जगह उसके ऊपर सात टाइप कर दिया। यूँ पाँच लाख की रकम की मांग सात लाख की बन गई। उसने कागज़ को रोलर में से बाहर खींचा, उसे मोड़कर वापस लिफाफे में डाला और लिफाफा यथास्थान रख दिया। टाइपराइटर को वो वापस स्टोर में रखाया। फिर उसने वो ट्रंक तलाश किया जिसमें बंद करके पाँच लाख की रकम मुबारक अली ने वहाँ पहुंचाई थी। ट्रंक भी उस वार्डरोब में से ही बरामद हुआ। उसने ट्रंक को खोला, अपने बैग में से सौ सौ के नोटों की गड्डियों की सूरत में दो लाख रुपए बरामद किए और उन्हें ट्रंक में डाल दिया। यूँ ट्रंक नोटों से खचाखच भर गया। अब उसमें पाँच की जगह सात लाख रुपए थे। उसने ट्रंक को बंद किया और उसे बदस्तूर वार्डरोब में पहुँचा दिया। गुड। संतुष्टिपूर्ण ढंग से सिर हिलाता वो मन ही मन बोला। आखिर में वो दराज में पड़ी रिवाल्वर की ओर फिर आकर्षित हुआ। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। सात बजने को थे जबकि एक टैक्सी कोठी के सामने आकर रुकी। ड्राइवर ने एक बार हौले से टैक्सी का हान बजाया। नीलम ने वो टैक्सी मॉडल टाउन के टैक्सी स्टैंड पर फोन करके तलब की थी, लेकिन वो नहीं जानती थी कि टैक्सी स्टैंड पर से नहीं आई थी। उस टैक्सी को मुबारक अली का एक भरोसे का आदमी और जात भाई अशरफ चला रहा था। वस्तुतः उस काम को मुबारक अली खुद अंजाम देना चाहता था, लेकिन विमल उस हक नहीं था क्योंकि आगामी घटनाक्रम भारी प्रचार पाने वाला था और उसमें टैक्सी ड्राइवर की अखबारों में तस्वीर छापना भी लाजिमी था। मुबारक अली फरार अपराधी था, उसकी तस्वीर नेशनल डेलीज में छपना उसके लिए घातक साबित हो सकता था। उसकी सूरत की मौजूदा तब्दीलियों के बावजूद तस्वीर से उसे कोई पहचान सकता था। नतीजतन उस अहम काम को अंजाम देने के लिए मुबारक अली ने अपनी जगह अशरफ को तैयार किया था। ट्रंक उठाए सुमन कोठी से बाहर निकली और टैक्सी में सवार हो गई। पीछे नीलम बड़े सशंक भाव से दरवाजे की ओर से उसे जाता देख रही थी।
गोल डाकखाना। सुमन बोली। अशरफ ने खामोशी से सहमति में सर हिलाया और फिर टैक्सी को आगे बढ़ाया। संयोगवश रास्ते में ट्रैफिक कम था, इसलिए निर्धारित समय से पहले ही टैक्सी गोल डाकखाना पहुंच गई। रुकना पड़ेगा, सुमन बोली। अशरफ ने सहमति में सिर हिलाया। सुमन बार बार घड़ी देखती प्रतीक्षा करने लगी। पौने आठ बजने में दो मिनट रह गए तो ट्रंक उठाए वो टैक्सी से बाहर निकली। वो निर्देशित टेलीफोन बूथ पर पहुंची तो उसने उसे खाली पाया। वो बूथ में दाखिल हो गई। उसने हुक पर से रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया, लेकिन दूसरे हाथ से हुक को दबाए रखा ताकि इनकमिंग कॉल में कोई विघ्न न आता। वो रह रहकर निशब्द होंठ चलाने लगी ताकि बूथ के शीशे के दरवाजे के बाहर से उधर कोई देखता तो वो यही समझाता कि वो बड़ी तन्मयता से फोन पर वार्तालाप कर रही थी। ठीक पौने आठ बजे घंटी बजी। ने सुमन ने तत्काल हुक पर टिका हाथ वापस खींचा और व्यग्र भाव से बोली, हल्लो। कौन? सावधान स्वर में पूछा गया। मुझे नीलम ने भेजा है। नाम बोलो। सुमन। सुमन वर्मा, क्या पहने हो? महरून रंग का शलवार सूट। टैक्सी का नंबर बोलो। सुमन ने शीशे के दरवाजे के पार परे खड़ी टैक्सी की दिशा में निगाह दौड़ाई और बोली, डीएल एक टी चार नौ सात नौ। तुम्हारे पास क्या है? क्या है? क्या मतलब? तुम्हें क्या देकर रवाना किया गया है? अच्छा, वो आम ब्रीफकेस के साइज का एक ट्रंक है मेरे पास। भीतर क्या है? मुझे नहीं मालूम। खोल के नहीं देखा? नहीं। रचना सिनेमा पहुंचो। वहां बुकिंग ऑफिस के सामने एक ही पब्लिक टेलीफोन है। यहाँ की ही तरह बीस मिनट में वहां कॉल आने इंतजार करो। लाइन कट गई। सीमा बूथ से निकली और टैक्सी में आ सवार हुई। पूसा रोड। वो बोली, रचना सिनेमा। तत्काल अशरफ ने टैक्सी आगे बढ़ाई। टैक्सी रचना सिनेमा पहुंची। पूर्ववत ट्रंक उठाए वो बुकिंग ऑफिस पर पहुंची। पहले जैसी ही कॉल उसने वहां भी रिसीव की।
कनाट प्लेस का रुख करो और होटल मरीना पहुंचो। वहां टैक्सी का बिल चुकता कर देना, लेकिन ड्राइवर को दस मिनट होटल के सामने पार्किंग में ही रुके रहने के लिए कहना। ट्रंक भी टैक्सी में छोड़ देना। ड्राइवर को खास हिदायत देनी है कि वो दस मिनट से पहले वहां से रवाना न हो। दस मिनट में क्या होगा? उससे तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। जो कहा जा रहा है वो करो। ठीक है। फिर? फिर क्या? फिर तुमने वापस टैक्सी का रुख किए बिना अपने राह लगना है। और ट्रंक वो हमारे लिए है, हमारे पास पहुंच जाएगा। कैसे? बोला ना, उससे तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। लेकिन लाइन कट गई। वो टैक्सी में आ सवार हुई। Connaught Place, Marine hotel. Taxi वापस मुड़ी और फिर पूसा रोड पर कनाट प्लेस की दिशा में दौड़ चली। पंचकुइया रोड से कनाट सर्कल में दाखिल होने पर वन वे ट्रैफिक था। मेरीना होटल वहां के क्रॉसिंग पर ही था, लेकिन वाहन द्वारा उस तक पहुंचने के लिए पहले बाएं घूमकर प्लाजा तक जाना पड़ता था और फिर मिडल सर्कल से होकर मेरीना पहुंचना पड़ता था। यूं वाहन उसकी उस पार्किंग में ही पहुंच सकता था जो कि होटल के पहलू में थी। होटल के प्रवेशद्वार के सामने की पार्किंग में पहुंचने के लिए मिडल सर्कल पर और आगे पालिका बाजार की अंडरग्राउंड पार्किंग तक जाना पड़ता था और फिर रिवोली व क्रॉसिंग से दाएं घूमकर आउटर सर्कल जो कि कनाट सर्कस कहलाता था से वहां पहुंचना पड़ता था। अशरफ ने लंबा रास्ता अख्तियार करने जगह टैक्सी को होटल की बाजू वाली पार्किंग में ले जाकर रोका। सुमन ने उसे भाड़ा अदा किया और बोली, दस मिनट यहाँ रुकना, इस बीच मैं लौट आऊं तो ठीक है, वरना तुम फ्री हो। अशरफ ने सहमति में सिर हिलाया। सुमन टैक्सी से निकली और दाएं होटल के प्रवेशद्वार की ओर बढ़ने के स्थान पर बाएं इनर सर्कल की ओर बढ़ चली। दो मिनट में वो अशरफ की निगाह से ओझल हो गई। अशरफ ने दो मिनट और इंतजार किया और फिर टैक्सी स्टार्ट की। उसने टैक्सी को मिडल सर्कल में डाला, आगे रिवोली वाले चौराहे से उसे खड़क सिंह मार्ग पर दौड़ाया और फिर पटेल चौक, जनपथ राउंड अबाउट का लंबा घेरा कट करके जी मार्ग पर पहुंचा जहां कि उसका लक्ष्य हिंदुस्तान टाइम्स की मल्टी स्टोरी बिल्डिंग थी। उसने टैक्सी को पार्किंग खड़ा किया, पीछे से ट्रंक उठाया और हिंदुस्तान टाइम्स अखबार के रिसेप्शन पर पहुंचा जो कि ग्राउंड फ्लोर पर स्थित था।
जगत नारायण जी से मिलना है। वो बोला। कौन जगत नारायण जी? लिपि पुती रिसेप्शनिस्ट। युवती ने पूछा। जो यहाँ के बड़े अखबारनवीस है। सीनियर एडिटर? वही। क्या काम है? उन्हीं को बताऊंगा। ऐसे मुलाकात नहीं हो सकती। हो सकती है। मोहतरमा, मेरे पास बहुत बड़ी स्टोरी है। अपने अखबार को खुशकिस्मत जानो कि मैं यहाँ आया, वरना स्टेट्समैन का दफ्तर भी बस मोड़ पर ही है। रिसेप्शनिस्ट सकपकाई, फिर उसने इंटरकॉम पर एक नंबर डायल किया। कुछ क्षण अंग्रेजी में कुछ फुसफुसाई, फिर फोन रखती हुई बोली, सामने सीढ़ियां हैं। पहली मंजिल पर दाई ओर से तीसरा कमरा। शुक्रिया। अशरफ निर्दिष्ट स्थान पर पहुंचा। उसने वयोवृद्ध सीनियर एडिटर को आदाब बजाया। क्या चाहते हो? वयोवृद्ध पत्रकार बोला। मैं टैक्सी ड्राइवर हूँ। अशरफ अदब से बोला, एक पैसेंजर का खास सामान, कीमती सामान टैक्सी में रह गया। पैसेंजर चलता बना। वो सामान अब मेरे पास है। थाने जाना था सामान के साथ। यहाँ क्यों आए? बोला न, खास सामान है। थाने लेके गया तो सब हजम हो जाएगा। सब नहीं तो तीन चौथाई तो जरूर ही हजम हो जाएगा। न पता चला तो बात ही क्या है, पता चल गया तो मेरे पर इल्जाम आएगा कि एक चौथाई पीछे छोड़ कर बाकी मैंने पार कर दिया। ऐसा क्या माल है? नकद रुपया है। सात लाख। क्या? वही जो बोला। कहाँ है? इस ट्रंक में। अशरफ ने हाथ में थमा ट्रंक दूसरे हाथ से थपथपाया। तुमने इसे खोल कर देखा? हाँ। उसके बिना कैसे मालूम पड़ता कि भीतर क्या था। ताला कैसे खोल लिया? ये ताले वाला ट्रंक नहीं है। इसमें ब्रीफकेस जैसे खटके हैं आजू बाजू, जिनमें ताला नहीं लगा हुआ। खोलो तो। अशरफ ने ट्रंक को मेज पर रख कर खोला। जगत नारायण के नेत्र फैले। कैसे मालूम है? उसने पूछा। सात लाख रुपया है। मैंने गिना था। नीयत मैली न हुई? अशरफ तनिक हंसा और फिर बोला, हुई होती तो इधर आता हूँ।
सीधा थाने नहीं गया ताकि दूसरों की नियत मैली न हो। इधर आना कैसे सूझा? सूझा किसी तरीके से। पैसेंजर को ढूँढने की कोशिश की? बहुत की। न मिला तभी इधर आया। कौन था पैसेंजर? कहाँ से बैठा था? कहाँ कहाँ गया था? अशरफ ने सब बताया। जब उस लड़की को पता लगेगा जगत नारायण बोला कि ट्रंक उसके साथ नहीं था तो वो वहीं लौटकर आएगी जहाँ उसने तुम्हें छोड़ा था। मैंने मैरीना की पार्किंग में बहुत देर इंतजार किया था। वो नहीं लौटी थी। तभी मैं इधर आया। क्योंकि तुम्हें अंदेशा था कि अगर तुम माल को थाने ले जाते तो पुलिस वाले अपने जौहर दिखा सकते थे। काफी सारा माल खुद हड़प कर वो तुम्हारे पर इल्जाम लगा सकते थे कि माल तुम हड़प गए। जी हाँ। टैक्सी अपनी है। किराए की है। गरीब आदमी हूँ। फिर भी लालच के हवाले न हुए। इतनी बड़ी रकम का गम खा गए। यही समझ लीजिए। मैं तुम्हारी ईमानदारी की तारीफ करता हूँ। कोई दूसरा होता तो माल के साथ ऐसा गायब होता कि ढूंढे न मिलता। मेरे लिए हराम का पैसा कुफ्र है। शाबाश। अशरफ खामोश रहा। मैं अभी एक रिपोर्टर को तुम्हारे साथ थाने भेजता हूँ ताकि ये रुपया मुनासिब कार्यवाही के साथ वहाँ के मालखाने दी, इसमें कोई पुलिस वाला भांजी न मार सके। शुक्रिया। देर सवेर वो लड़की कनाट प्लेस थाने जरूर पहुंचेगी। तब उसे उसका माल जरूर मिल जाएगा। बढ़िया। और तुम्हारी इस बेमिसाल ईमानदारी के लिए हमारे कल के अखबार के पहले वर्के पर तुम्हारी तस्वीर छपेगी। वो जरूरी नहीं। जरूरी है। इससे तुम्हारे जैसे और नौजवानों को इबरत हासिल होगी कि ईमानदार होना एक बड़ा वाकया है। ऑनेस्टी वाकई बेस्ट पॉलिसी है। ठीक है। जैसा आप मुनासिब समझें। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। सफेद मारुति वैन मैरीना के मुख्यद्वार से थोड़ा परे हट के ऐसी जगह पर पार्किंग में खड़ी थी जहां से मुख्यद्वार का नजारा साफ साफ किया जा सकता था। हमेशा की तरह मायाराम बावा पिछली सीट पर पसरा हुआ था। वैन में उसका जोड़ीदार हरिदत्त पंत मौजूद नहीं था। वो थोड़ी देर के लिए वैन की ड्राइविंग सीट से उतरकर पान खाने गया था।
मायाराम के जेहन पर विमल की तस्वीर उभर रही थी। विमल के एकाएक आगमन से वो विचलित ही नहीं, भयभीत भी हुआ था, लेकिन जल्दी ही संभल गया था। जल्दी ही उसे इस बात का एहसास हो गया था कि उसकी ये धमकी कारगर साबित हुई थी कि अगर मायाराम को उसने ठिकाने लगाया था तो उसकी विधवा नीलम को उसके घरवाले जबरन उसके गांव ले जाएंगे। अब उसे इस बात का भी यकीन था कि उसका ये अंदेशा बेमानी नहीं था कि नीलम की निगरानी हो रही थी। उसकी निगाह में और किसी तरीके से मौजूदा हालत की खबर मुंबई बैठे विमल तक नहीं पहुंच सकती थी। रकम के साथ सुमन को दिल्ली के विभिन्न स्थानों के चक्कर इसीलिए लगवाए गए थे कि अगर कोई उसके पीछे लगा हुआ था तो उन्हें उसकी खबर लग पाती, लेकिन अब तक उन्हें गारंटी हो चुकी थी सुमन की निगरानी की नीयत से उसके पीछे कोई नहीं लगा हुआ था। विमल से मुलाकात के बाद से ही पिछले दो साल के वाकयात न्यूज रील की तरह उसके जेहन पर उभर रहे थे। चंडीगढ़ में नीलम के बेडरूम में विमल ने जब उसे सोते से जगाया था तो विमल को अपने सिर पर सवार देखकर उसे हार्ट अटैक होते होते बचा था। जिस शख्स को उसकी निगाह में उसकी हवा भी लग पाना असंभव था, वो रिवाल्वर ताने उसके सिर पर खड़ा था। जाहिर था कि वैसा नीलम की धोखेबाजी की वजह से ही हो सका था, लेकिन उसकी निगाह में तो विमल का नीलम तक पहुंचना और भी मुश्किल था। उसे वो जनता था, उसके साथ वो उठा बैठा था, लेकिन नीलम तो वजूद की भी खबर उसे नहीं हो सकती थी। लेकिन हुई थी। ऐसा ही पहुंचा हुआ आदमी था वो सोहल का बच्चा जो विमल कहलाना ज्यादा पसंद करता था। विमल ने मारपीट कर उससे ये कबुलवाने की कोशिश की थी कि डकैती का पैंसठ लाख रुपया कहाँ था, लेकिन वो नहीं हो सका था। फिर उस कमीने ने उसे कोई इंजेक्शन दिया था जिसने पता नहीं कैसे उसकी जिद तोड़ दी थी और बेहिचक विमल के हर सवाल का जवाब देने लगा था। फिर वो उसे कार पर लाद कर शहर से बाहर हाईवे के करीब की एक उजाड़ जगह पर ले गया था। तब उसमें अपने पैरों पर खड़े रह पाने की भी ताकत नहीं थी, फिर भी उस कमी रिवाल्वर के भीषण प्रहारों से उसकी बाह और टांगों की हड्डियां तोड़ दी थी। पता नहीं उसे कब होश आया था। होश आने पर उसने अपने आप को एक अनजान जगह पर लेटे पाया था। उसने अपनी दोनों टांगों और दाई बाह पर पलस्तर चढ़ा पाया था और एक टांग को पुल्लियों के सहारे ट्रैक्शन पर टंगा पाया था।
उसे मालूम हुआ था कि दो दिन बाद उसे होश आया था। तब हरिदत्त पंत नाम के अपने मौजूदा जोड़ीदार को उसने अपने करीब बैठे पाया था और उसी की जुबानी उसे मालूम हुआ था कि विमल के जुल्म का शिकार होने के बाद उस पर क्या बीती थी। पंत ने ही वो पर्चा उसे दिखाया था जो कि विमल उसकी छाती पर टांग गया और जिस पर लिख के छोड़ गया था। आदमी भारत बैंक अमृतसर की डकैती का इश्तिहारी मुजरिम मायाराम बावा है। इसी ने खासा के पास कर्मचंद और लाभ सिंह नाम के अपने दो साथियों को अपनी वैन के नीचे कुचलकर उनकी हत्या की थी। जिन साहब को यह यहाँ पड़ा मिले, वे बराए मेहरबानी इसे पुलिस स्टेशन, अस्पताल नहीं पहुँचा दे। किसी को तो वो पड़ा मिलाना ही था। उसका परम सौभाग्य यह था कि हरिदत्त पंत नाम के जिस शख्स को वो वहाँ पड़ा मिला था, उसने विमल के निर्देश का पालन करते हुए उसे पुलिस स्टेशन नहीं पहुँचाया था जहाँ कि उसकी कहानी ही खत्म हो जाती। वो उसे किसी अस्पताल भी लेकर नहीं गया था, वो उसे अपने एक लोकल फ्रेंड के घर लेकर गया था जहाँ की उस फ्रेंड ने ही मौत की कगार पर पहुँचे खस्ताहाल मायाराम की तीमारदारी का इंतजाम किया था। क्यों? क्योंकि पंत उसी की तरह जयराम पेशा आदमी था जो कि भारत बैंक की डकैती वाले केस से अखबारों के जरिए पूरी तरह से वाकिफ था। उसे मालूम था कि उस डकैती का चीफ आर्किटेक्ट मायाराम बावा था जिसने अपने साथियों को धोखा दिया था, दो को जान से मार डाला था और सारा माल खुद कब्जा के भाग गया था। वो ये भी जानता था कि माल तब तक बरामद नहीं हुआ था, नहीं वो शख्स के हाथ लगा था जिसने कि मायाराम की हड्डियां तोड़ी थी, वरना वो उसकी वो गत न बनाता। पंत उसी जैसा जयराम पेशा आदमी था जो उस वक्त की नज़ाकत को बाखूबी पहचान गया था। उसे पुलिस के हाथों पड़ने से उसने इसीलिए बचाया था क्योंकि वो डकैती के पैंसठ लाख रुपए में अपने कल्पना एक हिस्सेदार के तौर पर करने लगा था। मायाराम बोलने चालने के काबिल हुआ था तो पंत ने उसके साथ वो बात खोल के कर ली थी, अच्छी तरह अपनी मंशा जाता दी थी कि लूट के माल में हिस्सेदारी की लालच ने ही उसे मायाराम की मदद करने के लिए प्रेरित किया था। उस वक्त मायाराम की जैसी हालत थी, उसमें वो पंत को हिस्सा तो क्या मुकम्मल माल भी सौंपने को तैयार हो सकता था। आखिर जान थी तो जहान था। उसने खुशी खुशी पंत को उस रकम में अपना हिस्सेदार बनाना कबूल कर लिया था। पूरा एक साल मायाराम को उठकर अपने पैरों पर खड़े होने के काबिल बनने में लगा था। तब भी उसने पाया था कि वो बैसाखियों के सहारे का हमेशा के लिए मोहताज बन चुका था। उसने विमल को हजार हजार गालियां दी थी और उससे बदला लेने का संकल्प किया था।
उस दौरान पंत दिल्ली चला गया था जहां कि वो रहता था, लेकिन वो हर महीने मायाराम का हालचाल दरियाफ्त करने के लिए एक फेरा चंडीगढ़ का लगता रहा था। बैसाखियों के सहारे ही सही, लेकिन चलने फिरने के काबिल होने के बाद मायाराम ने सबसे पहले नीलम की खोज खबर ली थी तो पता चला था कि उसने अपना बाईस सी सेक्टर का दो दो चार चार नंबर वाला मकान बेच दिया हुआ था और अब किसी को खबर नहीं थी कि वो कहाँ रहती थी। किसी को ये भी खबर नहीं थी कि वो चंडीगढ़ में ही थी या वहां से बाहर चली गई थी। यानी कि नीलम उसकी पहुंच से बाहर थी। उसकी दगाबाजी की सजा वो उसे नहीं दे सकता था। फिर पंत के साथ वो दिल्ली पहुंचा जहां से उसने निजामुद्दीन में रहते अपने दोस्त कैलाश कुमार खन्ना की सुध ली, जिसके पास की डकैती के माल के साथ उसने पनाह पाई थी और जो उसके निर्देश पर नोटों से भरे उसके दो सूटकेस अपनी कोठी से निकालकर किसी महफूज जगह आया था ताकि उन तक विमल की पहुंच न हो पाती, जो कि जगह जगह उसकी बाबत पूछताछ करता फिर रहा था और हरनाम सिंह गरेवाल की पहुंच न हो पाती, जिसे कि पता नहीं कैसे उस रकम की सूंघ लग गई थी और जो उसको हथियाने के लिए हाथ पांव मार रहा था। उसने खन्ना को खास तौर से कहा था कि उसके सूटकेस वो कहाँ छुपा कर आया था। इस बाबत वो अपनी बीवी तक को न बताए। इस बात ने उस माल को गरेवाल और विमल की पकड़ से दूर रखा था, लेकिन इसी बात ने उसे मायाराम की भी पकड़ से दूर रखा था। खन्ना उस राज को अपने सीने में छुपाए गरेवाल की दुर्दांतता का शिकार होकर उसके हाथों मर गया था। एक साल बाद खन्ना की बीवी से मिलने पर ही उसे मालूम हुआ था कि उन दिनों माल की तलाश में अपने एक जोड़ीदार कौल के साथ पहले गरेवाल वहां खन्ना की कोठी पर पहुंचा था और फिर उसके पीछे पीछे ही विमल वहां पहुंचा था। गरेवाल का खन्ना की बीवी पर दिल आ गया था और वो उसके साथ बलात्कार करने पर आमदा हो गया था। खन्ना के विरोध करने पर उसने खन्ना को पीट पीट कर मार डाला था। फिर बाद में वो और कौल विमल के हाथों घायल हो गए थे और उनका बाकी का काम बलात्कार और पति के कत्ल से भड़की हुई खन्ना की बीवी ने तमाम कर दिया था। माल किसी के हाथ नहीं लगा था क्योंकि न किसी को खबर थी और न खन्ना की मौत के बाद ये जानने का साधन था कि खन्ना पैंसठ लाख के नोटों से भरे मायाराम के दो सूटकेस कहाँ छुपाकर आया था। आज भी वो रकम बदस्तूर लापता थी।
पंत उस बात से बहुत भड़का था। एक साल उसने इस उम्मीद में अधमरे मायाराम का बोझ ढोया था, उसका हर खर्चा उठाया था कि उसे पैंसठ लाख की बड़ी रकम में से हिस्सा मिलाने वाला था, लेकिन वहां तो हिस्से के नाम पर एक झुनझुना भी नसीब नहीं था। तब तक मायाराम को गिरफ्तारी पर पंजाब सरकार पच्चीस हजार रुपए के इनाम की घोषणा कर चुकी थी, जिसे कि वो भागते भूत की लंगोटी की तरह हथियाने का मन बना बैठा था। तब मायाराम ने ये साबित करके दिखाया था कि वो नाम का ही उस्ताद नहीं था, सच में ही उस्ताद था। उसने पंत को ऐसा शीशे में उतारा कि लालच का मारा वो नौजवान आज तक मायाराम का मुरीद था, खिदमतगार था। अब जबकि नीलम से ऐंठी गई नौ लाख की तीन रकमों में से उसे एक चौथाई का हिस्सा भी मिल चुका था और आगे ऐसे हिस्से मुतवातर मिलते रहने की उम्मीद बन चुकी थी, तो उसके पांव जमीन पर नहीं लग रहे थे। मायाराम का दिल जानता था कि उसके बाद दस महीनों के अनथक प्रयत्नों से कैसे तिनका तिनका जोड़कर उसने विमल तक पहुंचने की वो सीढ़ी बनाई थी जिसके दूसरे सिर पर उसे सोने की खान नीलम मिली थी। ज्यों ज्यों वो विमल के कारनामों की केस हिस्ट्री टटोलता गया था, उसके छक्के छूट गए थे। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो शख्स जो कभी सोहल के नाम से जाना जाता था, इतना ताकतवर बन गया था कि कई बैंक लूट चुका था, कई वाल्ट खोल चुका था, कई अपहरण के कारनामों को अंजाम दे चुका था और यहाँ तक कि बखिया जैसे टॉप अंडरवर्ल्ड बास को खत्म कर चुका था। बखिया की बादशाहत के तमाम बड़े ओहदेदार उसने मारे थे और उस बादशाहत के आखिरी बड़े खलीफा व्यास शंकर गजरे की मौत में निमित्त बनकर उसने सारे एशिया के अंडरवर्ल्ड की शक्ति के केंद्र बिंदु कंपनी को खत्म कर दिया था। मुंबई का सारा अंडरवर्ल्ड उसके नाम से थर थर कंपता था और दिल्ली तक उसकी धाक थी। ऐसे शख्स से पंगा लेने से पहले उसने सौ बार सोचा था और हर बार उसकी अक्ल ने उसे यही राय दी थी कि उसे सोहल का मुखालिफ बनने का ख्याल तक नहीं करना चाहिए था। लेकिन उसे हर बार पंत ने उकसाया था कि उन्होंने सोहल का मुखालिफ नहीं बनना था, उन्होंने तो उसके दूर बहुत दूर रहकर उसकी एक दुखती राग को छूना था जो कि नीलम थी। पंत को यकीन था कि वो नीलम को ऐसा काबू में कर सकते थे कि जो हो रहा था उसकी दिल्ली से 800 मील दूर बैठे विमल को भनक भी न लगती।
उनका ख्याल कितना गलत था। विमल को न सिर्फ भनक लगी बल्कि वो दिल्ली पहुंच गया। सुबह विमल को अपने सामने खड़ा देखकर यही करिश्मा था कि मायाराम वाही उसके सामने गिरकर मर ही न गया। उसकी जान में जान तभी आई थी जबकि उसे एहसास हुआ था कि विमल विवेक को दरकिनार करके जज्बात की रौ में बह रहा था। इस हकीकत ने उसकी सारी हेकड़ी निकाल दी थी कि नीलम उसकी ब्याहता बीवी थी। शेर की तरह दहाड़ता आया विमल कैसे सुबह बकरी की तरह मिमियाता वहां से गया था। कैसे पलक झपकते उसके हाथ उसकी गर्दन को लपकते थे। आया बड़ा हजार हाथों वाला। कैसा तड़पा था वो ये जान के कि उसकी बीवी उसकी बीवी नहीं थी और उसका बेटा हरामी था, पाप की पैदावार था। क्या माकूल हथियार लगा था उसके हाथ सोहल का गुरूर ठंडा करने का। कैसे अमृत की तरह ये बात उसके कान में टपकी थी कि वो नीलम को उसके भाग्य के हवाले छोड़कर वापस जा रहा था। शाम को जाने को कह रहा था। अब तक तो चला भी गया होगा। तभी पंत वापस लौटा। कहाँ मर गई? पिछले दरवाजे के करीब पहुंचकर वो भुनभुनाया। शाम के वक्त ट्रैफिक ज्यादा होता है। मायाराम जैसे खुद को आश्वासन देता हुए बोला, उसकी टैक्सी कहीं रास्ते में फंस गई होगी। उस लिहाज से भी बहुत देर हो चुकी है। रचना सिनेमा से यहाँ तक का फासला मुश्किल से पंद्रह मिनट का है। अब तो आधे घंटे से ऊपर हो चुका है। ये होटल इस ब्लॉक में बहुत दूर तक फैला हुआ है। वो कहीं और तो नहीं पहुंच गई? खाम खा। होटल कहीं तक भी फैला हो, इसका प्रवेशद्वार तो एक ही है जो कि हमें सामने दिखाई दे रहा है। ओ, टैक्सी कहीं भी खड़ी हो, होटल में दाखिल तो उसने उस सामने दरवाजे से ही होना है। तूने उसे होटल में दाखिल होने को कब कहा था? तूने तो उसे सिर्फ होटल पहुंचने के लिए कहा था। पहुंचने का और क्या मतलब होता है? दाखिल होना तो नहीं होता, पहुंचना तो होता है। पहुंची भी तो नहीं। ये नहीं हो सकता। ऐसी हुक्मदूली वो नहीं कर सकती। जब वो गोल डाकखाने पहुंची थी, रचना सिनेमा पहुंची थी, तो यहाँ भला क्यों नहीं पहुंचेगी? न पहुंच के जाएगी कहाँ? उससे वो जिम्मेदारी भला क्यों कर टल जाएगी जिसको अंजाम देने का वो महज एक मोहरा है।
बात तो तुम्हारी ठीक है। कुछ कहने सुनने में फर्क आ गया है। वो यहीं कहीं होगी। आजू बाजू का चक्कर लगा के आ। पंत ने सहमति में सिर हिलाया और फिर वहां से रुखसत हुआ। पांच मिनट बाद वो वापस लौटा। होटल की एक पार्किंग उसके परली तरफ के पहलू में भी है, वो बोला। और ये बात तुझे अब मालूम हुई है? मायाराम तिरस्कारपूर्ण स्वर में बोला। लेकिन वो टैक्सी, वो लड़की वहां भी तो नहीं है। मायाराम ने कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली और फिर धीरे से बोला, लगता है हम खुद अपने हाथों बेवकूफ बन गए हैं। क्या मतलब? पंत सकपकाया। फोन पर तूने उसे क्या कहा था? तूने उसे कहा था कि वो होटल की पार्किंग में पहुंचकर ड्राइवर का बिल चुकता कर दे और ड्राइवर को दस मिनट के लिए वहीं पार्किंग में ही रुके रहने को कहे। रकम वाला ट्रंक वो टैक्सी में ही छोड़ दे। ठीक, लेकिन कौन सी पार्किंग में? होटल के सामने की पार्किंग में। उस वक्त तुझे खबर थी कि सामने के अलावा बाजू में भी होटल की पार्किंग थी? वो तो नहीं थी। अब फर्ज कर कि उसकी टैक्सी बाजू वाली पार्किंग में पहुंची जो कि यहां से दिखाई नहीं देती। हिदायत के मुताबिक उसने ट्रंक टैक्सी में ही छोड़ा, ड्राइवर का भाड़ा चुकाया और उसे दस मिनट वहीं रुके रहने को कहकर चल दी। होटल में दाखिल होने की उसने कोई कोशिश ही न की क्योंकि साफ साफ ऐसा कुछ तूने उसे कहा ही नहीं था। दस मिनट बाद वो टैक्सी ड्राइवर भी चल दिया। रकम के साथ? पंत घबरा कर बोला। ट्रंक के साथ, जिसकी पता नहीं कि उसे खबर भी थी या नहीं कि पीछे टैक्सी में पड़ा था। लेकिन उसे ये नहीं पता कि भीतर क्या है। नहीं है तो लग जाएगा। जब उसे ट्रंक की खबर लगेगी तो वो उसे खोले बिना मान जाएगा। शायद मान जाए। और फिर शायद वो उसे हमें हमारे घर पहुंचा दे क्योंकि कि उस पर हमारा नाम पता लिखा है। वो कैसे लिखा होगा? तो फिर? यानी कि माल तो टैक्सी ड्राइवर हड़प जाएगा। तेरा क्या ख्याल है? हमें टैक्सी का नंबर मालूम है, जिसके जरिए हम उसे हफ्ता दस दिन में ढूंढ ही लेंगे। उस्ताद जी, तुम तो मेरे छक्के छुड़ा रहे हो। मायाराम ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। इस गड़बड़ में कोई राज है, पंत फिर जिद करके बोला।
कोई राज नहीं है। सब हमारी नातजुर्बेकारी की वजह से हुआ। हमने इतना ज्यादा आडंबर कर लिया कि खुद ही उसे हैंडल न कर पाए। कोई निगरानी कर रहा था इस रौब में ज्यादा ही पेच डाल दिए हमने इस सीधे साधे काम में। अब क्या होगा? यहाँ रुके रहना तो बेकार है। वो लड़की अब तक वापस मॉडल टाउन पहुंच गई होगी। मालूम करते हैं कि वो क्या कहती है। कैसे? कैसे मालूम करते हैं? वहां जाना, वहां फोन करना तो तुम्हारी निगाह में मुनासिब नहीं। तभी तो चिट्ठी लिखी। ये बात भी ठीक है। उस्ताद जी बात की बाद में देखेंगे। पहले तो मैं रचना सिनेमा तक का चक्कर लगाना चाहता हूँ। वो किस लिए? मेरा दिल कहता है कि लड़की यहाँ पहुंची ही नहीं। जरूर उसकी टैक्सी का रास्ते में कहीं एक्सीडेंट हो गया है। ऐसा हुआ होगा तो मालूम पड़ जाएगा। टाइम बर्बाद करेगा। तो क्या हुआ? यहाँ भी तो अब टाइम ही बर्बाद कर रहे हैं। ठीक है, चल। Asterisk asterisk asterisk. Suman Model Town पहुंची। क्या हुआ? नीलम ने उत्सुक भाव से पूछा। सुमन ने तमाम घटनाक्रम कह सुनाया। वो ट्रंक तूने टैक्सी में छोड़ दिया। नीलम सकपकाई। मुझे ऐसा ही करने को कहा गया था। टैक्सी में से ट्रंक फोन करने वाले को कैसे हासिल होता? क्या पता कैसे हासिल होता। कोई तो तरीका उसने सोच ही रखा होगा। मेरे पीछे वो जाकर टैक्सी में सवार हुआ होगा, कहीं तक गया होगा और फिर उतरते वक्त ट्रंक भी साथ ले गया होगा। ड्राइवर ने एतराज नहीं किया होगा। कहा नहीं होगा कि एक पैसेंजर का ट्रंक क्यों लिए जा रहा था। अव्वल तो ऐसी नौबत नहीं आई होगी। आई होगी तो मेरे से बाद वाले पैसेंजर के पास ड्राइवर से निपटने का कोई जरिया होगा। ये हो सकता है। दीदी ये तो बताओ कि किस्सा क्या था? किस्सा अब तू छोड़, जो हुआ उसे भूल जा। लेकिन चल खाना खा, नौ बज रहे हैं। लेकिन फिर भी। तभी फोन की घंटी बजी। नीलम ने आगे बढ़कर फोन उठाया। मैं बोल रहा हूँ। नीलम ने सशंक भाव से सुमन की तरफ देखा और फिर सावधान स्वर में बोली, क्या है? करीब कौन है? है कोई?
तब सुमन जानबूझकर ड्राइंग रूम से बाहर निकल गई, लेकिन दूर जाने की जगह वो बाहर गलियारे में ही ठिठक गई और दरवाजे की ओट में होकर कान खड़े करके भीतर से आती नीलम की आवाज़ सुनने लगी। तुमने तो नीलम कह रही थी फोन न करने के लिए कहा था। मजबूरन करना पड़ा। क्या हुआ? रकम मेरे हाथ नहीं लगी। क्या? वो लड़की घर पहुँच गई? हाँ। लेकिन जो कह रहे हो, वो क्यों कर हुआ? जब सब कुछ तुम्हारे निर्देश के मुताबिक हुआ था तो। तो भी गड़बड़ हो गई। तू सुमन से पूछ, मैरीना पहुँचने के बाद उसने क्या किया था? मैं पूछ चुकी हूँ। उसने वही किया था जो उसे करने को कहा गया था। उसे होटल में जाना चाहिए था। उसे ऐसा नहीं कहा गया था। उसे बात को समझने की कोशिश करनी चाहिए थी। अब हो क्या गया है? रकम टैक्सी में ही रह गई। क्या? टैक्सी वाला वो ट्रंक ले गया जिसमें की रकम थी। हे भगवान! अब क्या होगा? तुझे और रकम का इंतज़ाम करना होगा। दिमाग खराब है तुम्हारा। मेरे पास नोट छापने की मशीन लगी हुई है। वो तो ठीक है लेकिन तुमने खुद कहा था कि ये तुम्हारी आखिरी मांग थी। पूरी तो न हुई। मेरी क्या गलती है? तुम्हारी गलती नहीं है। मेरी भी नहीं है। उस लड़की की भी नहीं है, लेकिन फिर भी अब जो गलत हो गया है, उसे संवारना तो पड़ेगा ना? कैसे? टैक्सी ड्राइवर शरीफ हो सकता है। वो ट्रंक को थाने में जमा करा सकता है। उस लड़की को, सुमन को, कनाट प्लेस थाने जाकर ट्रंक की बाबत रिपोर्ट दर्ज करानी चाहिए। पागल हुए हो। ट्रंक को क्लेम करने के लिए पुलिस को बताना पड़ेगा कि भीतर क्या था। उसकी मिल्कियत साबित करनी पड़ेगी। वो इतनी बड़ी रकम की अपने पास मौजूदगी का क्या जवाब देगी? जवाब तुझे या उसे कोई सोचना होगा। ये ख्याल करके सोचना होगा कि ये मेरा नहीं, तेरा नुकसान है, जिसकी भरपाई भी तुझे ही करनी होगी। सत्यानाश हो तेरा। अब क्या नई मुसीबत खड़ी कर रहा है मेरे लिए? कोई मुसीबत नहीं है। तू लड़की को कनाट प्लेस थाने भेज। क्या गारंटी है कि टैक्सी ड्राइवर ट्रंक वहाँ जमा करा के जाएगा? गारंटी तो कोई नहीं, लेकिन।
तुम कहते हो वो शरीफ हो सकता है। अगर वो ऐसा ही शरीफ होगा तो वो ट्रंक यहाँ मॉडल टाउन भी तो ला सकता है, जहाँ की वो सवारी उठाने पहुँचा था। क्या मतलब? अरे, सुमन ने उसे टैक्सी स्टैंड से वहाँ फोन करके बुलाया था। उसे मालूम है उस ट्रंक के साथ सुमन कहाँ से उसकी टैक्सी में सवार हुई थी। अगर वो शरीफ होगा तो थाने क्यों जाएगा? वो ट्रंक लौटाने यहाँ भी तो आ सकता है। आ तो सकता है। मायाराम को कबूल करना पड़ा। तो फिर? न आया तो? थाने भी न पहुँचा तो? मायाराम को जवाब न सूझा। फिलहाल देखो क्या होता है। मैं टैक्सी स्टैंड से भी उस टैक्सी ड्राइवर की बाबत दरियाफ्त करूंगी। कल सुबह तक अगर मुझे उसकी कोई खबर न लगी या वो ट्रंक के साथ यहाँ न पहुँचा तो मैं रिपोर्ट लिखाने के लिए सुमन को कनाट प्लेस थाने भेजने की बाबत सोचूंगी। तब तक के लिए पीछा छोड़। भुनभुनाते हुए नीलम ने रिसीवर को वापस क्रेडल पर पटक दिया। Asterisk asterisk asterisk. Mayaram Kashmiri gate पहुंचा। पंत को वैन की ड्राइविंग सीट पर बैठा छोड़कर उससे बिना कुछ बोले वो अपनी बैसाखियां टेकता चाल में दाखिल हो गया। उस वक्त वो बहुत बुरे मूड में था और बार बार उस घड़ी को कोस रहा था जबकि उसने रकम हासिल करने का ऐसा पेचीदा तरीका अख्तियार करने का फैसला किया था। बार बार अपने लंगड़ेपन को कोस रहा था जिसकी वजह से कि वो पंत का मोहताज था। वो अपने पोर्शन के सामने पहुंचा तो उसने विमल को अपने बंद दरवाजे से टेक लगाए पाइप के कश लगाता खड़ा पाया। तू? मायाराम सपकाया कब से यहाँ है? अभी थोड़ी देर पहले ही आया। विमल बोल। तू तो शाम को चला जाने वाला था। टिकट नहीं मिली। कल अर्ली मॉर्निंग फ्लाइट की मिली है। सुबह चला जाऊंगा। यहाँ क्यों आया है? जाने से पहले एक बार फिर तुम्हारे से बात करने का दिल कर आया, इसलिए चला आया। अब क्या बात करना चाहता है? भीतर चलो, बताता हूँ। मायाराम ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया। उसने ताला खोला, भीतर बत्ती जलाई और फिर जाकर एक कुर्सी पर ढेर हो गया। विमल ने भी भीतर कदम रखा। ने मायाराम ने जानबूझकर उसे बैठने को न कहा। क्या चाहता है? मायाराम बोला। ऐसे कैसे चलेगा उस्ताद जी? क्या कैसे चलेगा? वही जो चला रहे हो। कब तक चलेगा?
क्या पता कब तक चलेगा। अभी तक तो चल ही रहा है। आगे जो होगा सामने आ जाएगा। मैं आखिरी बार दरख्वास्त करने आया हूँ। क्या? क्या दरख्वास्त करने आया है? नीलम का पीछा छोड़ो। पागल हुआ है। जन्म जन्मांतर के रिश्ते कहीं ऐसे छूटते हैं। मैं फरियाद कर रहा हूँ। महान सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल फरियाद कर रहा है। हाँ, तू फरियाद नहीं, फरेब कर रहा है। मायाराम, उसका पीछा छोड़, भगवान के लिए उसका पीछा छोड़, बदले में मैं तेरी एकमुश्त फीस भरता हूँ। क्या मुश्किल काम है तेरे लिए। आज तक करोड़ों बल्कि अरबों रुपया लूट चुका है, लेकिन मुझे तेरी खैरात नहीं चाहिए। मैं हर्जाना भर रहा हूँ। मुझे हर्जाना भी नहीं चाहिए। मुझे अपनी बीवी चाहिए, बस। लेकिन अरे, जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी? काजी तू? वो मेरे बच्चे की माँ है। सौ बार कह चुका पहले भी, फिर कहता हूँ, वो मेरे बच्चे की माँ है। सजा मिलेगी, हराम का बच्चा जनने की सजा मिलेगी उसे, मेरे से भी और अपने बनाने वाले से भी। इतना जुल्म तेरे पर, खास तौर से तेरे पर। तुझे तड़पता देखकर मेरे कलेजे को ठंडक पहुंचती है, दिल को चैन मिलता है यह देखकर कि कितना लाचार है तू मेरे सामने। मैंने गलती की जो तुझे जिंदा छोड़ा। यूं ही पछताता रहा और तड़पता कलपता रहा। तू कितने नंबर का जूता पहनता है? वो हक बकाया, उसके नेत्र सिकुड़े। क्यों पूछता है? पाँव बड़ा मालूम हो गया मालूम होता है तेरा। जूते में समा जो नहीं रहा, निकल कर पता नहीं कहाँ कहाँ पड़ने लगा है। जूते का नंबर जानना चाहता है न? जान ले, आके मेरे कदमों में झुक के देख ले कि मैं कितने नंबर का जूता पहनता हूँ। विमल ने बेचैनी से पहलू बदला। उसने पाइप का लंबा कश लगाया। ठीक है, मैं ही तेरा काम करता हूँ। तू भी क्या याद करेगा?
उसने झुककर अपने एक जूते के तस्मे खोले और उसे उतारकर कुर्सी के करीब एक ओर डाल दिया। उसने वैसे ही दूसरा जूता भी उतारा, लेकिन उसे फर्श पर डालने की जगह उसने उसे खींचकर सोहल पर मारा। बड़ी मुश्किल से विमल ने जूते को अपनी छाती के सामने लपका। मायाराम ने जोर का अट्टहास किया। सात नंबर। विमल जूते को उलटता पलटता बोला, जूता तो कोई खास बड़ा नहीं, लिहाजा पाव ही बड़ा हो गया है तेरा। मायाराम ने फिर अट्टहास किया। विमल कुछ क्षण और जूते का मुआयना करता रहा, फिर उसने उसे अपने हाथ से निकलकर फर्श पर गिर जाने दिया। उसने पाइप को दांतों से निकाला, उसको बुझाकर कोट की बाहरी जेब में डाला, लेकिन हाथ जेब से बाहर न निकाला। तुझे विमल बोला, एक आखिरी बार समझाना मेरा फर्ज था। मैं न समझे तो मायाराम बोला, धमकाना भी तेरा फर्ज होगा। कितना सयाना है। तब विमल ने जेब से हाथ निकला तो उसमें रिवाल्वर थी। मायाराम की हंसी को तत्काल ब्रेक लगी। वो व्याकुल भाव से कभी विमल के हाथ में थमी रिवाल्वर को तो कभी उसकी सूरत को देखने लगा। तू मुझे नहीं मार सकता। फिर वो खोखले स्वर में बोला। लेकिन विमल धीरे से बोला, तू मुझे मार सकता है। क्या मतलब? विमल ने रिवाल्वर उसकी तरफ उछाल दी जो कि राम ने बड़ी मुश्किल से लपकी। भरी हुई है। विमल बोला, एक गोली मेरे पर चला और किस्सा खत्म कर। मैं क्यों चलाऊं? खुद ही क्यों नहीं चलाता अपने पर? आत्महत्या नहीं कर सकता। विमल कातर भाव से बोला, नीलम की मौत की झूठी खबर सुनकर कल्याण में एक बार बेवड़ा पी पी कर जान देने की कोशिश की थी, लेकिन किसी मेहरबान ने बचा लिया था। अब तो कोई मेहरबान भी करीब नहीं, इसलिए दुश्मन से इल्तजा करना पड़ रहा है। अभी तक मायाराम की सिट्टी पिट्टी गुम थी, लेकिन अब वो फिर शेर हो गया था। उसने रिवाल्वर वाला हाथ ऊंचा किया और उसे विमल पर ताना। शुक्रिया। विमल उसके सामने छाती खोलकर बोला, तुम्हारा ये एहसान मैं उम्र भर नहीं भूलूंगा। मायाराम के होंठ भिंचे, उसकी उंगली रिवाल्वर के ट्रिगर पर कसी। विमल स्तब्ध उसके सामने खड़ा रहा। फिर मायाराम ने एकाएक अपना हाथ नीचे झुका लिया। मैं तेरे नापाक खून से अपने हाथ नहीं रंगना चाहता। वो नफरत भरे स्वर में बोला, जा, जाके दरिया में छलांग लगा दे। फिर उसने रिवाल्वर वापस विमल की तरफ उछाल दी।
विमल ने रिवाल्वर को लपकने की कोशिश की, लेकिन वो उसके हाथ आने की जगह नीचे फर्श पर जाकर गिरी। उसे उठाने के लिए वो नीचे झुका, परे बैठे मायाराम की तरफ पीठ करके नीचे झुका। उसने नाल में अपनी कन की उंगली घुसाकर रिवाल्वर को उठाया और वापस अपने कोट की जेब में रख लिया। कोई साथ नहीं देता। वो उठकर सीधा होता हुआ आहत भाव से बोला, कोई मददगार नहीं बनता। मायाराम ने उपेक्षा से मुंह बिचकाया। ठीक है। विमल बोला, चलता हूँ। मुंबई पहुंचकर मायाराम व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, चिट्ठी लिखना राजी खुशी की। हाल मुरीदा दा रहना मित्तर प्यारे नू। विमल ने उत्तर न दिया। वो खामोशी से वहां से रुखसत हो गया। सड़क पर पहुंचकर जो पहला काम उसने किया वो ये था कि उसने अपने हाथों पर चढ़े झिल्ली जैसे बारीक रबड़ के सर्जिकल दस्ताने उतार कर एक तरफ फेंके। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। सुबह हिंदुस्तान टाइम्स के मुखपृष्ठ पर से अशरफ की तस्वीर झांक रही थी। तस्वीर में वो कनाट प्लेस थाने के एसएचओ को ट्रंक सौंपता दिखाया गया था। साथ में हेडिंग था, स्थानीय टैक्सी ड्राइवर की बेमिसाल ईमानदारी पैसेंजर का टैक्सी में छूट गया सात लाख रुपया थाने में जमा कराया। नीचे घटना का वैसा ही विवरण छपा था जैसा कि उसने जगत नारायण को सुनाया था। सुबह सवेरे मायाराम ने चाय पीते हुए अखबार में वो खबर पढ़ी। अब उसे इत्मीनान था कि रकम कम से कम वो टैक्सी ड्राइवर हजम नहीं कर गया था, रकम थाने में सेफ थी और क्लेम लगाने पर मिल सकती थी। लेकिन फिर उसका माथा ठनका सात लाख। रकम तो पांच लाख थी। पांच लाख से सात लाख की कैसे हो गई? क्या छापे की गलती थी? हो सकता था। मायाराम आदतन शक्की मिजाज आदमी था, वो छापे की गलती के नाम पर उस बात को अपने जेहन से न निकाल सका। पांच मिनट बाद ही वो ये सोच सोच कर फिर छटपटाने लगा कि पांच लाख की रकम सात लाख की कैसे हो गई थी। थी? क्यों कर हो गई थी? उसने अपनी बैसाखियां संभाली और उन्हें ठकठकाता वहां से बाहर निकला। वो जानता था कि सुबह सवेरे लोकल बस स्टैंड के पास अखबार वाले बैठते थे। वहां पहुंचकर उसने पाया कि वो खबर बाकी अखबारों में भी छपी थी। अलबत्ता टैक्सी ड्राइवर की तस्वीर सिर्फ हिंदुस्तान टाइम्स में ही छपी थी।
उसने तमाम अखबारों में वो खबर पढ़ी। हर जगह रकम सात लाख ही दर्ज थी। क्या माजरा था? क्या नीलम अनजाने में ट्रक में बड़ी रकम भर बैठी थी? कैसे हो सकता था? दो लाख रुपए की अतिरिक्त रकम क्या कोई मायने ही नहीं रखती थी जो कोई खामखा किसी के हवाले कर देता? खास तौर से ऐसा कोई जिसे मूल रकम का इंतजाम करने में दिक्कत महसूस होती थी। वो वापस लौटा। पंत का पोर्शन ग्राउंड फ्लोर पर ही उससे चार दरवाजे पहले था। आज का अखबार पढ़ा? उसने पंत से पूछा। नहीं। पंत सकपकाया सा बोला, क्यों? वो टैक्सी ड्राइवर ट्रंक के साथ थाने पहुंच गया, ऐसा अखबार में छपा है। फिर तो खुशी की बात है, यानी कि रकम सेफ है। अखबार में छपा है कि रकम सात लाख थी। क्या? जो रकम ट्रंक में बंद पाई गई है वो सात लाख थी। ऐसा कैसे हो सकता है? हुआ ही है। ये अखबार देख। पंत ने मायाराम के हाथ से हिंदुस्तान टाइम्स थामा और गौर से वो खबर पढ़ी। जरूर छापे की गलती है। फिर वो बोला, मैंने भी यही समझा था, लेकिन ऐसा नहीं है। ये खबर और अखबारों में भी छपी है, सब में सात लाख लिखा है। कमाल है, वो औरत इतनी मेहरबान क्यों कर हो गई जो बोनस बांटने लगी। पांच के साथ भेज दिए। पागल हुआ है, यूं कोई रुपया लुटाता है। राजी से जो काला पैसा न देना चाहती हो वो दो लाख रुपया फालतू दे देगी। फिर क्या माजरा है उस्ताद जी? तू बता। हाँ साफ। मैं क्या बताऊं? मायाराम खामोश रहा। उस्ताद जी खामखा सिर धुन रहे हो। अरे कुछ आ ही रहा है, कुछ जा तो नहीं रहा। कहाँ आ रहा है? जब आ रहा था तो आ ही रहा था ना। कल खामखा घिचपिच न हो गई होती तो ट्रंक हमारे काबू में होता, काबू में होता तो पांच की जगह सात लाख हमारे काबू में होते। हमारे? और क्या? कल मैंने तो वैन में ही बैठना था। उस लड़की के चले जाने के बाद के दस मिनट के वक्फे में होटल का बेल बाय बनकर टैक्सी में से ट्रंक काबू करके तूने लाना था।
तो क्या हुआ? तुम्हारे कहने से तुम्हारे लिए ही तो लाना था। मायाराम ने उत्तर न दिया। उस्ताद जी, क्या सोच रहे हो? क्या है तुम्हारे मन में? कुछ नहीं। फिर एकाएक वो घूमा और बैसाखियां ठकठकाता अपने पोर्शन की ओर बढ़ चला। पंत नेत्र सिकोड़े हकबकाया सा उसे जाता देखता रहा। मायाराम के मन में जो था वो उससे जुबान पर लाते नहीं बना था। ट्रंक में पहले अकेले पंत के अधिकार में ही आना था। उसने टैक्सी से ट्रंक बरामद करके मायाराम के पास लाना था। उस दौरान वो उसे खोलकर उसमें से दो लाख रुपए निकालकर खुद हजम कर जाता तो उसे क्या खबर लगती। लेकिन मायाराम ने अपने आप से सवाल किया, उसे मालूम क्यों कर होता कि ट्रंक में दो लाख की अतिरिक्त रकम थी? अगर ऐसी कोई भांजी मारने की मंशा उसकी थी तो उसे एडवांस में मालूम होना चाहिए था कि ट्रंक में पाँच नहीं सात लाख रुपए बंद थे। अपने पोर्शन में दाखिल होने की जगह वो फिर सड़क पर आ गया। एक पब्लिक टेलीफोन से उसने मॉडल टाउन फोन किया। नीलम लाइन पर आई तो वो बोला, मैं बोल रहा हूँ, अब क्या है सुबह सवेरे? नीलम भुनभुनाई। एक जरूरी बात है, इसलिए फोन किया। क्या जरूरी बात है? वो लड़की अपनी ड्यूटी पर चली गई। नहीं, अभी घर में ही है। तेरे करीब ही है। नहीं, अपने कमरे में है। आज का अखबार पढ़ा? हाँ, पढ़ा। उसमें ट्रंक की खबर छपी है। पढ़ी? हाँ, पढ़ी। रकम पाँच से सात लाख कैसे हो गई? मैं खुद हैरान हूँ। जरूर गलती से ऐसा छप गया होगा। गलती से नहीं छपा, और अखबारों में भी सात लाख छपा है। कमाल है, रकम क्या जादू के जोर से बढ़ गई? तूने सूटकेस में कितनी रकम रखी थी? ये भी कोई पूछने की बात है? पांच लाख। पक्की बात? पूछता है पक्की बात। मेरे पास तेरे जैसे वाहियात कमीने आदमी पर लुटाने के लिए पैसा नहीं है, वो भी खामखा, बिना वजह। तो तूने ट्रंक में पांच लाख ही रखे थे? हाँ। किसी के सिखाए पढ़ाए तो ऐसा नहीं कह रही? किसके? किसी के भी। अरे किसके?
मेरे जोड़ीदार के। वो कौन हुआ? मायाराम खामोश रहा। हल्लो। नीलम की व्यग्र आवाज आई, सब पर लड़ गया ही। वो चिट्ठी कहाँ है? मायाराम बोला, जो मैंने तुझे भेजी थी। पड़ी होगी घर में कहीं। उसे तलाश कर और उसके साथ मुझे अल्पना सिनेमा के सामने मिल। मैं अभी वहां के लिए रवाना हो रहा हूँ। लेकिन मायाराम ने जानबूझकर लाइन काट दी। Asterisk asterisk asterisk. विमल मुबारक अली से मिला। क्या खबर है? विमल बोला। हाशमी को कल कुल्लू रवाना कर दिया था। काम में, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, कोई अड़ंगा न आया तो आज ही शाम को लौट आएगा। बढ़िया। मैंने लंगड़े के काल की बाई वाले शगल की नस पकड़ी है। अच्छा, क्या जाना? जिन तीन चार ऐसी बाइयों की वो सोबत करता है, उनका अपना एक ग्रुप है। यानी कि एक को जान जाने पर बाकियों को जान जाना आसान होता है। उन्होंने निजामुद्दीन में एक फ्लैट ठीक किया हुआ है, जहां से कि वो वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में आपरे ऑपरेशन करती हैं, ऑपरेट करती हैं। वही होटल में वो तभी जाता है जब कोई बाई ऐसी जिद करे, जबकि फ्लैट खाली न हो, जबकि वहां और लड़कियां अपने क्लाइंट्स वो एंटरटेन कर रही हों। वही मेरा खबरी ऐसीच बोला, एंटर का टेन कर रही हो। आगे। कल लंगड़ा निजामुद्दीन वाले फ्लैट पर नहीं पहुंचा था, एक से ज्यादा दिन का नागा उसे नागवार गुजरता है, इसलिए आज जरूर पहुंचेगा। उन्हीं बाइयों में से किसी एक के पास? जाहिर है। मुबारक अली, आज उसकी लाटरी निकलेगी। आज उसे एक नई बाई मिलेगी। ऐसा? हाँ। कौन है वो? उसका नाम सीमा है। बहुत खूबसूरत है, बहुत नौजवान है, बहुत कमसिन है, लेकिन बहुत बिगड़ी हुई है। अपने कालगल के धंधे से ऐसी संतुष्ट है जैसे जिंदगी का बहुत बड़ा काम कर रही हो। खोटी अक्ल की मिसाल होगी। बिल्कुल। शायद तुझे उसकी याद हो। गुरबख्शलाल की नए साल की पार्टी में उसकी फरीदाबाद वाली कोठी में मेहमानों को एंटरटेन करने के लिए लड़कियों का जो रेवड़ वहां जमा था, सीमा उनमें से एक थी।
जिसको मोनिका की तरह सुधरने के लिए तेरी माली इमदाद की पेशकश नाकबूल थी। जो अल्लामारी कहती थी कि छह लाख कौन सी बड़ी रकम थी। इतना तो वो छह महीने में कमा लेगी। वही लंगड़े की उस तक पहुँच कैसे होगी? पहुँच बनानी होगी। सीमा को देखकर खुद ही लंगड़े की लार न टपकी तो बाकी कालगल से कहलवाना होगा कि उनमें से कोई भी फ्री नहीं थी, इसलिए वो सीमा पर राजी हो। ऐसा क्यों कर होगा? कुशवाहा करेगा। अब तक वो सीमा को तलब कर चुका होगा। आगे उस बाबत जो मेरी मंशा है, उस पर अमल कुशवाहा के ज़रिए होगा। बाप, मेरी अक्ल मोटी। पन जो मैं समझा वो ये कि तू उस बाई को, सीमा को, लंगड़े पर, वो क्या कहते हैं अंग्रेज़ी में, थोपना माँगता है। ऐसी है। विमल विनोदपूर्ण स्वर में बोला। मेरी ज़ुबान बोलता है। मुबारक अली भी हंसा पन क्यों? ताकि वो लंगड़ा तेरी ज़ुबान में फिट हो जाए ऐसा। हाँ। फिर क्या वांदा है? कोई वांदा नहीं। अब तू मुझे लोटस क्लब लेके चल। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। मायाराम की टैक्सी मॉडल टाउन पहुँची तो उसने नीलम को अल्पना के सामने सड़क पर एक पेड़ के नीचे पहले से मौजूद पाया। उसने उसके करीब टैक्सी रुकवाई। तत्काल ड्राइवर उतरकर एक ओर चल दिया। मायाराम उसे पहले ही ऐसा ही समझा कर लाया था। उसने नीलम की ओर टैक्सी का दरवाज़ा खोल दिया और उसे भीतर आ बैठने का इशारा किया। नीलम झिझकती हुई उसकी बगल में पिछली सीट पर आ बैठी और अप्रसन्न भाव से बोली, क्या आफत आ गई जो? क्यों खामखा लाल पीली हो रही है सवेरे सवेरे? तेरे जैसा खरदिमाग आदमी नहीं देखा मैंने। बोलता था पास नहीं फटकूँगा, फोन नहीं करूँगा। हालात बदल गए हैं। अब क्या हो गया है? अब मुझे लगता है कि वो मेरा वहम था कि कोई तेरी निगरानी कर रहा था। वहम था तो चिट्ठी लाई है। मायाराम उसकी बात काटकर उतावले स्वर में बोला। नीलम ने हाथ में थमा लिफाफा उसके मुँह पर मारने की कसर न छोड़ी।
मायाराम ने लिफाफे में से चिट्ठी निकली। सरसरी निगाह उसे सब कुछ सामान्य लगा, लेकिन जब उसने जेब से रीडिंग ग्लासेज निकालकर नाक पर चढ़ाए और फिर उसका मुआयना किया तो उसे उसमें समाहित विसंगति तत्काल दिखाई दी। चिट्ठी में फेरबदल किया गया है। वो धीरे से बोला, क्या? पाँच को काट कर सात किया गया है। अरे, क्या कह रहे हो? ये तीसरी लाइन देख जहाँ की रकम का जिक्र है। पाँच लाख की रकम का जिक्र है। यहाँ पाँच को काट कर सात कर दिया गया है। नीलम ने उचक कर चिट्ठी पर निगाह डाली। पहले तो ऐसा नहीं था। वो सकपकाई सी बोली, पहले कब? जब ये चिट्ठी आई थी और मैंने इसे पढ़ा था। तूने इसे एक ही बार पढ़ा था। और क्या सौ बार पढ़ती? पढ़ के क्या किया था? लिफाफे में वापस डालकर अलमारी में रख दी थी और क्या किया था? तब के बाद अभी निकाली? हाँ। लेकिन दोबारा न पढ़ी? न। यानी कि तुझे खबर नहीं कि पाँच लाख की मांग सात लाख की बना दी गई थी? न, बिल्कुल भी नहीं। फिर तूने ट्रंक में सात लाख रुपए क्यों कर रखे? मैंने नहीं रखे। मैं क्यों रखती? खसमान खानिया, मुझे अगर ये गारंटी भी दी गई होती कि दो लाख रुपए तेरे अर्थी मुर्दे कलश के लिए थे, मैं तो भी ट्रंक में सात लाख रुपए न रखती क्योंकि और दो लाख रुपए मेरे पास न थे ने हैं। तू झूठ बोल रही है। क्या? तू किसी की शह पर झूठ बोल रही है? पागल हुआ है। जिसने इस चिट्ठी में हेराफेरी की है, पाँच को सात किया है, उसी ने तुझे धमका कर इस बात के लिए तैयार किया है कि पूछे जाने पर तू कभी कबूल न करे कि तूने ट्रंक में ज्यादा बड़ी रकम रखी थी। अरे खोटी अक्ल, जब कुरियर वाला बंद लिफाफा मेरे पास लाया जो कि मैंने खुद खोला तो कोई कैसे पाँच को सात। वो कुरियर वाला नहीं था। कौन कुरियर वाला नहीं था? जो तेरे पास ये चिट्ठी पहुंचा कर गया था। वो हरिदत्त पंत नाम का मेरा एक जोड़ीदार था जिसने कुरियर वाले का रोल अदा किया था। चिट्ठी उसके हवाले थी।
मेरे से चिट्ठी ले चुकने के और उसे तेरे तक पहुंचाने के बीच में वो जैसी भी हेराफेरी चाहता, चिट्ठी में कर सकता था। पूरा पूरा मौका हासिल था ऐसा करने के लिए उसे जिसका कि उसने फायदा उठाया। उसने रकम में बढ़ोतरी कर दी और साथ में तेरे को भी धमका कर खबरदार कर दिया कि तू बढ़ी हुई रकम का नाम न ले। पूछे जाने पर तू यही जिद पकड़े रहे कि तूने पांच लाख ही ट्रंक में रखे थे। लेकिन ये बात खुलने वाली नहीं थी, अगरचे की बकिस्मती से कल ट्रंक हाथ से न निकल गया होता। ऐसी सहूलियत कर थी मुझ बेवकूफ ने उसके लिए कि पहले ट्रंक उसी के हाथ में लगना था। वो बड़े इत्मीनान से उसमें से दो लाख रुपए पार करके अपनी अंटी में दबाता, अपेक्षित पांच लाख रुपए मुझे लाकर देता और उसमें भी हिस्सा मांगता। खबर अखबार में न छप गई होती तो मुझे सात जन्म खबर न लगती कि ट्रंक में पांच नहीं सात लाख रुपए थे। नीलम खामोश रही। अब तो कबूल कर कि ट्रंक में तूने पांच की जगह सात लाख रुपए रखे थे और ऐसी कोई नौबत आ जाने पर फालतू रकम का नाम भी न लेने के लिए तुझे धमकाया था। खाम खा मैं ऐसी कोई बात कबूल नहीं कर सकती जो कि सच नहीं है। तो क्या जादू के जोर से रकम पांच से सात लाख हो गई? पता नहीं कैसे हो गई, लेकिन मेरे किए नहीं हुई। तू नहीं मानेगी। तू मेरे जोड़ीदार की खातिर मेरे से बाहर जाएगी? तू कमला हो गया है, सठिया गया है। तू एक बार अपनी जुबान से कबूल कर कि मेरे जोड़ीदार ने तुझे बरगलाया है, मैं साले का खून कर दूंगा। कर दे, फिर फांसी से बचने के लिए खुद भी गोली मारना, मुझे खुशी होगी। मायाराम ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। मैं चलती हूँ। नीलम अपनी तरफ के दरवाजे की तरफ हाथ बढ़ाती हुई बोली। अभी कहाँ चलती है? तत्काल मायाराम डपट कर बोला, अभी बात तो पूरी होने दे। अब क्या कसर रह गई? बहुत कसर रह गई। अभी मेरा असल काम तो हुआ ही नहीं। असल काम? रकम कहाँ मिली मुझे? वो तो थाने में जमा है, पेपर में लिखा तो है, जाके ले आ। मैं? क्या मुश्किल काम है, जाके थानेदार को बोलना कि तू ब्लैकमेलर है और वो रकम ब्लैकमेल का हासिल थी। वह खुशी खुशी तुझे ट्रंक सौंप देगा। क्या बकती है तू? क्या बकता है?
तूने कहा था कि तू सुमन को कनाट प्लेस थाने भेजने की बाबत सोचेगी। ऐसा तूने रकम की कोई खोज खबर लगे बिना करना था। अब तो ये बात पक्की है कि रकम कनाट प्लेस थाने में है। तू उस लड़की को थाने भेज। वो इतनी बड़ी रकम की अपने पास मौजूदगी का क्या जवाब देगी? मेरा जवाब वही है जो मैंने कल भी दिया था। जवाब सोचे, तू सोचे, कला चोर सोचे, मुझे इससे कोई मतलब नहीं। मेरी तरफ से भले ही बोल देना कि वो तुम दोनों की धंधे की कमाई है। मुँह नोच लूंगी, पटकी पैनिया। मैं तेरी गालियों का बुरा नहीं मानता। पहले भी कभी माना हो तो बोल। मेरे लिए तेरी गाला भी घी की नाला है। लेकिन एक बात गांठ बांध ले। रकम बारामद न होना तेरा नुकसान है, मेरा नहीं। जब तक रकम मुझे नहीं मिल जाती, मेरी डिमांड अपनी जगह कायम है। नीलम खामोश रही। मैंने जो कहना था, कह दिया। आगे तू जाने, तेरा काम जाने। मैं फिर फोन करूंगा। जैसे हालत बने, वैसी मुझे खबर कर देना। अब जा। नीलम टैक्सी में से उतर गई। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। अशरफ के साथ टैक्सी पर सवार विमल खड़क सिंह मार्ग पहुंचा। पीछे पैसेंजर की जगह बैठने के स्थान पर वो आगे अशरफ के साथ मौजूद था। अशरफ ने हनुमान मंदिर के सामने टैक्सी रोकी तो एकाएक उसकी निगाह अशरफ के जूतों पर पड़ी। कितनी ही देर वो उनका मुआयना करता रहा। क्या देख रहे हैं? अशरफ तनिक विचलित स्वर में बोला। तेरा जूता देख रहा था। काफी मजबूत और ड्यूरेबल मालूम होता है। मामूली जूता है। अशरफ लापरवाही से बोल। कितने नंबर का है? सात। मेरे ख्याल से तुझे नया जूता पहनना चाहिए, यही ठीक है, जनाब। नहीं ठीक। यहां से फारिग होते ही अपने लिए नया जूता खरीद। लेकिन और पुराना मुझे दे। आपको दूं? हाँ। आप क्या करेंगे इसका? पहन कर देखूंगा। शायद मुझे फिट आ जाए। आप मजाक कर रहे हैं या किसी और को? किसी और को। मैं समझ गया। हुक्म सिर माथे ना। मैं आज ही नया जूता खरीदूंगा। बढ़िया। विमल टैक्सी से उतरा।
जैसा कि पूर्व निर्धारित था, सुमन मंदिर के प्रवेशद्वार की सीढ़ियों के सामने मौजूद थी। विमल उसके करीब पहुंचा। सुमन ने उसका अभिवादन किया। सब ठीक से याद है, विमल बोला। सुमन ने सहमति में सिर हिला दिया। एक बार फिर दोहरा देता हूँ, गौर से सुन, ठीक है? दो मिनट उसने विमल का मोनोलॉग सुना, फिर पैदल चलते वो दोनों करीब ही स्थित कनाट प्लेस थाने पहुंचे। अशरफ जो कि विमल के साथ आया था, उनके पीछे पीछे टैक्सी चलाता थाने पहुंचा। विमल के संकेत पर उसने थाने के कंपाउंड में टैक्सी खड़ी कर दी और उसी में बैठा रहा। ड्यूटी ऑफिसर के माध्यम से विमल और सुमन एसएचओ के ऑफिस में पहुंचे। अभिवादनों के आदान प्रदान के बाद विमल बोला, मेरा नाम अरविंद कौल है, ये सुमन है। हम ट्रंक के सिलसिले में यहाँ आए हैं। कौन सा ट्रंक? जानबूझकर अनजान बनता एसएचओ बोला। सात लाख की रकम वाला वो ट्रंक जिसकी आज अखबारों में खबर छपी है। वो ट्रंक कल शाम इनकी नादानी से टैक्सी में रह गया था। खबर अखबारों में छपी है। उसे पढ़कर कोई भी जवान लड़की उसकी क्लेमेंट बन सकती है। दुरुस्त फरमाया आपने। तो जिस टैक्सी ड्राइवर की टैक्सी में ट्रंक रह गया था, वो इस वक्त बाहर मौजूद है। कैसे पहुंच गया? मैं तलाश करके लाया। वो अपने कल शाम के पैसेंजर की शिनाख्त कर सकता है। आपने पटा लिया होगा उसे। किस लिए? ताकि वो आपके कहे किसी भी गलत लड़की की शिनाख्त कर दे। उसे क्या फायदा? कोई फायदा आपने सुझाया होगा, कोई लालच दिया होगा उसे। रकम में कोई हिस्सेदारी मुकर्रर की होगी उसकी। उस रकम में जो कि ट्रंक में है। जाहिर है वो उस रकम में हिस्सेदार बनने की सोचेगा जो कि कल पूरी की पूरी उसके कब्जे में थी, जिसकी वो चाहता तो किसी को हवा भी न लगने देता। एसएचओ सकपकाया। ऐसा कहकर आप उसकी ईमानदारी पर थूक रहे हैं जनाब। कहाँ है वो? बाहर कंपाउंड में अपनी टैक्सी में बैठा है। एक हवलदार को भेजकर उसने अशरफ को बुलवाया। इस मेम साहब को पहचानते हो? एसएचओ उसे घूरता हुआ बोला।
हाँ साहब, तत्काल अशरफ तत्पर स्वर में बोला, ये वही है जो कल शाम मेरी टैक्सी में सवार थी, जो अपना ट्रंक मेरी टैक्सी में भूल गई थी। पक्की बात? जी हाँ। कहाँ उतरी थी ये? मैरीना होटल के सामने। इन्होंने मुझे भाड़ा चुकता कर दिया था और दस मिनट इंतजार करने को कहा था। दस मिनट में ये नहीं लौटी थी तो मैं वहां से रवाना हो गया था। तब मुझे पता लगा था कि ये पीछे अपना ट्रंक छोड़ गई थी। कैसे मालूम है कि ट्रंक इन्होंने छोड़ा था? क्या पता ट्रंक इनसे पहले तुम्हारी टैक्सी में सवार हुए पैसेंजर का हो। ऐसा होता तो इनकी जगह वो पैसेंजर यहाँ हाजिरी भर रहा होता। एस एच ओ हकबकाया। और फिर मैंने इन्हें इन्हें उस ट्रंक के साथ मेरी टैक्सी में सवार होते देखा था। अखबार के दफ्तर क्यों पहुंच गए? सीधे थाने क्यों न आए? साहब अशरफ की आंखों में धूर्तता की चमक आई और गायब हो गई। तब मेरी छापे में फोटो कैसे छपती? बस यही वजह थी। मैं पुलिस वालों का खौफ खाता हूँ। थाने अकेले आने से डर गया था। एसएचओ कुछ क्षण अशरफ को घूरता रहा और फिर सुमन की तरफ आकर्षित हुआ, आप मैरीना क्यों गई थी? मुझे वहां एक सहेली से मिलना था। वो मिली? नहीं। सहेली का इंतजार दस मिनट से तो ज्यादा ही किया होगा, क्योंकि कम किया होता तो ये अभी टैक्सी में बैठा आपके लौटने का इंतजार कर रहा होता। मैंने बीस मिनट इंतजार किया था। ये कब सूझा था कि ट्रंक टैक्सी में रह गया था? जब मैं के जी मार्ग पर पहुंची थी, जहां की गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन का ऑफिस है, जहां की ये ट्रंक मैंने पहुंचाना था। अपने तभी थाने का रुख क्यों न किया? क्योंकि मुझे इस टैक्सी ड्राइवर के मॉडल टाउन मेरे घर लौटने की उम्मीद थी, जहां से कि इसने मुझे टैक्सी में बिठाया था। तूने एसएचओ फिर अशरफ की तरफ घूमा, ऐसा क्यों न किया? क्योंकि अशरफ बड़ी मासूमियत से बोला, मुझे याद नहीं रहा था कि इन्हें कहाँ से बिठाया था। क्या? सारा दिन पैसेंजर ढोता हूँ साहब, क्या याद रहता है कि कौन किधर से बैठा? लेकिन ये याद रहता है कि कौन किधर उतरा? वो भी नहीं याद रहता। ये मैडम इसलिए याद रही क्योंकि कोई और सवारी उठाने से पहले ही मेरी ट्रंक पर निगाह पड़ गई थी। इन्हें ढूंढने की कोशिश क्यों नहीं की?
की? बराबर की। मैरीना के रिसेप्शन से जाकर दरियाफ्त किया। कनाट प्लेस के सारे आउटर, इनर और मिडल सर्कल में टैक्सी लेकर खूब गोल गोल घूमा, लेकिन ये मुझे कहीं दिखाई न दी। तभी इनसे नाउम्मीद होकर मैंने हिंदुस्तान टाइम के दफ्तर का रुख किया था। क्योंकि तुझे अखबार में फोटो छपवाने का शौक था? हाँ साहब। बाहर जाके बैठ। अशरफ सलाम करके वहां से रुखसत हो गया। आप एसएचओ सुमन की तरफ संबोधित हुआ। गायब ख्याल ज्यादा है या लापरवाह ज्यादा है? जी। सुमन सकपकाई सी बोली। इतनी बड़ी रकम के मामले में आपने ये जिम्मेदारी दिखाई कि उसे टैक्सी में छोड़कर चल दी? जवाब देने की जगह सुमन रोने लगी। विमल ने उसका कंधा थपथपाकर उसे आश्वासन दिया। रकम का क्या किस्सा है? एसएचओ बोला, इतनी बड़ी रकम आपके पास क्यों थी? भाई साहब ने दी थी। विमल की तरफ संकेत करती सुमन आसे स्वर में बोली। एसएचओ विमल की तरफ घूमा। रकम गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन की है। विमल बोला, जहां की मैं अकाउंटेंट की नौकरी करता हूं। ये मेरा विजिटिंग कार्ड, ये मेरा आई कार्ड। एसएचओ ने एक सरसरी निगाह दोनों चीजों पर डाली। इतनी बड़ी रकम आपके पास भी क्यों थी? वो बोला। क्योंकि मैं अकाउंटेंट हूं। क्योंकि ऐसी, इससे बड़ी, इससे कहीं बड़ी रकमें ढोना मेरी नौकरी का हिस्सा है। आपकी नौकरी में ये आपकी सहायक है। जी नहीं। तो कल दोपहर बाद एकाएक मेरी तबीयत खराब हो गई थी। मैंने ये रकम मॉडल टाउन के ही गैलेक्सी के एक डीलर से कलेक्ट की थी, लेकिन तबीयत खराब हो जाने की वजह से मैं गैलेक्सी जाने की जगह रकम के साथ घर लौट आया था। आप मॉडल टाउन में रहते हो? जी हाँ, डी नौ में। ये आपके साथ रहती है? जी हाँ। सगी बहन है ये आपकी? जी नहीं। मोह बोली। इस दुनिया में इसका कोई नहीं, इसलिए हमारे साथ रहती है। रकम आपने इन्हें क्यों दी? गैलेक्सी के ऑफिस में पहुंचाने को दी। यह जनपद पर एम टी एन एल के ट्रंक एक्सचेंज में ऑपरेटर की नौकरी करती है। कल इसकी रात की ड्यूटी थी, ये उधर जा रही थी, इसलिए रकम को गैलेक्सी पहुंचाने के लिए ट्रंक मैंने इसे सौंप दिया था। बड़े अच्छे तरीके से जिम्मेदारी निभाई इन्होंने अपनी। उसमें मेरी भी गलती थी। क्या?
मैंने इसे ये नहीं बताया था कि ट्रंक में इतनी बड़ी रकम थी। मैंने इसे सिर्फ ट्रंक को ले जाकर गैलेक्सी के दफ्तर में छोड़ आने के लिए कहा था। गैलेक्सी का दफ्तर रात को भी खुलता है? जी नहीं, लेकिन कुछ स्टाफ रात नौ बजे तक बैठता है। हूँ। तो ये रकम उस कंपनी की है जिसमें कि आप अकाउंटेंट हैं? जी हाँ। वहां से इस बात की तस्दीक होगी? यकीनन होगी। गैलेक्सी के मालिक शिवशंकर शुक्ला इस वक्त तक ऑफिस पहुंच चुके होंगे। आप फोन पर उनसे बात कर सकते हैं। आप कीजिए। एसएचओ मेज पर पड़े दो टेलीफोनों में से एक उनकी तरफ सरकाता हुआ बोला और उन्हें यहाँ बुलाइए। विमल ने फोन किया। पांच मिनट में शुक्ला थाने पहुंच गया। क्या बात है? उसने विमल से पूछा। विमल ने बताया। रकम गैलेक्सी की है। शुक्ला रौब से बोला। उसकी बाबत कैसी भी कोई तसल्ली करनी है, मेरे से कीजिए। मेरे अकाउंटेंट कॉल की बाबत कैसी भी कोई तसल्ली करनी है, मेरे से कीजिए। कोई खाना पूरी करनी है तो कीजिए और रकम मुझे सौंपिए। आपको? इस लड़की को, मेरे अकाउंटेंट को, किसी को भी। एसएचओ खामोश रहा। कम ऑन। शुक्ला उतावले स्वर में बोला, snap out of it, I don't have all day for this petty matter. This is not a petty matter. SHO तीखे स्वर में बोला। It is. रकम थाने पहुंच गई तो ये आपकी नहीं हो गई। आप सिर्फ कस्टोडियन हैं इस रकम के। मौजूदा हालात में आपकी कस्टडी की अब जरूरत नहीं रही, इसलिए वापस कीजिए इसे। लेकिन एसीपी कौन है आजकल यहाँ? पहले तो सक्सेना साहब थे, अब भी वही हैं, लेकिन जहां तक मुझे याद पड़ता है इसी थाने में बैठते हैं। जी हाँ, लेकिन सक्सेना इज माय फ्रेंड। इस डिस्ट्रिक्ट का डीसीपी मनोहर लाल भी मेरा फ्रेंड है। Come call, come young lady, let's not waste time here, we will speak to ACP. उसकी कोई जरूरत नहीं। And if found necessary to DCP, even to commissioner himself. बोला न, उसकी कोई जरूरत नहीं। Then dispense with the red tape, Mr. Inspector. I told you, I am a busy man.
आप जा सकते हैं। जो खाना पूरी करनी है वो हम आपके अकाउंटेंट से करा लेंगे। That's more like it. Thank you very much. Call. Sir. Vimal तत्पर स्वर में बोला। फारिग होकर रकम के साथ सीधे ऑफिस पहुंचना। Yes sir. दोबारा कभी ऐसे कंपनी की रकम आगे अपने किसी सगे संबंधी की सौंपी तो मुझे तुम्हें डिसमिस करना पड़ेगा। दोबारा ऐसी गलती नहीं होगी sir. Galaxy has employed you, not your family. I understand sir. You better do. शान के साथ चलता शुक्ला वहां से रुखसत हो गया। सुपुर्दगी की कार्यवाही सब इंस्पेक्टर करेगा। एसएचओ घंटी बजाता हुआ बोला, दस मिनट लगेंगे, कोई बात नहीं। विमल बोला। घंटी के जवाब में हवलदार आया तो उसने सुमन को सब इंस्पेक्टर के पास भेज दिया। पीछे एसएचओ और विमल अकेले रह गए। तुम्हारी नौकरी जाते जाते बची, एसएचओ हंसता हुआ बोला। वो तो है। विमल भी हंसा। बड़ी रकम का मामला है। वो भी है। इस बात पर इधर के लोगों का कोई चाय पानी होना चाहिए। शुक्ला साहब के सामने बोलना था। एक ही बात है। और फिर क्या पता वो बड़े साहबान एसपी, डीसीपी के चाय पानी में ही विश्वास रखते हों। क्या चाहते हो? एसएचओ ने दोनों हाथों की सारी उंगलियां उसके सामने फैलाई। विमल ने एक आहसी भरी और धीरे से बोला, कुत्ता राज बिठालिए मुड़ चक्की चट्टे। क्या? इंस्पेक्टर उसे घूरता हुआ बोला, क्या कहा? कुछ नहीं। विमल ने सौ सौ के नोटों की एक गड्डी अपने बैग से निकालकर उसके सामने मेज पर डाल दी। कोई और सेवा? इतनी काफी है। एसएचओ संतुष्ट स्वर में बोला। फिर पलक झपकते गड्डी मेज पर से गायब हो गई। Asterisk asterisk asterisk. Mayaram Kashmiri gate पहुंचा तो उसने पंत को चाल के सामने की राहदारी में चहलकदमी करता पाया। कहाँ चले गए थे सवेरे सवेरे उस्ताद जी? पंत अचरज से बोला। ऐसे ही जरा हवा खाने गया था। मायाराम अनमने स्वर में बोला। टैक्सी पर? तू जानता है मैं चल नहीं सकता। ऐसे अकेले तो पहले कभी कहीं नहीं गए। वो चिट्ठी जो तू कुरियर वाला बन के नीलम को पहुंचा के आया था, क्या हुआ उसे?
कैसे पहुंचाई थी? बंद का बंद लिफाफा दे आया था उसे। और क्या करता? खोल कर पढ़ी नहीं? लो, मेरे सामने तो तुमने वो चिट्ठी टाइप की थी। तुम टाइप कर रहे थे और मैं तुम्हारे सिरहाने खड़ा पढ़ रहा था। क्या भूल गए? नहीं, भूला तो नहीं, पर सोचा शायद कोई खास बात फिर से पढ़ने का मन कर आया हो। क्या खास बात? या दुरुस्त करने का? अरे क्या बात? तू बता। उस्ताद जी क्यों खामखा पहेलियां बुझा रहे हो? मायाराम खामोश रहा। एकाएक तुम्हारे तेवर बहुत बदले बदले नजर आने लगे हैं। उस्ताद जी साफ बोलो, क्या है तुम्हारे मन में? लड़के, मैंने उम्र भर कुल जहान को धोखा दिया है, अब इस उम्र में कोई मुझे धोखा दे, ये मुझे क्यों कर बर्दाश्त होगा? कौन धोखा दे रहा है तुम्हें? अक्लमंद को इशारा ही काफी होता है। वो औरत? तुम्हारा मतलब है उसकी मजाल हो गई तुम्हें धोखा देने की? उसकी कैसे हो जाएगी? गर्दन नहीं मरोड़ दूंगा। तो और कौन धोखा दे रहा है? सोच, समझ। अरे कुछ समझाओ तो समझना। बाजू हट, मुझे अपने पोर्शन में जाने दे। खड़ा खड़ा थक गया हूं। पंत एक तरफ हटा। मायाराम बैसाखियां ठकठकाता अपने पोर्शन की ओर बढ़ चला। नेत्र सिकोड़े पंत उसे जाता देखता रहा। फिर कुछ सोचकर वो भी उसके पीछे पीछे चल दिया। मायाराम दरवाजे का ताला खोलकर भीतर दाखिल हुआ तो उसने भी उसके पीछे भीतर कदम डाला। क्या है? मायाराम रूखे स्वर में बोला। उस्ताद जी, ऐसे बेएतबारी से काम नहीं चलता। किसने कहा बेएतबारी की बाबत कुछ? हर बात मुंह जुबानी ही नहीं कहनी पड़ती। देख, मैं थका हुआ हूँ, मेरा दिमाग न चाट, मुझे आराम करने दे। क्यों थके हुए हो सवेर सवेरे? कहाँ गए थे? मायाराम ने जवाब न दिया। अच्छा, अब आगे की बात तो बोलो। आगे की क्या बोलूं? आगे क्या प्रोग्राम है? वो औरत थाने से माल निकलवा लेगी।
क्या पता निकलवा लेगी या नहीं निकलवा लेगी। शाम को पता करेंगे। वो सुबह दूसरी लड़की को थाने भेजने को बोल रही थी। इतना तो पता करना था कि उसने ऐसा किया या नहीं। वो भी शाम को पता करेंगे। अब तू यहाँ से जा ताकि मैं आराम कर सकूँ। चेहरे पर असंतोष और झुंझलाहट के भाव लिए पंत वहाँ से टला। मायाराम के मिजाज में एकाएक आई तब्दीली उसकी समझ से बाहर थी। Asterisk asterisk asterisk. Suman model town पहुँची। उसने एक विजेता के से भाव से नीलम को ट्रंक दिखाया। मिल गया? नीलम हैरानी से बोली। और क्या? सुमन शान से बोली। इतनी आसानी से? आसानी से तो नहीं। उस टैक्सी ड्राइवर ने मेरी शनाख्त की, तभी मिला। वो वहाँ था? इत्तफाक से मेरी मौजूदगी में पहुँच गया था। ये तो कमाल हो गया। ऊपर से थानेदार शरीफ था। भला था। आम पुलिसियों जैसा नहीं था। उसने रकम की बाबत कोई सवाल न किया। किया था। तो तूने क्या जवाब दिया? मैंने कहा कि गोल मार्केट की कोविल हाउसिंग सोसाइटी में मेरी माँ का छोड़ा एक फ्लैट था जिसकी कि मुझे ज़रूरत नहीं थी, इसलिए मैं उसे बेच रही थी और वो फ्लैट की एडवांस पेमेंट थी। उसने खरीदार की बाबत सवाल न किया। किया। मैंने प्रदीप का नाम ले दिया कि वो ही खरीदार था। प्रदीप से नीलम भली भांति परिचित थी। ओ, वो प्रदीप को फोन करता तो? उसने नहीं किया था। लेकिन करता तो? करता तो माकूल जवाब मिलता क्योंकि प्रदीप को जवाब की बाबत सब समझा कर ही मैं थाने गई थी। ओ सुमन, तूने तो कमाल कर दिया। अपने आप ही हो गया। रकम चौकस है? हाँ। थाने वालों ने मुझे सौंपने से पहले मेरे सामने गिनी थी। ओ, लेकिन मैंने तो इस ट्रंक में पाँच लाख रुपए रखे थे। दो थाने वालों ने अपनी तरफ से मिला दिए होंगे, मजाक मत कर। आप भी छोड़ो ये किस्सा। कोई खाना वाना बनाया हो तो बोलो। भूख से जान निकल रही है। उस विषय पर नीलम फिर न बोली। Asterisk asterisk asterisk. Haridatt Pant Mayaram के व्यवहार से बहुत नाखुश था।
सारा दिन पंत इसी बाबत सोचता रहा था कि क्यों एकाएक मायाराम उससे इशारों वाली जुबान बोलने लगा था। इतना वो बाखूबी समझ सकता था कि उसकी शिकायत, उसकी रंजिश का मरकज वो रकम थी जो पता नहीं कैसे पाँच से सात लाख हो गई थी। उसने मायाराम का ये इशारा भी देर सवेर समझा था कि रकम में हुए रहस्यपूर्ण इजाफे के पीछे उसे शक था कि उसका हाथ था और यह कि वो किसी तरीके से अतिरिक्त रकम को खुद पार कर जाने का इरादा रखता था। जो कि झूठ था। जो कि बेबुनियाद झूठ था। अब उसके दिल से बार बार आवाज उठने लगी थी कि मायाराम से उसकी जुगलबंदी लंबी नहीं चलने वाली थी। सवा दो लाख की जो रकम तीन किश्तों में उसे हासिल हो चुकी थी, उसमें अब कोई बातरतीब इजाफा नहीं होने वाला था। उसे इस बात का अफसोस था कि नीलम नाम की उस औरत को ब्लैकमेल करने की जो बुनियाद थी, उस पर पूरा पूरा कब्जा मायाराम का था। वो कोई ऐसा हथियार नहीं था जो कि जिस किसी के भी हाथ में आ जाता, वो उसे इस्तेमाल कर लेता। वो बात न होती तो अब तक वो भी मायाराम को वैसे तेवर दिखा चुका होता जैसे कि अब मायाराम उसे दिखा रहा था। अब कैसे वो अपनी तरफ से मायाराम का मन साफ करे? कोई सीधी बात तो वो करता ही नहीं था। वो तो इशारों की जुबान बोलता था जिसे समझने की कोशिश में वो कोई गलत मतलब निकालता तो रंजिश और बढ़ती, सही मतलब निकालता तो मायाराम शेर हो जाता और कहता कि देखा, मैं कहता था। शाम को एक बार फिर उसने उस्ताद जी का मिजाज भांपने का फैसला किया। वो उसके पास पहुंचा। उसने मायाराम को एक हाथ में शीशा और दूसरे हाथ में कैंची लिए बड़े यत्न से अपनी दाढ़ी तराशते पाया। कहाँ की तैयारी है उस्ताद जी? वो मीठे स्वर में बोला। तफरीह की, मायाराम बोला। कल नहीं जा सके इसलिए उतावले हो रहे हो, यही बात है। लेकिन अभी तो बहुत वक्त है, अभी तो दिन भी नहीं ढला। जल्दी तैयार हो जाने में कोई हर्ज है? नहीं तो। हर्ज कैसा? तो फिर लगता है पहले कहीं और भी जाने का इरादा है। और कहाँ? आपको मालूम हो। आज मैंने एक ही जगह जाना है और वहां भी अपने टाइम पर ही जाऊंगा। आते जाते इधर चक्कर लगाते रहना। वो किस लिए? तस्दीक के लिए कि टाइम के टाइम ही यहां से निकला। तौबा उस्ताद जी, पता नहीं क्यों एकाएक कोई और ही जुबान बोलने लगे हो। कैसे आया?
पता करने आया था कि रकम की वापसी की बाबत मॉडल टाउन में कोई पूछताछ की या नहीं। अभी नहीं की। करो न, ताकि सस्पेंस दूर हो। तू फिक्र न कर, मैं कर लूंगा। कब कर लोगे? बोला न, कर लूंगा। कर ही तो नहीं चुके हो? क्या? पूछताछ भी और वसूली भी। मायाराम ने कैंची वाले हाथ को रोककर घूरकर उसे देखा। उसने पंत को विचलित होता न पाया तो बोला, मैं तेरे जैसा नहीं हूं। मैं कैसा हूं? अपने दिल से पूछ। फिर लगे पहेलियां बुझाने। मायाराम खामोश रहा। उस्ताद जी पंत एकाएक सख्ती से बोला, इशारेबाजी बहुत हो चुकी। कैसी इशारेबाजी? मायाराम बोला, तुम्हें पता है कैसी इशारेबाजी? अरे कैसी इशारेबाजी? तुम समझते हो चिट्ठी में पांच को सात मैंने बनाया था। तुझे क्या पता है मैं क्या समझता हूँ? अब इतना भी नादान नहीं मैं। मायाराम खामोश रहा। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। पंत बोला, न करना सूझा, न सूझता तो करता। ठीक है फिर, जैसे तुम मेरे पर शक कर रहे हो वैसे मैं भी तो तुम्हारे पर शक कर सकता हूँ। तू शक कर सकता है? तू कौन सा शक कर सकता है? मैं भी तो सोच सकता हूँ कि चिट्ठी में पांच को सात तुमने बनाया। तेरा दिमाग खराब है। मुझे ऐसी हेराफेरी की क्या जरूरत थी? मैं बड़ी रकम का तमन्नाई होता तो पहले ही बड़ी रकम न लिख लेता। पहले लिख लेते तो मुझे उसकी खबर होती। खबर होती तो मैं बड़ी रकम में हिस्सेदार होता। बात चुपचाप चल जाती, ट्रंक थाने न पहुंच गया होता तो तुम सात लाख वसूलते और पांच लाख में हिस्सा बंटाते। ऊपर के दो लाख साफ ही अकेले हड़प जाते। मायाराम भौचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। इसे कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। फिर वो विषभरे स्वर में बोला, अच्छा। पंत तिलमिलाया, ये मेरी शराफत है जो मैं तेरे साथ हिस्सा बटाता हूँ। मायाराम बोला, तो ये तेवर है? मायाराम खामोश रहा।
खैरात नहीं देते हो, उस्ताद जी, उजरत देते हो। साल भर तुम्हें लाश की तरह ढोया है मैंने। अभी भी ढो रहा हूँ। मैं न होता तो चंडीगढ़ में पुलिस के हाथों तो पड़ते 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 पहले उस प्लाट में ही पड़े दम तोड़ चुके होते जहां कि तुम मुझे लुंच पुंछ अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें गिनते पड़े मिले थे। अपने मुर्दा जिस्म में जिंदगी की फूंक मारने वाले से ऐसी नाशुक्री बातें करोगे तो जहन्नुम में भी जगह नसीब नहीं होगी। मैंने क्या नाशुक्री बात की है? दे नहीं रहा तुझे तेरा हिस्सा? दे रहे हो लेकिन ऐसे दे रहे हो जैसे फांसी लग रही हो। वहम है तेरा। और फिर ये मेरी। सुना? मेरी शराफत है कि मुझे एक चौथाई का हिस्सा कबूल है। वरना क्यों होना चाहिए मेरा हिस्सा छोटा? क्यों नहीं होना चाहिए बराबर का हिस्सा? क्योंकि क्योंकि जेब में रखो अपनी क्योंकि और मेरी सुनो सुनो और गौर करो। क्या सुनूं? अरे, जब मैंने तुम्हारे मुकर्रर किए छोटे हिस्से को खुशी से कबूल किया, जब मैंने पहले लालच न किया और बड़े हिस्से की मांग न की तो अब भला क्यों लालच करूंगा? वो भी धोखे से, यारमारी करके। है इस बात का कोई जवाब तुम्हारे पास? मायाराम परे देखने लगा। मैंने तुम्हें उस्ताद कह दिया तो सच में ही उस्ताद समझने लगे अपने आप को। इत्तफाक से बात खुल गई तो अपनी करतूत मेरे मत्थे मढ़ने पर आमादा हो गए। हरिदत्त तक मैं कसम खा कर रहता हूँ, मैंने चिट्ठी में पांच को सात नहीं बनाया। मैं भी कसम खा कर कहता हूँ कि मैंने भी ऐसा नहीं किया। फिर क्या है? फिर बात खत्म हो गई। अरे, दिल से खत्म करो तो खत्म हो गई ना। बात को टालने के लिए ऐसा कहा तो क्या कहा? मायाराम खामोश रहा। पंत कितनी ही देर अपलक उसे देखता रहा। ठीक है फिर। आखिरकार वो भुनभुनाता सा बोला। आगे जैसा प्रोग्राम हो, बोल देना। वो यहां से बाहर निकल गया। अब उसका दिल गवाही देने लगा था कि मायाराम का नई रकम में उसके साथ पहले की तरह हिस्सा बंटाने का कोई इरादा नहीं था। क्या वो रकम हासिल कर भी चुका हो सकता था? कैसे? वो उस औरत को या उस दूसरी लड़की को रकम के साथ वहां तलब कर सकता था या खुद मॉडल टाउन जा सकता था।
सुबह गया तो था कहीं वो। क्या पता मॉडल टाउन ही गया हो। लेकिन वहाँ की निगरानी। निगरानी वाली बात अब या उसे बेबुनियाद लगने लगी थी और या फिर उसे उसकी कल जैसी परवाह नहीं रही थी। अब क्या करे वो? उसकी अक्ल ने उसे यही जवाब दिया कि सबसे पहले तो उसे ये मालूम होना चाहिए था कि रकम की क्या पोजीशन थी। वो अभी थाने में ही थी या वो वापस मॉडल टाउन पहुँच चुकी थी। कैसे मालूम हो? तत्काल उसे एक तरकीब सूझी। वो चाल से बाहर निकला और एक करीबी पीसीओ पर पहुँचा। उसने डायरेक्टरी इंक्वायरी से कनाट प्लेस थाने का नंबर दरियाफ्त किया और उस पर कॉल लगाई। दूसरी ओर से उत्तर मिला तो वो रौब से बोला, हिंदुस्तान टाइम्स से बोल रहे हैं। एसएचओ साहब से बात कराइए। एसएचओ साहब इस वक्त थाने में नहीं है। जवाब मिला। उनकी जगह जो भी कोई जिम्मेदार आदमी हो, उससे बात कराइए। मेरे से कीजिए। आप कौन? एडिशनल एसएचओ। एएसएचओ साहब, चीफ एडिटर साहब जानना चाहते हैं कि सात लाख की जिस रकम की खबर हमारे आज के अखबार में छपी है, इसकी क्या पोजीशन है? वो रकम उसके मालिकान के सुपुर्द की जा चुकी है। अच्छा। जी हाँ। टैक्सी की वो पैसेंजर ही सुबह थाने पहुँच गई थी जिससे कि वो रकम कल टैक्सी में छूट गई थी। मुनासिब शिनाख्त और सुपुर्दगी की कार्यवाही के बाद ट्रंक उसे सौंप दिया गया था। गुड। थैंक यू एसएचओ साहब। उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर टांग दिया। यानी कि दोबारा हथियाई जाने के लिए रकम फिर सर्कुलेशन में थी। पाँच की जगह सात लाख की रकम। मायाराम अभी 28 लाख रुपए और बटोरने का जुगाड़ करे तो कहीं जाकर उसे इतनी रकम का हिस्सा मिले। वो भी तब जब उसकी नीयत न बदल जाए। क्यों न वो मायाराम से पहले उस रकम पर काबिज होने की कोशिश करे? मायाराम ने अगर झूठ नहीं बोला था तो आज तो उसका कुछ करने का इरादा मालूम नहीं होता था। आज तो उसका किसी हाई प्राइस्ड कालगर्ल के पहलू में गर्क होने का ही वन पॉइंट प्रोग्राम मालूम होता था। कैसा अय्याश था कमबख्त। यही एक काम था जिस पर पैसा लुटाने में उसे कोई गुरेज नहीं होता था।
क्या करे वो? क्या कदम उठाए वो मायाराम से पहले सात लाख की उस रकम पर काबिज होने के लिए? वो सोचने लगा। फिर धीरे धीरे एक योजना की रूपरेखा उसके जेहन पर उभरने लगी। कालबैज बजी। चैप्टर तीन। नन्हे सूरज के पहलू में लेटी टीवी देखती नीलम उठकर खड़ी हुई। सूरज उस घड़ी गहरी नींद सो रहा था। सुमन उस वक्त घर में थी, लेकिन वो भी अपने बेडरूम में सोई पड़ी थी। की आवाज उसने बहुत धीमी की हुई थी ताकि सोने वालों की नींद में खलन न पड़ता। उसने रिमोट से टीवी को ऑफ किया और बाहर प्रवेशद्वार पर पहुंची। उसने दरवाजे को थोड़ा खोलकर बाहर झांका तो सामने उस शख्स को खड़ा पाया जो स्वयं को कुरियर सर्विस वाला बताकर वहां मायाराम की चिट्ठी पहुंचाने आया था और जिसका नाम मायाराम ने शायद हरिदत्त या श्रीदत्त पंत बताया था। क्या है? वो अप्रसन्न भाव से बोली, फिर कोई चिट्ठी लाए हो? नहीं। पंत धीरज से बोला, जुबानी संदेशा। क्या? भीतर आने दो। वहीं से बोलो। कोई देख लेगा। और फिर मैंने दो फिक्रों की बात नहीं कहनी तुम्हें। कुछ समझाना भी है। क्या समझाना है? ऐसे ही बोलो। रास्ता छोड़ो नहीं तो। क्या नहीं तो? नहीं तो मैं जाता हूँ और जाकर उस्ताद जी को बोलता हूँ कि तुम्हारी उनका संदेशा सुनने में कोई दिलचस्पी नहीं। नीलम हिचकिचाई। मैं सिर्फ दो मिनट लूंगा। आओ। वो एक तरफ हटती हुई बोली। पंत उसके पहलू से गुजरा और उससे पहले ड्राइंग रूम में जाकर सोफे पर ढेर हो गया। नीलम उसके करीब पहुंची। उसने एक सशंक निगाह पिछले दरवाजे की ओर डाली और फिर बोली, क्या है? जो कहना जल्दी कहो। मायाराम को मालूम है, पंत धीरे से बोला कि रकम थाने से वापस यहाँ पहुंच गई है। तो तुमने रकम उसके पास पहुंचानी है। मैंने? हाँ। पिछली बार रकम किसी और के हाथ भेजी थी तो खामखा इतना घपला हो गया था। मायाराम नहीं चाहता कि इस बार फिर ऐसा कुछ हो, इसलिए ये जिम्मेदारी इस बार तुम्हें खुद निभानी होगी। क्या करना होगा?
उसने खास तौर से कहलवाया है कि ये जहमत आखिरी बार की है। इस बार के बाद वो फिर कभी तुम्हें अपनी सूरत नहीं दिखाएगा। ऐसा था तो वही आकर रकम ले जाता। वो नहीं आ सकता। उसे अभी भी अंदेशा है कि यहाँ की निगरानी हो रही है। वो किसी की निगाहों में नहीं आना चाहता। किसी ने उसे रकम के साथ पकड़वा दिया तो इतनी बड़ी रकम की अपने पास मौजूदगी की जवाबदेही उसके लिए मुश्किल होगी। रकम के मामले में वो तुम्हारा नाम तो गा नहीं। या तुम चाहोगी कि वो तुम्हारा नाम ले? नहीं नहीं। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए रकम उसके पास तुम्हें कहीं पहुंचानी होगी, कहाँ? झंडेवालान। उसके सामने रानी झांसी रोड के पार मोतिया खान डंप स्कीम के नाम से जाने जाने वाले इलाके में एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही है। उस बिल्डिंग का नाम इरोज अपार्टमेंट्स है और इस नाम का बोर्ड उसके सामने लगा हुआ है। बिल्डिंग तेरह मंजिल तक उठ चुकी है और अभी बीस तक जाएगी। आज रात साढ़े नौ बजे उसकी तेरहवीं मंजिल पर मायाराम तुम्हें तुम्हारा इंतजार करता मिलेगा। तेरहवीं मंजिल पर किस लिए? नीचे क्यों नहीं? इमारत के सामने क्यों नहीं? उसे अंदेशा है कि कोई तुम्हारे पीछे लगा लगा वहां पहुंच जाएगा। ऐसा होगा तो इतनी ऊंचाई से ऐसा कोई शख्स उससे छुपा नहीं रहेगा। वो उसे फासले से ही दिखाई जाएगा। उसे कोई तुम्हारे पीछे लगा दिखाई दिया तो फिर वो वहां नहीं रुकेगा। वो तुमसे मिले बिना चुपचाप वहां से खिसक जाएगा। बेवकूफी की बात है ये। खामखा एक सीधे साधे काम को उलझाने वाली बात है। मैं क्या कहूँ? उसने जैसा मेरे को बोला, मैंने आगे बोल दिया। लेकिन आसान तरीके पर अमल करना चाहती हो तो ऐसा करो, ट्रंक मुझे दे दो, मैं उसे आगे मायाराम तक पहुंचा दूंगा। मुझे कोई ऐतराज नहीं। प्रत्याशा में पंत का दिल जोर से उछला। मेरी मायाराम से इस बाबत बात कराओ। वो कहेगा कि मैं ट्रंक तुम्हें दे दूं तो मैं दे दूंगी। ओ, बात कराओ। नहीं हो सकती। कैसे हो सकती है? मैं रूबरू बात कराने को नहीं कह रही। टेलीफोन पर बात कराओ। नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती?
वो टेलीफोन पर उपलब्ध नहीं है। वो घर से निकल चुका है। बीच में वो कहाँ जाएगा, मुझे नहीं मालूम। अब वो साढ़े नौ बजे इरोज अपार्टमेंट्स की तेरहवीं मंजिल पर ही पहुंचेगा। मैं वहां जाने से इनकार कर दूं तो तुम मेरे इनकार की उसे कैसे खबर करोगे? कैसे भी नहीं। वो ही नाउम्मीद होकर वापस लौट आएगा। इसलिए भगवान के लिए इनकार न करना। वो भड़क जाएगा। भड़क जाएगा तो कोई ऐसा कदम उठा बैठेगा जो कि तुम्हें बहुत भारी पड़ेगा। अजीब मुसीबत है। संदेशा मैंने दे दिया। पंत एकाएक उठ खड़ा हुआ, अब मैं जाता हूँ। आगे तुम जानो तुम्हारा काम जाने। मायाराम जाने उसका काम जाने। तुम वहां जाके उसे खबर कर दो कि मैं रात के वक्त ऐसी जगह आने को तैयार नहीं। मैं नहीं कर सकता। उसने मुझे उस जगह के करीब भी फटकने से मना किया है। मैं उस्ताद जी को नाराज नहीं कर सकता। मुसीबत का पिटारा है गोलीवर्जना उस्ताद जी। पंत तनिक हंसा और फिर दरवाजे की ओर बढ़ चला। दरवाजा बंद करने की खातिर नीलम उसके पीछे गई। दरवाजा बंद करके वो घूमी तो वहीं थमक कर खड़ी हो गई। ड्राइंग रूम के पिछले दरवाजे की चौखट पर सुमन खड़ी थी। तू तो सोई पड़ी थी। नीलम के मुंह से निकला। अब क्या सोई ही रहती? सुमन बोली, रात तो पड़ रही है। कब जागी? अभी। यहाँ कब से खड़ी है? अभी दो सेकंड पहले आई। ओ, कौन था ये आदमी? कोई नहीं। वही पहले वाला, भाई साहब वाला, कोई नहीं। और क्या कोई नया खसम था मेरा? सुमन हंसी। बहुत नुक्ताचीनी करने लगी है आजकल तू। अरे नहीं। जा, जाके चाय बना। सहमति में सिर हिलती सुमन घूमकर किचन की ओर बढ़ चली। मोतिया खान। वो मन ही मन दहरा रही थी इरोज अपार्टमेंट्स। तेरहवीं मंजिल। साढ़े नौ बजे। हूँ। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। साढ़े सात से थोड़ी देर पहले सजा धजा मायाराम पंत के कमरे में पहुंचा। पंत उस वक्त कुर्ता पाजामा पहने था और पलंग पर अधलेटा सा बैठा टीवी देख रहा था। मायाराम को आया पाकर उसने रिमोट से टीवी ऑफ कर दिया। चल दिए अपने खास ठिकाने, उसकी सद्धज देखकर पंत रंगीन स्वर में बोला।
हाँ। मायाराम मुस्कराया, आ चल, आज तुझे भी लेके चलता हूँ। मुझे भी लेके चलते हो? सिर्फ बीस हजार लगेंगे। लड़की ऐसी चिकनी की हाथ लगाए मैली हो। शुक्रिया, मैं बीस हजार नहीं खर्च सकता। खर्च सका नहीं या खर्चना नहीं चाहा? इधर एक ही बात है, बीस हजार पूरी रात की फीस होती है। चल, मैं तेरा दस में काम बनवाता हूँ। दस में क्या मिलता है? दो घंटे की तफरीह। परी जैसी लड़की के साथ वो भी कम नहीं होती। तुम्हारी तफरीह तुम्हें ही मुबारक हो। अरे, पैसे का आनंद न उठाया तो क्या फायदा कमाने। उस्ताद जी, मुझे चिकनी लड़की नहीं चाहिए। मेरा काम खुरदरी से ही चल जाता है, जो कि पाँच सौ रुपए लेती है। तू तू पागल है। तू फाइव स्टार होटल के लजीज खाने में और ढाबे के टुकड़ों में फर्क नहीं समझता। फर्क तुम्हें ही मुबारक हो उस्ताद जी। मायाराम हंसा। लिहाज सुबह ही लौटोगे? पंत सावधान स्वर में बोला। नहीं, जल्दी लौट आऊंगा। आज मिनी तफरीह का प्रोग्राम है, दस हजार वाला। हाँ, तेरा क्या प्रोग्राम है? मैंने तो होटल से खाना मंगाया है, खाते ही सो जाऊंगा। वजह? आज मूड और तबीयत दोनों खराब है। क्या मंगाया? तंदूरी चिकन, मटर पनीर, नान। घूंट लगाया? अभी नहीं। उसका भी मूड नहीं है आज। उसका तो मूड बराबर है। वो क्या है कि चिकन का इंतजार था। बोतल निकाल, एक पैग मुझे दे। पंत ने सहमति में सिर हिलाया। मायाराम का मिजाज उसकी समझ से परे था। ऐसा घड़ी में तोला घड़ी में माशा जैसा मिजाज उसने पहले तो कभी नहीं दिखाया था। उसने बोतल निकालकर दो पैक तैयार किए और मायाराम के साथ चीयर्स बोला। तभी होटल का वेटर एक ट्रे उठाए वहां पहुंचा। उसने ट्रे को उन दोनों के बीच मेज पर रख दिया और उस पर से अखबार हटाकर उसे गुच्छा मुच्छा करके अपने साथ ले गया। सिर्फ एक बोटी। मायाराम तंदूरी चिकन की ओर हाथ बढ़ाता हुआ बोला, सारा खा लो उस्ताद जी, और आ जाएगा।
वक्त नहीं है। आठ से पहले मुझे निजामुद्दीन पहुंचना है। साढ़े सात बज भी गए हैं। मर्जी तुम्हारी। मायाराम ने सच में ही एक ही बोटी खाई, अपना विस्की का गिलास खाली किया और उठ खड़ा हुआ। मैं छोड़कर आऊं? पंत उठने का उपक्रम करता हुआ बोला। नहीं, जरूरत नहीं। मायाराम बोला, टैक्सी तक ही तो जाना है। कभी कभी करीब से टैक्सी नहीं मिलती। मैं छोड़ आता हूँ। चाल के सामने से न मिली तो दूर से टैक्सी भी ला दूंगा। लेकिन तेरा खाना कहीं भागा नहीं जा रहा। लौट के खा लूंगा, ठीक है फिर। पंत उसे टैक्सी पर सवार करा के आया। यूं मायाराम को टैक्सी ड्राइवर को निजामुद्दीन चलने के लिए कहते उसने अपने कानों से सुना। वो वापस लौटा। उसने एक पैग और पिया। खाना खत्म किया और फिर उठकर खड़ा हो गया। तभी वेटर वापस लौटा और खाली ट्रे उठा कर ले गया। तब बड़े इत्मीनान से पंत ने अपने अभियान के लिए तैयार होना शुरू किया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। साढ़े आठ बजे नीलम तैयार होने लगी। तब साड़ी की जगह उसने चुस्त शलवार कमीज को तरजीह दी। कहीं जाने की तैयारी है? सुमन ने सहज भाव से पूछा। हाँ। नीलम गंभीरता से बोली, जो काम कल अधूरा रह गया था उसे आज पूरा करना है। यानी कि ट्रंक को फिर कहीं पहुंचना है। हाँ। आज भी ये काम मैं क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि कल तू काम को ठीक से नहीं कर सकी थी। अब उन लोगों को तेरे से एतराज है, इसलिए आज ये जिम्मेदारी मुझे भुगतानी पड़ेगी। मैं भी साथ चलूंगी। पागल हुई है। पीछे सूरज के पास कौन रहेगा? ओ, मैं चलती हूँ। सवा दस या बड़ी हद साढ़े दस तक लौट आऊंगी। मशीनी अंदाज से सुमन ने सहमति में सिर हिलाया। नीलम कोठी से बाहर निकली, काली एम्बेसडर पर सवार हुई और फिर उसे ड्राइव करती वहां से रवाना हो गई। सुमन लपक कर टेलीफोन पर पहुंची। उसने एक मोबाइल फोन का नंबर डायल किया।
हाँ। तत्काल दूसरी ओर से प्रदीप की आवाज आई। आ जाओ। सुमन व्यग्र भाव से बोली, साथ में एक टैक्सी लेकर आना। प्रदीप जिसने की करीबी मार्केट से ही आना था, जहां कि वो सुमन की एसओएस कॉल सुनने के लिए मौजूद था, दो मिनट में कोठी पर पहुंच गया। वो अपनी मोटरसाइकिल पर सवार था और मोटरसाइकिल के पीछे पीछे एक टैक्सी आ रही थी। सुमन उसे सड़क पर खड़ी मिली। प्रदीप एक कोई 28 साल का सुंदर युवक था, एमबीबीएस डॉक्टर था, स्थानीय लोहिया अस्पताल में नौकरी करता था और नौकरी के साथ ही एमडी की तैयारी कर रहा था। सुमन के बॉयफ्रेंड के तौर पर नीलम भी उसे जानती थी। प्रदीप ने खुद उसे बताया था कि एमडी की पढ़ाई खत्म होते ही वो सुमन से शादी का इरादा रखता था। पीछे बच्चे का ख्याल रखना, सुमन व्यग्र स्वर में बोली। मैं भी साथ चलूं तो? तुम साथ चल सकते होते तो मुझे खुशी होती, लेकिन नीलम की गैरहाजिरी में यहाँ किसी न किसी का बच्चे के पास ठहरना जरूरी है। तू ठहर जा और जो काम तू करने जा रही है वो तू मुझे समझा दे। अब टाइम नहीं। वापस कब लौटोगी? साढ़े दस से पहले। नीलम से पहले। मैं चली, मुझे तेरी फिक्र रहेगी। मैं अभी भी कहता हूँ कि उसकी बाकी की बात सुमन ने न सुनी। वो झपट कर टैक्सी में सवार हुई और ड्राइवर से बोली, झंडेवालान, रानी झांसी रोड, जल्दी। टैक्सी तत्काल आगे को दौड़ी। वो नहीं जानती थी कि वो उसी डीएल एक टी चार नौ सात नौ नंबर की टैक्सी पर सवार थी जिस पर कि वो पिछले रोज सवार हुई थी। कोई फर्क था तो ये कि टैक्सी में अशरफ की जगह वली मोहम्मद ने ले ली थी और अशरफ पीछे वली के जुड़वा अली मोहम्मद के साथ ठहर गया था। अलबत्ता सुमन का ध्यान इस ओर न गया कि वो कल वाली टैक्सी पर ही सवार थी। चला भी जाता तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं था, क्योंकि तब वली मोहम्मद ही इस जवाब के साथ उसकी जिज्ञासा को शांत कर सकता था कि वो किराए पर चलने वाली टैक्सी थी जिसका कभी इस हाथ तो कभी उस हाथ पहुंच जाना आम बात थी जो कि रोज वाकया हो सकती थी।
सुमन को क्योंकि नीलम की मंजिल मालूम थी इसलिए उसके पीछे लगना जरूरी नहीं था। वो रूट भी पकड़ना जरूरी नहीं था जिस पर नीलम कार चलाती आगे बढ़ रही थी। उसकी टैक्सी ने झंडेवालान पहुंचने के लिए राणा प्रताप बाग, अशोक विहार, आनंद पर्वत, रोहतक रोड वाला रूट पकड़ा जिससे सुमन को उम्मीद थी कि वो नीलम से जल्दी इरोज अपार्टमेंट्स में पहुंच सकती थी। पर ऐसा न हो सका। गंतव्य स्थान तक पहुंचने पर उसने नीलम की काली एम्बेसडर को बनती इमारत से परे रानी झांसी रोड के करीब खड़े पाया। उस घड़ी वहां मुकम्मल सन्नाटा और अंधेरा था और नीलम का कहीं नामोनिशान नहीं मिल रहा था। टैक्सी से उतर कर वो इमारत के करीब पहुंची। तेरह मंजिल तक उठ चुकी उस इमारत में आरसीसी के कालम, बीम और छतें ही दिखाई दे रही थी। ग्राउंड फ्लोर एक पहलू को छोड़कर कहीं कोई पार्टीशन वाल अभी नहीं बनी थी। इमारत की बाउंड्री वाल की तामीर अभी नहीं हुई थी, इसलिए उस तक चारों दिशाओं में से किसी भी तरफ से पहुंचा जा सकता था। जो और बात उसने नोट की वो यह थी कि इमारत में सीढ़ियों के दो सेट थे। सीढ़ियों का एक सिलसिला इमारत के फ्रंट में था और दूसरा पिछवाड़े में। लिफ्ट के लिए वेल उठती इमारत के साथ साथ बनता जा रहा था, लेकिन अभी तक लिफ्ट लगी नहीं थी। आसपास कहीं कोई सिक्योरिटी गार्ड, कोई दरबान नहीं दिखाई दे रहा था। नीलम या तो इमारत की तेरहवीं मंजिल पर पहुंच चुकी या फिर अभी वो सीढ़ियों पर ही कहीं थी। हिचकिचाते हुए उसने भी सामने की सीढ़ियों पर पांव डाला और फिर वो दबे पांव सीढ़ियों चढ़ने लगी। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। ट्रंक उठाए नीलम तेरहवीं मंजिल पर पहुंची। वहां ऐसा सन्नाटा था कि उसे अपनी उखड़ी सांसों की वजह से तेज हुई दिल की धड़कन भी नगाड़े की तरह बजती लग रही थी। वहां के अंधेरे में पैन होती उसकी निगाह अपने सामने फिरी। कहीं कोई नहीं था। कोई है? फिर वो हिम्मत करके बोली। तत्काल एक पिलर के पीछे से एक साया निकला। साये ने दो ही कदम आगे बढ़ाए तो नीलम समझ गई कि वो मायाराम नहीं था। कौन? वो हौसला करके बोली। एंड टाइम पर पहुंची। साया बोला।
नीलम ने वो आवाज साफ पहचानी। वो पंत नाम का मायाराम का जोड़ीदार था जो दो बार उसके लिए हरकारे का काम कर चुका था। श्रीदत्त पंत। फिर भी उसने पूछा। हरिदत्त। जवाब मिला हरिदत्त पंत। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हारा इंतजार। मायाराम कहाँ है? वो नहीं आया। तुम कैसे आ गए? तुम तो कहते थे कि उसने तुम्हें इस जगह के करीब भी फटकने से मना किया था। मना करने से कोई मना हो जाता है। तुम तो कहते थे कि तुम उसे नाराज नहीं कर सकते थे। वो हंसा। है कहाँ मायाराम? किसी चिकनी जनानी के साथ लेटने गया है। उसकी फीस भर के। बेवकूफ। मुफ्त के माल को छोड़कर फीस भरने जाता है। सामने नौ नकद नहीं दिखाई देते, तेरह उधार के टो लेने जाता है। क्या बकते हो? वो फिर हंसा। लगता है तुम्हें पहले से मालूम था कि मायाराम यहाँ नहीं आने वाला था। यही समझ लो। तुमने मुझे गलत संदेशा दिया। तुमने धोखे से मुझे यहाँ बुलाया। ऐसा ही है कुछ कुछ। मायाराम तुम्हारी अच्छी खबर लेगा। देखते हैं बीबी कि कौन किसकी खबर लेता है। मैं जाती हूँ। अरे अरे, ऐसे कैसे चली जाएगी? ट्रंक तो देती जा। तुझे किस लिए? क्योंकि मैं यहाँ हूँ। और इस घड़ी सिर्फ ट्रंक ही नहीं, तू भी मेरे हवाले है। क्या? मत मारी हुई है उस्ताद जी की। दो घंटे के दस हजार भरते हैं, सारी रात के बीस हजार भरते हैं। मेरा काम तो फ्री हो जाएगा। क्या बता है? सैकड़ों वाला मजा ही चख पाया आज तक। आज जरा हजारों का मजा चखूंगा। क्या मतलब है तेरा? ट्रंक नीचे रख और इधर आके ठा करके मेरे कलेजे से लग जा, मतलब अपने आप समझ में आ जाएगा। तो ये इरादे हैं तेरे कमीने? है तो सही कुछ कुछ। वो फिर बड़े अश्लील भाव से हंसा, फिर उसने नीलम की तरफ कदम बढ़ाया। खबरदार! नीलम चिल्लाई, वहीं खड़ा रह। यहाँ न किसी को तेरी आवाज सुनाई देने वाली है और न तेरी हिमायत को कोई आने वाला है। समझी? तुझे रुपया चाहिए?
उसका अब क्या चाहना? वो तो समझ मिल गया। रुपए ने अब यहाँ से कहाँ जाना है? तो तू? तूने भी अब यहाँ से कहाँ जाना है? उसने फिर कदम आगे बढ़ाया। तू पछताएगा। नीलम चेतावनी भरे स्वर में बोली। रमता जोगी क्या पछताएगा? पंत अश्लील हँसी हंसता हुआ बोला, बस एक बार, सिर्फ एक बार खुश कर दे, फिर तू अपनी राह लगना, जोगी अपनी राह लगेगा। अगर जहन्नुम की राह नहीं लगना चाहता, नीलम एकाएक आतंकित भाव से चिल्लाई, वो वहीं रुक जा वरना। वरना तू क्या करेगी? गोली मार दूंगी। गोली मार देगी। पंत जोर से हंसा, कहती है गोली मार देगी। ठहर जा साली, रुक जा वरना। पंत बगोले की तरह उस पर झपटा। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। बारह मंजिल पार करने तक सुमन बुरी तरह से हाँफने लगी थी। उसे गारंटी थी कि नीलम ऊपर पहुंच चुकी थी क्योंकि अब उसे नीलम की आवाज और एक मर्दाना आवाज सुनाई देने लगी थी। आखिरी मंजिल के वो आधे रास्ते में ही थी कि एकाएक एक फायर की आवाज हुई। आवाज सुनते ही सुमन थमक कर खड़ी हो गई। क्या हो रहा था ऊपर? क्या उस शख्स ने, जिसके की वहां मिलने आई थी, नीलम को गोली मार दी थी? ऐसे में अब वो ऊपर पहुंचती तो उसे भी गोली मारी जा सकती थी। उसने वो अंदेशा झटक कर अपने जेहन से निकला और दौड़कर बाकी की सीढ़ियां भी पार कर गई। आगे अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर देखने पर उसे जो नजारा दिखाई दिया, उसने उसके छक्के छुड़ा दिए। गोली नीलम ने खाई नहीं थी, मारी थी। उसके हाथ में एक रिवाल्वर थमी हुई थी जिसकी नाल में से तब भी धुआं निकल रहा था। उससे कोई छह गज दूर फर्श पर औंधे मुंह एक व्यक्ति पड़ा था जो कि जाहिर था कि नीलम की चलाई गोली का शिकार हुआ था। सुमन लपक कर नीलम के करीब पहुंची। क्या हुआ? वो आतंकित भाव से बोली। ये ये नीलम ने उससे कहीं अधिक आतंकित भाव से गिरे पड़े व्यक्ति की ओर इशारा किया। आपने इसे शूट कर दिया? हाँ हाँ हाँ। क्यों? ये वो आदमी नहीं जिसे कि मैंने ट्रंक सौंपना था। इसने धोखे से मुझे यहाँ बुलाया था। मेरे से ट्रंक जबरन छीनना चाहता था। मेरी इज्जत पर हाथ डालना चाहता था। जान और माल की हिफाजत के लिए मजबूरन मुझे इस पर गोली चलानी पड़ी। ये है कौन?
इसका नाम हरिदत्त पंत है। ये उस शख्स का जोड़ीदार है जिसे कि मैंने ट्रक सौंपना था। वो कौन हुआ? उसका नाम मायाराम है, जो कि आपको ब्लैकमेल कर रहा है। नीलम खामोश रही। अब चुप रहने का क्या फायदा? दीदी, तकरीबन किस्सा तो मैं पहले से जानती हूँ। कैसे जानती है? नीलम हैरानी भरे स्वर में बोली। वो एक लंबी कहानी है, घर चलकर सुनाऊंगी। तू तू यहाँ कैसे पहुँच गई? इसका जवाब भी उस लंबी कहानी का हिस्सा है। तूने मेरा पीछा किया था? नहीं। तो फिर तुझे कैसे मालूम था कि मैं कहाँ थी और तूने कहाँ पहुँचना था? घर चलकर बताऊंगी। आप बताइए ट्रंक कहाँ गया? मेरे हाथ से छूट कर कहीं गिर गया। गिर गया? रिवॉल्वर संभालने के लिए मुझे ट्रंक छोड़ना पड़ा। अब पता नहीं कहाँ गिर गया। करीब तो कहीं दिखाई दे नहीं रहा। पता नहीं कहाँ गया। फ्लोर पर दीवारें तो कहीं है नहीं। लगता है नीचे कहीं जा गिरा। शायद। आप रिवॉल्वर मुझे दीजिए और चलिए यहाँ से। रिवॉल्वर तुझे दूं? हाँ। क्यों? क्योंकि आपने कुछ नहीं किया है। यहाँ जो कुछ हुआ है मैंने किया है। कल की तरह आज भी मैं ही ट्रंक लेकर यहाँ पहुंची थी। इसने मेरे से सुना आपने, मेरे से ट्रंक छीनना चाहा था और मेरी मेरी इज्जत लूटने की कोशिश की थी, इसलिए आत्मरक्षा के लिए इस पर गोली मैंने चलाई थी। सुन रही हैं आप? गोली मैंने चलाई थी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। गोली मैंने पहले यहां से हिलिए। ऊपर से कोई आ गया तो बहुत मुश्किल खड़ी हो जाएगी हम दोनों के लिए। पिछवाड़े की सीढ़ियों से चलिए ताकि कोई सामने से ऊपर आ रहा हो तो हमारा उससे आमना सामना न हो। साथ ही उसने उसके हाथ में थमी रिवाल्वर निकालकर अपने कब्जे में ले ली और उसकी बाह पकड़कर उसे पिछवाड़े की सीढ़ियों की तरफ धकेलना शुरू किया। नीलम उसके साथ घिसटती चली गई। तेरह मंजिलों की सीढ़ियों उतरकर वो दोनों नीचे पहुंची। कहीं कोई नहीं था। ट्रंक उन्हें कहीं दिखाई न दिया। कहाँ गया? नीलम के मुंह से निकला। कहीं भी गया। अब उसकी तलाश में यहां रुकना खतरे से खाली नहीं। लेकिन चलो।
दोनों सड़क पर पहुंची। वे वहां खड़ी काली एम्बेसडर में सवार हुई। नीलम ने तत्काल कार को सड़क पर दौड़ा दिया। वे मॉडल टाउन पहुंची। प्रदीप ने उन्हें दरवाजा खोला। प्रदीप, नीलम के मुंह से निकला, तुम यहाँ? मैंने बुलाया था। सुमन जल्दी से बोली, सूरज का ख्याल रखने के लिए। यानी कि तेरा पहले से इरादा मेरे पीछे आने का था? हाँ। क्यों? क्योंकि रात की घड़ी एक सुनसान जगह पर एक ब्लैकमेलर से मिलने आपका अकेले जाना मुझे हजम नहीं हुआ था। साथ ले जाने को आप तैयार नहीं थी, इसलिए मुझे आपके पीछे जाना पड़ा। तू क्या जानती है? कैसे जानती है? ये एक लंबी कहानी है, फिर सुनाऊंगी। फिलहाल आप आराम कीजिए। आइए। लगभग जबरदस्ती वो नीलम को उसके बेडरूम में लाई। फिर वो बाहर प्रदीप के पास पहुंची। इन्हें सीडेटिव का इंजेक्शन दे सकते हो? हाँ, प्रदीप बोला, मेरा विजिट बैग मेरी मोटरसाइकिल के बक्से में है, उसमें है सीडेटिव का इंजेक्शन। लेके आओ। लेकिन क्यों? सीडेटिव का इंजेक्शन किस लिए? मेरा दिल गवाही दे रहा है कि पुलिस किसी भी क्षण यहां पहुंच सकती है। खामखा। खामखा नहीं, उस ट्रंक की वजह से जिसमें सात लाख के नोट बंद थे और जो पीछे घटनास्थल पर ही कहीं छूट गया है। आज के अखबारों में उस ट्रंक की बहुत पब्लिसिटी हो चुकी है। पुलिस ने अगर वो ट्रंक बरामद कर लिया तो उन्हें ये समझते देर नहीं लगेगी कि उन्होंने कहाँ पहुंचना था। ओ सीडेटिव के हवाले होने की वजह से ये आज रात पुलिस को कोई बयान नहीं दे पाएंगी। कल दोपहर तक भी नहीं दे पाएंगी। गुड। होश में आने पर हो सकता है कि अपनी झंडेवालान वाली विजिट इन्हें एक सपना ही लगे। वो सब तो ठीक है, लेकिन तुम कत्ल का इल्जाम अपने सिर क्यों ले रही हो? इनकी तरफ से फोकस हटाने के लिए। शहीद हो रही हो? मुझे कोई ऐतराज नहीं। इस परिवार के मेरे ऊपर बहुत एहसान है। मैं इनके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। तुम जज्बाती हो रही हो। बहस छोड़ो, जाके अपना बैग लेकर आओ। प्रदीप मोटरसाइकिल में से अपना विजिट बैग निकाल कर लाया। फिर नीलम की नानुकर के बावजूद उसने उसे तगड़ा इंजेक्शन दे दिया। फिर दोनों बाहर बैठक में आ गए। गोली इन्होंने तुम्हारे सामने चलाई थी? प्रदीप ने पूछा।
मैंने दीदी को रिवाल्वर का घोड़ा खींचते तो नहीं देखा था, लेकिन गोली की आवाज़ सुनने के मुश्किल से पंद्रह सेकंड बाद जब मैं तेरहवीं मंजिल पर पहुँची तो धुआँ उगलती रिवाल्वर मैंने दीदी के हाथ में देखी थी और वो वो आदमी औंधे मुँह फर्श पर गिरा पड़ा था। अब बताओ गोली दीदी के सिवाय किसी और ने चलाई कैसे हो सकती थी? और तो कोई वहाँ था ही नहीं। ऊपर से दीदी ने खुद अपनी जुबानी कबूल किया था कि क्योंकि वो आदमी जोर जबरदस्ती पर उतर आया था, इसलिए मजबूरन उन्हें उस पर गोली चलानी पड़ी थी। इस बात की क्या गारंटी है कि वो मर ही गया था? गोली खाकर मरते ही हैं लोग। जरूरी नहीं। क्या पता गोली उसके किसी घातक स्थल पर न लगी हो। क्या पता गोली उसके कंधे बंधे पर लगी हो। क्या कहना चाहते हो? तुमने या नीलम ने इस बात की तस्दीक तो की नहीं होगी कि वो सच में मर गया था। वो औंधे मुंह फर्श पर पड़ा था। कोई हिलडुल नहीं थी उसके जिस्म में। मर ही गया होगा। शायद न मरा हो। शायद घायलावस्था में वो अभी भी वहां पड़ा हो और तिल तिल करके मर रहा हो। फिर पूछ रही हूं, क्या कहना चाहते हो? जब तक कि इस बात की तस्दीक न हो जाए कि वो मर चुका था, उसका खून अपने सिर लेना बेवकूफ़ी है। क्या पता वो मामूली घायल हुआ हो और तुम लोगों के वहां से लौट आने के बाद अपना घायल अंग संभाले वो भी उठकर चल दिया हो। ऐसा हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? होने को तो ये भी हो सकता है कि गोली उसे लगी ही न हो। वापिसी में इस बाबत मैंने दीदी से बहुत सवाल किए थे। वो कहती हैं कि गोली उसे निश्चित रूप से लगी थी। गोली लगने पर ही उसने अपना कलेजा थामा था और औंधे मुंह दीदी के सामने फर्श पर गिरा था। फिर तो मैंने अपनी पहली वाली बात ही दोहराता हूँ कि शायद गोली लगने से वो मरा न हो। वो सोचने लगी। तुम्हारा कत्ल का इल्जाम अपने सिर लेना मूर्खता है, क्योंकि अभी ये स्थापित नहीं हुआ है कि कत्ल हुआ है। गोली तो उसे जरूर लगी थी। जहां तक मैं समझती हूँ, इरादा कत्ल भी कत्ल जितना ही गंभीर अपराध होता है। वो ब्लैकमेलर है। अगर वो सिर्फ घायल हुआ है तो वो ही इस बाबत अपनी जुबान खोलना पसंद नहीं करेगा। कोई ब्लैकमेलर पुलिस का पचड़ा नहीं चाहता। समझी? हाँ। यही बात नीलम को भी समझाई जानी चाहिए थी। तूने नाहक उसे सीडेटिव का इंजेक्शन दिलवाया। अब समझा देंगे।
हाँ। उसे समझाना होगा कि वो जानती है कि उसने गोली चलाई थी लेकिन गोली घातक निकली थी, ये वो नहीं। तुम भी नहीं जानती हो। इसलिए जज्बाती होकर बढ़ बढ़ के मत बोलो। नाहक शहीद होने की कोशिश मत करो। सुमन खामोश रही। अब उसकी सूरत पर उलझन के भाव दिखाई देने लगे थे। मुझे मौका वारदात का पता ठीक से समझाओ, क्यों? सुमन सकपकाई सी बोली। मैं वहां होके आता हूँ। अगर नीलम की चलाई गोली घातक साबित हुई थी तो उसकी लाश अभी भी वहां पड़ी होगी। अगर वो वहां घायल अवस्था में पड़ा पाया गया तो? तो मैं चुपचाप उसके लिए मेडिकल एड का बंदोबस्त कर दूंगा। उसकी जान बच गई तो फिर ये कम से कम का केस नहीं होगा। कहीं लेने के देने न पड़ जाएं। कुछ नहीं होगा। दिन चढ़े तक उसकी किसी को खबर नहीं लगने वाली। वो वहां न हुआ तो? तो इसका मतलब होगा कि वो मामूली घायल हुआ था और बाद में खुद ही उठकर चल दिया था। ओ, मैं वहां ट्रंक तलाश करने की भी कोशिश करूंगा। ट्रंक मेरे हाथ लग गया तो फिर नीलम की तरफ या तुम्हारी तरफ कोई उंगली नहीं उठेगी। गुड। ट्रंक वहीं होगा। अंधेरे में हमें वो दिखाई नहीं दिया होगा। फिर हमें वहां से खिसकने की भी जल्दी थी। मेरे विजिट बैग में टार्च हमेशा रहती है। मैं टार्च साथ लेकर जाऊंगा। अब पता बोलो। सुमन ने न सिर्फ पता बोला, उसे वहां तक पहुंचने का रूट भी समझाया। Asterisk asterisk asterisk. Police control room में 100 फीट डायल किए जाने पर जवाब में बजने वाले कई टेलीफोन थे। उनमें ऑटोमेटिक स्विच ओवर की ऐसी व्यवस्था थी कि एक फोन बिजी होने पर इनकमिंग कॉल दूसरे पर ट्रांसफर हो जाती थी, दूसरा बिजी होने पर तीसरा बजने लगता था, फिर चौथा, पांचवां, छठा कोई भी फोन अपनी तरतीब के हिसाब से बजने लगता था। यूं 100 फीट नंबर के जरिए पुलिस तक पहुंचने के इच्छुक लोगों को अमूमन कभी बिजी टोन नहीं मिलती थी। 100 फीट नंबर बजा तो ड्यूटी पर तैनात एक हवलदार ने बजता फोन उठाया। हल्लो, वो बोला। पुलिस कंट्रोल रूम, दूसरी ओर से पूछा गया। हाँ, बोलिए। मैं आपको एक गंभीर वारदात की खबर देना चाहता हूँ। जो मैं कहूँ उसे गौर से सुनिएगा। मैं कोई बात दोहराऊंगा नहीं। पहले अपना नाम बोलो और ये बताओ कि फोन कहाँ से कर रहे हो।
रानी झांसी रोड के करीब मोतिया खान डंप स्कीम में इरोज अपार्टमेंट्स नाम की एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही है। उसकी तेरहवीं मंजिल पर हरिदत्त पंत नाम के एक आदमी की लाश पड़ी है। लाश पड़ी है। क्या हुआ उसे? सुनते रहिए। बीच में मत टोकिए। लेकिन तुम मरने वाला एक जराइम पेशा आदमी है, जिसके पिछले जुर्मों का लेखा जोखा आपके रिकॉर्ड में जरूर होगा। कश्मीर गेट की हसन मंजिल नाम की एक चाल जैसी इमारत के एक पोर्शन में वो रहता है। उसी चाल के सात नंबर पोर्शन में काशीनाथ नाम का एक शख्स रहता है, जो कि मरने वाले की जिंदगी में उसका जिगरी था। वो भी नॉन हिस्ट्री शीटर है, इसलिए मरने वाले से उसकी चोर चोर मौसेरे भाई जैसी सांठ गांठ थी। कत्ल की बाबत आपका काशीनाथ से सवाल करना काफी कारामद हो सकता है। कल इस इस काशीनाथ ने किया है। जाके दरियाफ्त कीजिए। कत्ल की नौबत क्यों आई? अच्छा सवाल है। जाके काशीनाथ के दर्शन कीजिए, शायद वो इसका बेहतर जवाब दे सके। लेकिन नमस्ते। लाइन कट गई। Asterisk asterisk asterisk. नीलम की एम्बेसडर कार चलाता प्रदीप रानी झांसी रोड पहुंचा। उसने कार सड़क पर ही खड़ी कर दी और एक खोजपूर्ण निगाह इरोज अपार्टमेंट्स की बनती इमारत पर दौड़ाई। कहीं कोई नहीं था। उधर मुकम्मल सन्नाटा था। गुड। सड़क छोड़कर उसने मैदान में कदम रखा और खामोशी से इमारत की तरफ बढ़ा। ट्रंक मिल गया, वो मन ही मन बोला तो लाश ही गायब कर दूंगा। फिर कोई सात जन्म ये स्थापित नहीं कर पाएगा कि वहां कोई कत्ल की वारदात हुई थी। अच्छा था कि वो बड़ी गाड़ी लेकर आया था। लाश को एम्बेसडर में ढोना आसान था। वो उसे जमुना के किसी उजाड़ पुल पर जैसे शांतिवन के पीछे बने पोंटून के पुल पर ले जा सकता था और लाश को जमुना में फेंक सकता था। नदी की बहती धारा के साथ लाश कहीं की कहीं पहुंच जाती। लाश जब तक पकड़ में आती तब तक हुलिया शनाख्त के काबिल न बचता। सामने की सीढ़ियों से वो इमारत में दाखिल हुआ। खामोशी से सीढ़ियों पर कदम रखता आखिरकार वो तेरहवीं मंजिल पर पहुंचा। उसने जेब से टार्च निकालकर जलाई और उसकी रोशनी को सावधानी से फर्श पर इधर उधर घुमाया।
एक स्थान पर पहुंचकर रोशनी का दायरा ठिठका। वो शख्स वहां मौजूद था। रोशनी के दायरे को उस पर केंद्रित किए प्रदीप उसके करीब पहुंचा। उसने झुककर उसका मुआयना किया। सुमन के कथनानुसार वो गोली खाकर मुंह के बल गिरा था, लेकिन लाश तब अपने एक पहलू के बल पड़ी थी। गोली उसकी छाती में ऐन दिल के ऊपर लगी थी। वो खुद डॉक्टर था, इसलिए जानता था कि यूं गोली लगने पर तत्काल मृत्यु निश्चित होती थी। यानी कि अब निश्चित रूप से वो कत्ल का मामला था। अब उसके सामने पहाड़ जैसा काम ये था कि उसने लाश को तेरह मंजिल नीचे ग्राउंड फ्लोर तक ढोना था। बड़े भीचे दृढ़ता से उसने लाश की तरफ हाथ बढ़ाया। तभी सड़क की दिशा में कहीं किसी वाहन के हेडलाइट्स की तीखी कौंध हुई। उसने तत्काल टार्च का स्विच ऑफ कर दिया और आंखें फाड़ फाड़ कर उधर देखा। पुलिस की एक जीप इमारत की तरफ बढ़ रही थी। वो घबरा गया। एकाएक पुलिस कैसे पहुंच गई वहां? कैसे भी पहुंची, बहरहाल उसका वहां लाश के साथ पकड़ा जाना उसके लिए भारी दुखारी का बायस बन सकता था। जीप इमारत के ऐन सामने आकर रुकी। वो लाश के करीब से हटा और पिछवाड़े की सीढ़ियों की तरफ लपका। पुलिस और पांच मिनट बाद आती तो वो लाश समेत पुलिस की गिरफ्त में होता। बच गए सीढ़ियां उतरता वो मन ही मन बोला। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। एक टैक्सी कश्मीर गेट हसन मंजिल के सामने जाकर रुकी। टैक्सी में मायाराम था। वो टैक्सी की पिछली सीट पर अलेटा सा पड़ा था और काफी हद तक नशे के हवाले था। उसकी आंखों में गुलाबी डोरे तैर रहे थे और होठों पर मुस्कराहट थी। रह रहकर उसे सीमा नाम की उस नई कालगर्ल की याद आ रही थी जो मुश्किल से बीस साल की और बहुत ही हसीन थी। निजामुद्दीन वाले फ्लैट पर उसे ये कहा गया था कि उस रोज सारी लड़कियां बुक थी, लेकिन एक नई लड़की के साथ उसे फिट किया जा सकता था जो कि शॉर्ट ड्यूरेशन के पंद्रह हजार लेती थी। मायाराम ने मजबूरन नई लड़की कबूल की थी, लेकिन बाद में उसकी ऐसी संतुष्टि हुई थी कि मन ही मन वो यह निश्चय कर भी चुका था कि आइंदा दिनों में जब भी उसका मूड होगा वो सीमा की सोबत की ही मांग करेगा।
वाह! क्या लड़की थी। कैसे कैसे करतब जानती थी। मुर्दे में जान फूंक सकती थी कमबख्त। आ गए, बाप। उसने हड़बड़ाकर सिर उठाया तो पाया कि टैक्सी ड्राइवर ड्राइविंग सीट पर मौजूद होने की जगह पिछली सीट का दरवाज़ा खोलता उसके सामने खड़ा था। आ गए? मायाराम उचक कर बाहर झांकता हुआ बोला। हाँ। बड़े यत्न से मायाराम टैक्सी से बाहर निकला। वो इतना नशे में था कि ड्राइवर ने उसे सहारा न दिया होता तो वो जरूर धराशायी हो जाता। मैं छोड़ के आता है, बाप। किधर जाने का है? सामने ही। हसन मंजिल में। सात नंबर पोर्शन में। मैं छोड़ के आता है, बैसाखियां। पीछू पहुंचा देगा। आओ। उसने मायाराम को सहारा दिया। सहारा क्या दिया, दाई बाह उसके गिर्द लपेटकर उसे एक तरह से गोद में ही उठा लिया। वो उसे चाल के भीतर की तरफ ले चला। चाल के ऑफिस की वाल क्लाक उस घड़ी ठीक पौने ग्यारह बजा रही थी। बहुत बढ़िया आदमी हो तुम। मायाराम झूमता सा बोला, क्या नाम है तुम्हारा? मुबारक अली, मुसलमान हो। अंग्रेज तो नहीं है, बाप। मायाराम हा हा करके हंसा। बढ़िया आदमी हो। मुबारक अली खामोश रहा। मुबारक अली के साथ ग्राउंड फ्लोर की लंबी राहदारी में चलता जब वो पंत के दरवाजे पर से गुजरा तो यह देखकर उसके नेत्र सिकुड़े की दरवाज़ा बंद था और उसे बाहर से ताला लगा हुआ था। कहाँ चला गया? उसके मुंह से निकला ये तो खाना खाते ही सो जाने वाला था। क्या बोला, बाप? मुबारक अली बोला। कुछ नहीं। तुम्हारे से नहीं बोला। मुबारक अली ने उसे सात नंबर पोर्शन के दरवाजे पर पहुंचाया। मायाराम ने दरवाजे का ताला खोलकर उसे धक्का दिया और भीतर जाकर रोशनी की। मैं बैसाखियां लाता है। मुबारक अली बोला। मायाराम ने सहमति में सिर हिला दिया। मुबारक अली टैक्सी पर वापस लौटा। उसने उसकी डिक्की खोलकर भीतर से कैनवस का बड़ा सा थैला बरामद किया। उसमें से अखबार में लिपटा एक पुड़ा बरामद किया और फिर अखबार को खोलकर टैक्सी के करीब फर्श पर रखा। अखबार में सीमेंट था। वो बड़ा सा थैला उसे विमल से प्राप्त हुआ था। विमल ने उसे अच्छी तरह से समझा दिया था कि भीतर क्या कुछ था और उसने क्या कुछ करना था।
उसने टैक्सी की पिछली सीट पर से मायाराम की दोनों बैसाखियां उठाई और उनके निचले डंडों को अखबार में पड़े सीमेंट पर रगड़ा। कुछ क्षण बाद उसने निचले डंडों को अपनी आंखों के करीब लाकर देखा तो पाया कि उनके बेस पर कोई तीन इंच ऊपर तक दोनों बैसाखियों पर सीमेंट की बारीक परत चढ़ी हुई थी। बढ़िया। उसने खुले अखबार को वापस पड़े में तब्दील किया और उसे टैक्सी में पीछे दोनों सीटों के बीच में रख दिया। फिर उसने बैसाखियां और भारी थैला संभाला और तेजी से चलता हुआ मायाराम के पोर्शन के सामने पहुंचा। वहां उसने थैला दरवाजे के पहलू की दीवार के साथ टिकाकर बाहर गलियारे में रख दिया और फिर बैसाखियां संभाले भीतर दाखिल हुआ। उसने मायाराम को एक कुर्सी पर बैठकर अपने जूते उतारते पाया। तुम्हारी बैसाखियां, बाप। मुबारक अली बोला। शुक्रिया। मायाराम बोला, उधर दीवार के साथ लगा के रख दो। मुबारक अली ने वैसा ही किया। बढ़िया आदमी हो। मुबारक अली बताया था ना अपना नाम? हाँ, बाप। कश्मीरी गेट तुम्हारा अड्डा होता तो मैं जहां भी जाता तुम्हारे साथ जाता। अभी भी क्या वांदा है, बाप। तुम जब बुलाएगा मैं इधर आएगा। शुक्रिया, शुक्रिया। वैसे तुम्हारा पक्का अड्डा किधर है? Sujan Singh park, Ambassador hotel के बाजू में। मैं याद रखूंगा। भाड़ा कितना हुआ? एक सौ दस रुपए। मायाराम ने उसे एक सौ का नोट और एक पचास का नोट पकड़ाया और बड़ी दयानतदारी से बोला, बाकी रखो। माले मुफ्त दिले बेरहम। क्या क्या बोला? शुक्रिया बोला, बाप। मुंबई से हो? कैसे जाना, बाप? बाप बाप तो उधर ही बोलते हैं। ओ हाँ, मैं मुंबई से है पर अब इधर ही रहने का है। मेरे को दिल्ली पसंद हूँ। बाप। अब क्या है? एक गिलास पानी मिलेगा? हाँ हाँ, क्यों नहीं। मायाराम कुर्सी पर से उठा और नंगे पांव पिछले कमरे की ओर बढ़ा। जब वो मुबारक अली की निगाहों से ओझल हो गया तो मुबारक अली झपट कर बाहर पहुंचा। उसने वहां से थैला उठाया और उसमें से एक जोड़ी जूते निकाले। उसने उन जूतों को कुर्सी के करीब फेंक दिया और मायाराम के उतारे जूते उठाकर अपनी पतलून की दाई बाई जेबों में खोस लिए। फिर उसने कमरे में बिछे दीवान का ढक्कन उठाया और कैनवस का थैला उसके भीतर डाल दिया।
उसने ढक्कन बंद करके उसकी मैट्रेस और मैट्रेस पर बिछी चादर को पूर्ववत व्यवस्थित कर दिया। पानी का गिलास थामे मायाराम वापस लौटा। उसने गिलास मुबारक अली को थमाया। प्यास न होते हुए भी मुबारक अली एक सांस में पानी पी गया। शुक्रिया, बाप। वो गिलास सेंटर टेबल पर रखता हुआ बोला, मैं जाता है। मायाराम ने सहमति में सिर हिला दिया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। दरवाजे पर निरंतर पड़ती दस्तक से मायाराम की नींद खुली। उसने हाथ बढ़ाकर बिजली का स्विच ऑन किया और वाल क्लाक पर निगाह डाली। बारह से ऊपर का वक्त हो चुका था। कौन? वो उच्च स्वर में बोला। पुलिस। जवाब मिला, दरवाजा खोलिए। पुलिस। मायाराम हड़बड़ा कर उठा, पुलिस का वहां क्या काम? क्या नीलम अपनी जुबान बंद नहीं रख सकी और उसने पुलिस के आगे सब कुछ उगल दिया था? नहीं, ऐसा करने की उसकी मजाल नहीं हो सकती थी। दरवाजे पर फिर दस्तक पड़ी। मायाराम लड़खड़ाता सा दरवाजे तक पहुंचा और उसने दरवाजे को भीतर से खोला। उसे अपने सामने एक युवा बावर्दी सब इंस्पेक्टर खड़ा दिखाई दिया। उसके पीछे एक हवलदार खड़ा था। मायाराम एक तरफ हुआ तो दोनों भीतर घुस आए। बैठिए, मायाराम अदब से बोला। ऐसे ही ठीक है। सब इंस्पेक्टर रूखे स्वर में बोला, मेरा नाम जनकराज है। मैं पहाड़गंज थाने से आया हूँ। मेरे थाने के इलाके में एक वारदात हो गई है जिसकी बाबत आपसे पूछताछ करनी है। वारदात? कैसी वारदात? एक आदमी का कत्ल हो गया है। हे भगवान! किसका? अभी बताते हैं। पहले जो मैं पूछूं उसका जवाब दीजिए। ये पूछताछ उस कत्ल के सिलसिले में ही है, यही समझ लीजिए। मेरा कत्ल से क्या वास्ता? शायद न हो। चंद सवालात पूछना फिर भी जरूरी है। ओ, आपका नाम? काशीनाथ। कहाँ के रहने वाले हैं? हिमाचल का। दिल्ली में कब से हैं?
यही कोई दो महीने से। उससे पहले कहाँ थे? मुंबई में। काम क्या करते हैं? कुछ नहीं। अपाहिज आदमी हूँ। ऊपर से बूढ़ा हो चुका हूँ। अब क्या काम करूँगा? खर्चा पानी कैसे चलता है? पुराना कमाया कुछ रुपया है मेरे पास, उसी से चलता है। यहाँ घर पर कब से हैं? यही कोई पौने ग्यारह बजे से। उससे पहले कहाँ थे? पहले कहीं गया था। कहाँ? बताना जरूरी है। हाँ, पहले निजामुद्दीन गया था, एक फ्रेंड से मिलने। दो घंटे वहां ठहरा था। वहां से सीधे यहां आए थे? हाँ। दो घंटे आप फ्रेंड के साथ थे? हाँ। कब से कब तक? आठ से दस तक। बीच में कहीं गए? नहीं। वो फ्रेंड इस बात की तस्दीक करेगा कि शाम आठ से दस तक आप उसके साथ थे? क्यों नहीं करेगा? यानी कि करेगा? हाँ। जो बात सच है उसे दोहराने में किसी को भला क्या गुरेज होगा। फ्रेंड का नाम पता बोलिए। मायाराम हिचकिचाया। बोलिए। सब इंस्पेक्टर जिदभरे स्वर में बोला। क्या ये जरूरी है? जी हाँ, जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि वारदात कत्ल की है। मेरा ऐसी किसी वारदात से क्या लेना देना? शायद हो लेना देना, शायद न हो। यही तो तफ्तीश का मुद्दा है। आपको मेरे पास आना सूझा क्यों कर? हमें एक टिप मिली थी। टिप? कैसी टिप? यही कि कत्ल की बाबत आपसे सवाल करना हमारे काम आ सकता था। मेरे से? काशीनाथ से? जी हाँ। यहाँ का पता कैसे जाना? टिप देने वाले ने ही बताया। कमाल है, ऐसा कौन मेहरबान निकल आया मेरा जो कत्ल किसका हुआ है, मरा कौन है?
आप कोई हथियार रखते हैं? हथियार? मसलन रिवाल्वर, अड़तीस कैलिबर की। तौबा, मेरे पास रिवाल्वर का क्या काम? अगर हम यहाँ की तलाशी ले तो आपको कोई एतराज? रिवाल्वर के लिए? किसी भी चीज के लिए। एक चीज की तलाश में हमें दूसरी भी मिल जाए, तीसरी भी मिल जाए तो क्या हर्ज है? मायाराम खामोश रहा। आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। आपको तलाशी से कोई एतराज है? मुझे सख्त एतराज है। क्यों भला बेवजह मैं आपको यहाँ की तलाशी की इजाजत दूं? कोई काम बेवजह नहीं होता। तो तलाशी की कोई वजह बताइए। साफ बोलिए कि आप यहाँ कोई रिवाल्वर तलाश करना चाहते हैं। साफ बोलूंगा तो आप तलाशी लेने देंगे? नहीं। फिर भी नहीं। ये आपका आखिरी फैसला है? हाँ। यहाँ की तलाशी लेनी है तो सर्च वारंट लेकर आइए। ठीक है, उठ के हमारे साथ चलिए। कहाँ? मोर्ग में, जो कि इरविन अस्पताल में है, जहां की मकतूल की लाश पड़ी है, जिसकी की आपने शनाख्त करनी है। आपने कैसे सोच लिया कि मैं लाश की शनाख्त कर सकता हूँ? हमें ये भी टिप मिली है कि मकतूल आपके लिए अजनबी नहीं है। वो आपका खास है, जिगरी है, पक्का दोस्त है। लेकिन वो है कौन? ये तो आप हमें बताएंगे। मैं जाने से इनकार कर दूं तो? तो शक की बिना पर मुझे आपको गिरफ्तार करना पड़ेगा। अजीब धांधली है आपकी। बताते कुछ भी नहीं लेकिन जाना सब कुछ चाहते हैं। मैंने बोला न कोई बात बेबुनियाद नहीं होती। अब साफ बोलिए, आप चल रहे हैं या नहीं? चलता हूँ भाई, चलता हूँ। शुक्रिया। मैं कपड़े तब्दील कर लूं? ऐसे ही चलिए, करीब ही तो जाना है। लेकिन आप पुलिस की जीप में जाएंगे और वही जीप आपको वापस भी छोड़ कर जाएगी। कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। ठंड का मौसम है, कम से कम एक शाल तो ले लूं। ले लीजिए। मायाराम उठकर पिछले कमरे में चला गया। तब हवलदार ने कुर्सी के करीब उल्टे पड़े जूते के एक पांव की तरफ संकेत किया। क्या है? सब इंस्पेक्टर उलझनपूर्ण स्वर में बोला। साहब जी, हवलदार दबे स्वर में बोला, सोल और हील पर सीमेंट की महीन परत चढ़ी मालूम होती है।
सब इंस्पेक्टर सकपकाया, उसने आगे बढ़कर जूते का मुआयना किया तो पाया कि बात सच थी। उसने दूसरे जूते को देखा तो पाया कि उसके सोल और हील पर भी सीमेंट की वैसी ही महीन परत थी। बैसाखियाँ भी देखिए, हवलदार फुसफुसाया। सब इंस्पेक्टर ने दोनों बैसाखियों का मुआयना किया तो पाया कि उसके भी जमीन पर टिकने वाले डंडे के तले पर और तले से कोई तीन इंच ऊपर तक सीमेंट की महीन परत दी हुई थी। तभी शाल लपेटता मायाराम वापस लौटा। आप कहते हैं कि आप निजामुद्दीन गए थे? सब इंस्पेक्टर बोला, यहाँ से वहाँ पहुँचते वक्त या वहाँ से यहाँ लौटते वक्त आप किसी कंस्ट्रक्शन साइट से गुजरे थे? नहीं, मायाराम बोला। जहाँ कि आपको बैसाखियों के सहारे पैदल चलना पड़ा हो? नहीं। ये बैसाखियां आपकी हैं? और किसकी होंगी? और ये जूते? मेरे घर में किसी और के जूतों का भला क्या काम? यानी कि आपके हैं? हाँ। चलिए। सहमति में सिर हिलाता मायाराम बैसाखियों की तरफ बढ़ा। इनकी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, सब इंस्पेक्टर बोला। मैं इनके बिना नहीं चल सकता। चल सकते हैं। अभी आप मेरे सामने चलकर पिछले कमरे में गए और वहां से लौटे बैसाखियों के बिना। ये तो कुछ कदमों की बात थी। मोर्ग भी कुछ कदमों की बात ही होगी। लेकिन और फिर हम हैं ना आपके साथ। हम आपको सिर माथे बिठा कर ले जाएंगे और ऐसे ही छोड़ के जाएंगे, ठीक है फिर। तीनों वहां से बाहर निकले। मायाराम ने पीछे मुख्य द्वार को ताला लगा दिया। फिर आजू बाजू चलते सब इंस्पेक्टर और हवलदार के बीच चलता, उनके सहारे कदम उठाता वो गलियारे में आगे बढ़ा। पंत के पोर्शन के सामने से गुजरते वक्त उसने पाया कि उसका दरवाजा तब भी बदस्तूर बंद था। कहाँ चला गया था कमबख्त? मायाराम ने मन ही मन सोचा, कहीं मुर्दाघर में वो ही तो नहीं लेटा पड़ा था। वो जबरन मोर्ग ले जाया जा रहा था, लेकिन अब खुद उसके मन में भी लाश देखने की इच्छा बलवती होने लगी थी।
बाहर आकर वो तीनों जीप में सवार हो गए। जीप के स्टीयरिंग के पीछे एक वर्दीधारी सिपाही मौजूद था, सब इंस्पेक्टर के संकेत पर जिसने जीप तत्काल आगे बढ़ाई। रात की उस घड़ी सुनसान सड़कों पर चलती जीप दिल्ली गेट की दिशा में दौड़ने लगी। इस वक्त आप चप्पल पहने हैं। एकाएक सब इंस्पेक्टर बोला, लेकिन जब शाम को तफरीहन निकले थे, तब तो आप सूट बूट डाले होंगे? हाँ, मायाराम अनमने भाव से बोला। पीछे वो जूते जो कुर्सी के करीब लुढ़के पड़े थे, आपकी शाम की पोशाक का हिस्सा थे? जाहिर है। कैसे जाहिर है? भाई, मेरे पास एक ही जोड़ी जूते हैं। आप किसी ऐसी जगह गए थे जहां की कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा हो? मसलन किसी इमारत की तामीर हो रही हो? किसी जगह की मरम्मत हो रही हो? ये सवाल आप पहले भी पूछ चुके हैं। जवाब दीजिए। नहीं, मैं ऐसी किसी जगह नहीं गया था। मैं सिर्फ एक जगह गया था जो कि निजामुद्दीन में है, लेकिन वहां ऐसा कोई काम नहीं हो रहा था। निजामुद्दीन आप कहाँ गए थे? किसके पास गए थे? जवाब देने की जगह मायाराम परे देखने लगा। ये कोई छुपाने लायक बात है? सब इंस्पेक्टर अप्रसन्न भाव से बोला। बताने लायक भी नहीं है, मायाराम बोला, मैं नहीं मानता कि मेरी उस विजिट का आपके कत्ल के केस से कोई रिश्ता हो सकता है। अगर रिश्ता निकल आया तो? तो आप जो पूछेंगे मैं बताऊंगा, लेकिन पहले नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि वो मेरा जाती मामला है जिसकी कि मैं खामखा की पब्लिसिटी नहीं चाहता हूँ। जीप मोर्ग के सामने पहुंचकर रुकी। सब इंस्पेक्टर और हवलदार मायाराम को सहारा देकर अपने बीच चलाते मोर्ग के एक कमरे में पहुंचे जहां की एक पहियों वाले स्ट्रेचर पर चादर से ढकी एक लाश पड़ी थी। सब इंस्पेक्टर के इशारे पर हवलदार ने चादर खींच ली। फिर सब इंस्पेक्टर मायाराम की बाह पकड़कर उसे आगे कर दिया। मायाराम विस्फारित नेत्रों से सामने देखने लगा। सब इंस्पेक्टर लाश की तरफ निगाह उठाने की जगह गौर से मायाराम की सूरत देख रहा था। लगता है, वो धीरे से बोला, लाश आपकी पहचान आ गई है। हाँ, मायाराम फंसे कंठ से बोला। किसकी है? हरिदत्त पंत की, जो कि आपका दोस्त है, जो कि हसन मंजिल में आपका पड़ोसी है। हाँ। कैसे मर गया?
शूट कर दिया किसी ने। गोली ऐन दिल में से गुजरी। बेचारे को अगला सांस तक नहीं आया होगा। धराशायी होने से पहले ही मर चुका होगा। कहाँ? कहाँ हुआ ये वाकया? झंडेवालान के इलाके में। वहाँ बनती एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की तेरहवीं मंजिल पर। ये वहाँ क्या करने गया? आप बताइए। मुझे कुछ नहीं मालूम। आखिरी बार आप कब मिले थे इस इस हरिदत्त पंत से? शाम साढ़े सात बजे के करीब। कहा? हसन मंजिल में स्थित इसके पोर्शन में जो कि मेरे पोर्शन से चार घर दूर है। तब ये हरिदत्त पंत क्या कर रहा था? होटल से खाना आने का इंतजार कर रहा था जिसके बाद वो कहता था कि वो सो जाने वाला था। सोया तो न होगा वरना कत्ल होने के लिए झंडेवालान कैसे पहुँच गया होता? मायाराम ने बड़ी संजीदगी से सहमति में सिर हिलाया। कौन से होटल से खाना मंगाया था इसने? युवराज होटल से, जो कि वहीं कश्मीरी गेट के इलाके में ही रिट्ज सिनेमा के करीब है। ऐसे खाना वो अक्सर मंगाना था? हाँ। खाना उसने आपके सामने खाया था? सामने तो नहीं खाया लेकिन मेरे जाते ही खा लिया होगा। आखिर मंगाया किस लिए था? क्या था खाना? एक पूरा तंदूरी चिकन, मटर पनीर और नान। ये अच्छी जानकारी दी आपने क्योंकि ये बात पोस्टमार्टम के वक्त कत्ल का सही वक्त निर्धारित करने में मददगार हो सकती है। वो कैसे? पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टरों को मालूम होता है कि पेट में पहुँचने के बाद कौन सी खाद्य सामग्री कितने टाइम में पचती है। आदमी की जान निकलते ही उसकी पाचन क्रिया बंद हो जाती है। डॉक्टर लोग पेट खोलकर इस बात का मुआयना करते हैं कि कौन सी चीज किस हद तक हजम हो चुकी थी। फिर उसी से मौत का ऐन सही वक्त निर्धारित किया जा सकता है। ओ, पोस्टमार्टम सुबह होगा। मुझे डॉक्टर को बताना होगा कि हतप्राण ने अपनी मौत से पहले कोई साढ़े सात बजे के करीब दूरी चिकन, मटर पनीर और नान खाया था। हूँ। आप कोई वजह बता सकते हैं कि जो आदमी खा पीकर सोने की तैयारी कर रहा था वो क्यों एकाएक उठा और कल होने के लिए झंडेवालान पहुँच गया? मैं इस बारे में क्या कह सकता हूँ?
आप उसके दोस्त थे। दोस्ती में बहुत बातें साझी होती है। दोस्त दोस्त की थॉट ट्रेन को समझने लगता है। सोचे कोई ऐसा कुछ जो इस बात पर रोशनी डाल सके कि वो क्यों मौका वारदात पर गया जहां की कातिल उसका पहले से इंतजार कर रहा था या उसके सामने आया था। मुझे कुछ नहीं सूझ रहा। That's too bad. Murder weapon से भी तो कातिल का पता लगाया जा सकता है। बराबर लगाया जा सकता है, लेकिन इस केस में मर्डर वेपन बरामद नहीं हुआ। बहरहाल इतना हमें फिर भी मालूम है कि उस पर घातक गोली किसी 38 कैलिबर की गन से चलाई गई थी। ओ, आपके पास ऐसी कोई गन नहीं है? नहीं है। पहले भी बताया था मैंने। हाँ, बताया था शायद। आपके दोस्त की मकतूल की इस हरिदत्त पंत की आमदनी का क्या जरिया था? मुझे नहीं मालूम। कैसे दोस्त हैं आप उसके जो उसकी बाबत इतना भी नहीं जानते? उसकी जाती जिंदगी में मेरा कोई दखल नहीं था। अमूमन रोजी रोजी का जरिया जाती जिंदगी में शुमार नहीं होता। कोई चोर हो, उठाई गिरा हो, स्मगलर हो, कॉनमैन हो, ब्लैकमेलर हो तो बात दूसरी होती है। क्या वो ऐसे किसी काले धंधे में था? मुझे नहीं मालूम। वो चाल में रहता था, इस लिहाज से कोई आसमान छूने वाली माली हालत का मालिक तो वो नहीं होगा। आप ठीक कह रहे हैं। मैं तो ठीक कह रहा हूँ। आप क्या कह रहे हैं? क्या था उस शख्स की आमदनी का जरिया? बोला न, मुझे नहीं मालूम। या कोई जरिया था ही नहीं, या उसका भी गुजारा आपकी तरह पुराने कमाए रुपए पैसे से ही चल रहा था। मैं इस बाबत कुछ नहीं जानता। वो कोई जरायम पेशा व्यक्ति था? मुझे नहीं मालूम। हो सकता था? होने को क्या नहीं हो सकता? यानी कि हो सकता था? हाँ। कभी जेल की हवा खाई? किसने? मायाराम हड़बड़ा कर बोला। उसने? मुझे नहीं मालूम। आपने? मैं इस सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं समझता। जेल गए आदमी का सरकार के पास पुख्ता रिकॉर्ड होता है। देर सवेर हर बात रिकॉर्ड में से निकलवाई जा सकती है। मुझे और कब तक यहाँ ठहरना होगा? कभी तक भी नहीं। शिनाख्त के लिए आपको यहाँ लाया गया था, शिनाख्त हो चुकी। यानी कि अब मैं घर जा सकता हूँ। जा सकते हैं, लेकिन घर नहीं। क्या मतलब?
आपको अपने घर की तलाशी से एतराज था। आपका हुक्म था कि अगर हमने तलाशी लेनी थी तो हम सर्च वारंट लेकर आएं। सर्च वारंट रात के एक बजे जारी नहीं हो सकता। उसके लिए सुबह तक इंतजार करना पड़ेगा। तब तक आप हमारे मेहमान रहेंगे। लेकिन आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। थाने में आपको पूरे आराम से रखा जाएगा। था थाने में? जाहिर है। कोई होटल तो चलाया नहीं हुआ दिल्ली पुलिस ने। आप तलाशी से बरामद क्या करना चाहते हैं? अभी मालूम नहीं। मेरे ही पीछे क्यों पड़े हैं आप? महज इसलिए क्योंकि किसी सिरफरे ने टेलीफोन पर आपको मेरी बाबत कोई टिप दी है। हाँ, ये तो धांधली है। ऐसे कोई कुछ भी बक दे तो भी तफ्तीश करनी पड़ती है। ये कत्ल का केस है, इसलिए हम किसी बात को भी नजरअंदाज नहीं कर सकते। मेरा कत्ल से कोई लेना देना नहीं है। कत्ल के वक्त मैं किसी के साथ था। आपको क्या पता कि कत्ल किस वक्त हुआ था? ये तो अभी खुद हमें ही नहीं मालूम। मेरा मतलब यह है कि मैं शाम के अपने एक एक मिनट का हिसाब दे सकता हूँ। फिर डर कैसा? लेकिन मेरे घर की तलाशी मामूली जहमत है जो आपको झेलनी पड़ेगी। जब वहां आपके खिलाफ कुछ बरामद ही नहीं होने वाला तो डर कैसा? फिर भी। क्या फिर भी? मायाराम खामोश रहा। पीछे कानून तो आप ही छांट रहे थे। तलाशी लेने पर एतराज न करते, सर्च वारंट की दुहाई न देने लगते तो आपके लिए बाकी रात की हमारी मेहमानवाजी की नौबत न आती। अब जो होना है वो तो होगा ही। उसकी वजह से जो तकलीफ होगी वो आपको भुगतनी ही पड़ेगी। आप खामखा मेरे पीछे पड़े हैं। हो, हो सकता है, लेकिन क्या करें, मजबूरी है। तफ्तीश ऐसे ही होती है, नौकरी ऐसे ही बजाई जाती है। आप तो रिक कमाने की जिम्मेदारी से आजाद हैं, क्योंकि आपके पल्ले पुराना कमाया हुआ पैसा है। इधर तो ऐसा कुछ नहीं है। इधर तो तनख्वाह से ही गुजारा है और तनख्वाह कमाने ये काम करना पड़ता है जो कि हम कर रहे हैं। ड्यूटी देनी पड़ती है जो कि हम दे रहे हैं।
तलाशी में आपको कुछ नहीं मिलने वाला। बेचैनी से पहलू बदलता मायाराम बोला, कोई बड़ी बात नहीं। हर कोशिश का माकूल नतीजा तो नहीं निकलता। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि कोशिश की हो न जाए। मायाराम फिर न बोला। लेकिन अब उसका मन पुकार पुकार कर कह रहा था कि उसके साथ कोई अनहोनी होने वाली थी। पंत की मौत उसके लिए कोई भारी मुसीबत का सामान करने वाली थी। चाय पीजिए जनाब। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। मायाराम कसमसाता सा उठा। उसने आंखें मलते हुए अपने सामने खड़े उस हवलदार को देखा जो उसके लिए चाय और उस रोज का अखबार लाया था। थाने के ही परिसर में बने क्वार्टरों में से एक के बेडरूम उसकी पिछली रात गुजरी थी। गोया सब इंस्पेक्टर ने उसे मुजरिम की तरह नहीं, मेहमान की तरह ट्रीट किया था। उसने चाय का गिलास और अखबार थाम लिया। कितने बज गए, फिर उसने पूछा। साढ़े सात। वो सब इंस्पेक्टर साहब कहाँ है जो? वो अभी आए नहीं। कब आएंगे? बस आते ही होंगे। मुझे कब तक यहां ठहरना पड़ेगा? वही आके बताएंगे। अच्छी बात है। हवलदार वहां से रुखसत हो गया। मायाराम ने चाय का एक घूंट भरा और अखबार खोला। मुखपृष्ठ पर ही उसे पंत के कत्ल की खबर छपी दिखाई दी। खबर में जो विशेष बात थी वो यह थी कि पुलिस को किसी ने एक गुमनाम टेलीफोन कॉल करके मौकाए वारदात पर पड़ी लाश की बाबत बताया था। वो कॉल न आती तो कत्ल की खबर तभी आम होती जबकि इमारत बनाने का काम करते राज मजदूर सुबह इरोज अपार्टमेंट्स के साइट पर पहुंचते। तब यूं पुलिस को खबर लगने में जरूर दोपहर हो जाती। मायाराम को कल्पाने के लिए अब वो एक नई धुंधी सामने थी। कौन था वो शख्स जिसने पुलिस को कत्ल की बाबत फोन किया था? कैसे वो कत्ल की ऐसी फौरी जानकारी रखता था जैसे वो उसकी आंखों के सामने हुआ हो? क्या पता कातिल ही गुमनाम फोन करने वाला शख्स हो। लेकिन कातिल भला ऐसा आ बैल मुझे मार जैसा काम क्यों करेगा? तो कोई चश्मदीद गवाह। कौन? और फिर लाख रुपए का सवाल ये था कि कातिल था कौन? उस सवाल का कोई जवाब उसे न सूझा। उसे नीलम का ख्याल आया।
नहीं नहीं। वो कैसे कातिल हो सकती थी? उसमें कत्ल का हौसला होता तो वो उसका कत्ल करती जो कि उसकी मौजूदा दुश्वारी की वजह था। तो उसका कोई हिमायती हिमायती पर भी ये ही ऐतराज लागू होता था। फिर भी कोई हिमायती था तो वो कौन हो सकता था? वो लड़की? सुमन? क्या वो नीलम की हिमायत में कत्ल जैसा जघन्य अपराध कर सकती थी? उसकी अक्ल ने गवाही न दी। तो फिर कौन? उसके जेहन पर विमल का अक्स उभरा। लेकिन वो तो कब का मुंबई वापस चला गया हुआ था। उसे कैसे मालूम था? क्योंकि वो ऐसा कहता था। क्या सबूत था कि जैसा वो कहता था, वैसा उसने किया भी था? कोई सबूत नहीं था। लेकिन पंत के कत्ल से उसे क्या हासिल था? पंत के कत्ल से नीलम ब्लैकमेल से निजात कैसे पा सकती थी? उसे कोई जवाब न सूझा। उसी उधेड़बुन में उसने चाय खत्म की। वो करीबी साइड टेबल पर खाली गिलास रखने लगा तो उसने देखा कि वहां एक टेलीफोन पड़ा था। हिचकिचाते हुए उसने फोन का रिसीवर उठाकर कान से लगाया तो उसे डायल टोन सुनाई दी। लाइन चालू थी। उसने नीलम का नंबर डायल किया। हल्लो। दूसरी तरफ से फोन उठाया गया तो वो बोला, नीलम, मैं सुमन बोल रही हूँ। नीलम को फोन दे, वो सो रही है। उठा। नहीं उठती। अरे क्यों नहीं उठती? उसकी तबीयत खराब है। जबरन उठा। आप कौन बोल रहे हैं? अब सवाल ही किए जाएगी कि कुछ करेगी भी? होल्ड कीजिए। रिसीवर कान से लगाए भुनभुनाता सा वो खामोश बैठा रहा। हल्लो। कुछ क्षण बाद उसे नीलम का उनींदा स्वर सुनाई दिया। मैं बोल रहा हूँ। वो बोला। क्या है? होश में आ जा और जो मैं पूछूं उसका साफ साफ जवाब दे। क्या जवाब दूं? कल तेरे से पंत मिला था? नहीं। फोन किया हो उसने? किस लिए? तू बता। कोई फोन नहीं किया था उसने। तेरा उससे कैसा भी कोई संपर्क नहीं? क्यों होगा भला? मैं तो ठीक से जानती भी नहीं कि वो कौन है। उसके कहे पर कल रात तू झंडेवालान गई थी। वो भी यहीं थी।
मेरे से झूठ बोलने का अंजाम जानती है? जानती हूँ। तो तेरा यही जवाब है? हाँ। सोहल का क्या हाल है? ठीक ही होगा। कहाँ है वो? मुंबई में। पिछले दिनों वो दिल्ली में था। नहीं हो सकता। वो दिल्ली में हो और घर न आए, मेरी खातिर नहीं तो अपने बच्चे की खातिर घर न आए, ये नहीं हो सकता। वो दिल्ली में था। बोला न, नहीं हो सकता। तू इस बात की तस्दीक कर सकती है कि वो मुंबई में जहां। कल रात मैं कहीं नहीं गई थी। हर घड़ी यही थी। और वो लड़की सुमन? हाँ। कर। मैं फिर फोन करूंगा। ठीक है। मायाराम ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। नौ बजे रमेश लूथरा, भूतपूर्व sub inspector Delhi police, Lotus Club पहुंचा जहां कि विमल पहले से मौजूद था। उसने विमल का अभिवादन किया और फिर उसके करीब एक कुर्सी पर बैठ गया। विमल ने प्रश्नसूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। वो हरिदत्त पंत हिस्ट्रीशीटर निकला है। लूथरा अदब से बोला, ठगी और धोखाधड़ी उसके पसंदीदा शगल थे उसकी जिंदगी में। कार चोर भी काफी पहुंचा हुआ बताया जाता है। दो बार गिरफ्तार हो चुका है, दोनों बार केस गवाहों के मुकर जाने की वजह से अदालत में टिक न सका, इसलिए बरी हो गया। पिछले दो साल से दिल्ली पुलिस को उसकी कोई खोज खबर नहीं थी, इसलिए सोचा जा रहा था कि वो यहाँ से कहीं और शिफ्ट कर गया था। ये अभी भी कहना मुहाल है कि वो शुरू से ही यहीं था या जाके वापस लौट आया था। क्या फर्क पड़ता है? विमल बोला। ये बात अखबार में नहीं जा सकी है, लेकिन पुलिस उसके घर की तलाशी ले चुकी है। लाश की जेब से ही चाबियों का एक गुच्छा बरामद हुआ था, जिसमें एक चाबी उसके कश्मीरी गेट वाली चाल वाले पोर्शन के प्रवेशद्वार के ताक की भी थी। पुलिस को वहां से भी कुछ ऐसे सूत्र मिले हैं जो कि उसके जराइम पेशा व्यक्ति होने की तस्दीक करते हैं। कोई रुपया पैसा न मिला? वो भी मिला, बड़े दिलचस्प ढंग से मिला। मतलब?
पुलिस ने उसके घर से दो अलग अलग जगहों पर रखी दो रकमें बरामद की हैं। एक रकम दो लाख रुपए की थी जो पैकिंग में काम आने वाले खाकी कागज में लपेटकर एक पैकेट बनाकर एक सूटकेस में रखी हुई थी। दूसरी रकम कोई बत्तीस हजार रुपए के करीब की थी जो कि स्टील की अलमारी में एक लॉकर में बंद थी। पैकेट बनाकर? नहीं। सुना है लॉकर वाले नोट यूं ही खुले पड़े थे। उन पर कोई रबड़ बैंड तक नहीं था। वो उसके रोजमर्रा के इस्तेमाल की रकम होगी न। दूसरी पैकेट वाली रकम किसी खास प्राप्ति से ताल्लुक रखती होगी। खास प्राप्ति? जैसे ब्लैकमेल में हिस्सा। ब्लैकमेल?